रोबे का लियाकत है, आज इद का चांद देखने वारा है आप जानते हैं कि कल इद बनाई जाएगे, नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी पहलवानों से कोई पूछे, तो ये कहेंगे वही हमारी ईद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा, वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में, लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफ्तार से पीम मोदी ने दबलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का डियम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया वीजेपी ने लोगसवा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चि मंगाल की दौलतपुर में ग्रेमंची अमिल्शा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसपैट जमु कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चा तीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंत्री राजकुमार आरंद का स्तीफा समाज कल्यान मंत्री पत से दिया स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंत दादा पातल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पातल सांगली से वी बी एके टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहूल गांधी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजिसान के उपुमुक्य मंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना का कोरोना की तरह कॉंग्रिस ने देश को पहुचा रहा है नुकसान तो इद का चान तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चान दिखेगा चार जून को और तब तक हर एक तस्वीर, हर एक बयार, हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल यह है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीड किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कम जो है मचाएगी तो ऐसल हुआ यह कि तेजस्वी ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीड कर दी नवरातर के पहले दिन यह तस्वीर ट्वीड की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए, नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्री से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था, लेकिन सियासत में ऐसे मुद्धे जंगल की आग की तरह फैलते हैं पक्ष का एक और घोशना पत्र आया, जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी, बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्य मंत्री चंद्र शेखर के बेटे, पूर प्रदान मंत्री माप कीजेगा चंद्र शेखर के बेटे नीरत शेखर को टिकेट मिल गया है, जबकि चंदिगर से अभिनेत्री किरन खेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद, बीजेपी ने SS अलुवालिया को अब वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर के आई, मध्य प्रदेश से, जहाँ पूर मुख्यमंत्री दिगवजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कोन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाय जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिगवजय के बयान को ये आप माल लीजिए कि कॉंग्रिस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहिर नहीं किया है यानी जुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के एर्दगेर्ट गोंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब वो पूछ लेना चाहती है गोंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगननाम का बार-बार उसमें अंडरलाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल मैं आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मैवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं बारतिय जनता पार्टी के राश्ट्र प्रवक्ता अजया लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाजवादी पार्टी के राश्ट्र प्रवक्ता मनोईज काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं RJD के नवल के शोर अपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे BJP के राश्ट्र प्रवक्ता जया लोग और इस वक्त आपको LJP के एके वाजपई साहब भी राश्ट्री प्रवक्ता है, नजर आ रहे हैं पपू यादब साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत-बहुत स्वागत है पपू जे आमसे बातचीत करने के लिए, लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चारा वो यही है कि आज की तारीक में आप कॉंग्रेस में हैं, पपू साहब के नहीं है यह चिंता हमको तो समझ जो नहीं आ रहा है, आज के तारीक में नरेभनर मोदी जी चर्चा के विश्य नहीं रहा, खंगना चर्चा के विश्य नहीं रही, हम तो एक बहुत सधारण आर्मी हैं, मिरदलिय उमिधवार हैं, जनता के दिल में हैं, हमने दो दो लोगसवासीत को थुचरा दिया, मदेपुरा और सुपॉल, वह न तक मदेप जी से खारजां हम अधीत्रा सुपोल नहीं चाहिए हमने तो फाटए पाद गौ मांगत है और फास्ट की जहां तक सवाल है कांग्रेस ने मुझा चुना लड़िये को किसी ने मिली तो आप हमको एक बात बताएए ना कि पप्पु यादव जावुत प्रेंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक बिचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल की संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक छेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप से बस एक इलतजा इस बात की है कि आपने अपनी जिन्दगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जनादिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रिस की तरफ से पाप्पू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल को बनेगा ना पाप्पू जी देखिए आप मेरे सुप्टिंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाउस हुचाए अपनों को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्टारी हो गई रमडी सीवार ऑक्सिजन कहा कहां से लाए इस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके नौ मेहने तक बाहर रहे इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पर पप्पू यादर को अचा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस अधार पर उसको फ नहीं निकले और जो नौ मेहना सर्कों पर रहा कभी एंबुलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में और उसके बाद जात्या धाग पर पपू यादर जैसे शेबक को जो चिप बेटा होता नेता तो कभी होता ही नहीं है पुरा में पुर्णिया में पढ़ाई इ और यादा इसपूल हम को पर थी अनएमार विसकिटो पर देखा हमारी एक मीर्ट मधिया मैं अिरय वहात धारी से देखा है ए का नरे क्यों रही तán ऌखो चैना आप कर दिया आप को 7 कर दिए आपको ये टिए मिली मेरी मात तो सो में यह ना प्पू यादव को टो एक्सेप्ट नहीं करता लोगों को इस बर नहीं को ढर रहता है कि पपू यादव पता नहीं कल के दिन मेरे बार नहीं तुझी गलत के बारे में क्या बोल देंगे तो हमारे खिराप में आ नकुस हो जाए मतलब हमारी सच्चाई ही हमारा दुश्मन हो एक फॉलिटिकल संस्का प्पुजी देखें आप करने के आदी नहीं इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे ये बताईए ना, आपको दोका मिला है के नहीं मिला है, और अगर दोका मिला है, तो किस से मिला, किस से दोका दिया। प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदी लालू यादव जी से उनाइस को मिल करके हम पैर छुटे बोले कि हम मध्यपुरा चुनाओ नहीं लर सकते आप पुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिशा जी से कहा कि मिशा जी मेरी बहन कित रहा और बहुत त्रमदार लेडिज हैं मैंने तीन तीन लार उनको कहा कि मिशा जी आप एक काम करें आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं समा मंगता हूं आप लालतन से ही हमको पुर्णियां दे लेकिन मेरी बात सारी मैं चीज होती रही सबसे होती रही लेकिन मुझे असद बार उबिकाजी मुझे यह चाहता है कि कॉंकि कलकटा में भंगाल में यही हो गया पंजा में यही हो गया पूर्णिया आप चोड़ेंगे नहीं, मर जाएंगे मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे लेकिन आर्जेडी के उम्मीदवार बीमा बात यह कह रही हैं कि आप बीजेपी से मिले हुए है, आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है, आप बता दीजेंगे के खिलाफ त्रिकोणिया संगर्श है, पप्पो यादम सामने रहेंगे, तो वोट तो बढ़ जाएगा ना, रुबिका जी एक बात बोल, मैं तो किसी की चर्चा नहीं करू रहा, और आप बीजेपी के लिए चर्चा हमसे ना खरे, जिलका अपना तो अस्तिच नहीं धुम्या में, मैं एक आप आप से पुठना चाहता हूं, रुबिका जी, हमको पात बता जीए हूं, कि बहुत कि लियर कि बताइए हमको कि नुभिका भीजेपी की बीचीण में मता जी थी की कॉंगरेस है, के पंज्याब में आमाद मिय पाटी है की कॉंगरेस है, लगातार आपक ने उस सिर्वारव को जो नंबर्हकर है probably हम तो यह कहेंगे, जिस तरीक लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाओ जीता है जहां हम चार-चार बार संसर्थ भेशे बार है आप पोने सात राख यादव होने के बाद पुत्रा ये कांटर तो आप चुना मेरी बातों सुने पुनिये न मेरी बात है रुबिका जी अचा ठीक है जो लोग टिकट बाते हैं लहीं पर देखिए सब्सवात पंडे को आप कर नहीं को भी बीचिकी की बीचिम का दीजें कॉन्प अर्व लोग कडिया को नहीं कि सिख ले लिए वह नहीं आप यश्चा पंडे आप यज तो आप फचना लरते थे आप और यज को देदिया आप पट्री को आप पो साबुदी जी की पट्री को आप लगाता था पंकर रहे हैं पर्फों से पप्पू यादब के डर के कारण जम मैंने कैया दिया कि मैं कैंप करूंगा पौं करें एक ले लिए तिकर्ट पू यादब का पूदी जी कौन टुरिक्श्मान कर दिया कौन अद् मेरा दुस्मन मैं खुद हुँ, कोई और नहीं है, हमको फायर पकर लेना चाहिए, हमको दलाली करने चाहिए, हमको जूट बोलना चाहिए, हमको भी ठगफुष की राजिती करना चाहिए, हमको भी नफ्रत की जादपात की हिंदू-मुसल्मान की राजिती करनी चाहिए करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको प्राइब कर रहा हूं आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आजब दी नौमिनेशन में हरीकेप्टर लेके मेरे हाँ जब कि आज तक कोई भी आजमी नौमिनेशन में नहीं गिया क सब्सक्राइब के खिलाप नौमिनेशन में आना और जो सीट जो सीट कॉंग्रेस कभी छोड़ी नहीं जो सीट मेरे परिबार का पूर्णिया का सीट हो जाज़पात नहीं होता है मेरे सामने में ना को हिंदू-मुसल्मान ना जाज़पात सब मेरा परिबार होता है हम आज चुना नहीं जीता आज जब पूर्णिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे तेंगे लाप पूजी आपके फैसला गलत हो गया कॉंग्रेस में नहीं मैं मेरे विलाय का फैसला गलत नहीं हुआ मैं लालु यादव जी से आस्रबाद लेके गया सबसे मुड़ी बात यह हो गया कि हम कॉंग्रेस में क्यों विलाय कर गया है यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपू यादव जी आप जंतरमंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैठे थे और आपने योगी प्लॉट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वह रो रहे थे वह रो रहे थे कि लाटी कैसे खाए हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे अठारा दिनों से आप टॉर्टर कर रहे हैं आप हम लाटी खाने आरी हम करोना के डर से तो नहीं नरो रहे थे हम टिकट के लिए तो नहीं नरो रहे थे हम गटबंधन के लिए तो नहीं नरो रहे थे आप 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 आपने आपने पपु यादब को आपको अपना अपना दर्द होता है आपने वो जो रोने का मजाग उड़ाया उसी को लोग च और अपने घर में लोए हम सदन में नहीं हम पुलीस के डर से नहीं रो हम एडेसी भी आए के डर से नहीं हम रो सब्सक्राने करके कि जब हम नमें हैक चीज पर हम आजिएंगन से बागा और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफुरत आप हेलिकाप्टर लेके आ गए हमने आपकी सब्गिन मदब की हम आपको विपक्स से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पैट पगर के टिकट नहीं मांगे हम मदेपुना शुपर ले सकते कैना है कि यह हम्मत गराने जित्व के लिए करने के लिए आओंगी और कि उल्मिक्न आप अखे पार द्ले靠 मांगने की बात इसलिए मैं निर्दरे लड़ा हूँ, अब मैं इस डिबेट की शिरुवात कर रही हूँ, डिबेट में सारे खास मैमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पपू यादव को आप सुन रहा है थे, इस वक्त शक्ती सिंग साहब भी हमारे साथ बने हुए है, शक्ती जी क्या कहें हैं, आप लोग इतना चिड़ गए कि आपने उनका टिकेट कार्ट दिया, विलाय आपको पसंद नहीं आया, एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ा दिया, टिकेट उनको किस ने नहीं दिया, क्यों नहीं दिया, और वो कहां थे, व और वहां पर टिकेट दिया, उन्हें टिकेट क्यों नहीं मिला, इसका जवाब तो नहीं दे सकते हैं, हमें तो हमारे पास तो उनके टिकेट नहीं मिलने का कोई जवाब क्यो रहेगा, हमसे कोई क्यों मांगेगा, हाँ, आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं, तमाम तरह की बा क्वाप्टर से तेजस्वी साहब जो हैं वो नामांकन दाखिल करने के लिए गया यह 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 अनुसार यह यह बताता है कि पपूजी से डर गए और इसलिए वहां पे गए इसका इसका विल्कुल गलत मतलब बता रहे हैं यह स्वी जी को लगा क्यों जाना चाहिए और उसमें क्यों क्यों किसी को परेशानी होगी नवल जी आपके नेता है जो आपका पसंदीदा उम्मीद्वार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजिए को पपू यादव कह रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको के साथ बने हुए हैं आप ये कह रहे हैं कि किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गया है लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राएं ना जाने क्या-क्या तेजस्वी बाबू कहा रहे हैं कि नवरात्र से पहले किचा गया फोटो वे बकाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों आटाकिंग मोड में है कि एक तेजस्टी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है एक एटीसी कोई की जोती है एरपोर्ट है कब हैलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुद्दा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो घिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर यह अल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते हैं कि हम बचपान से बुदुरू थे तब से हम छठी महीया जय शठी महीया करते हैं तो जय शठी महीया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सक है कि नो रात्र का क्या मतलब होता है हिंदू के दिलों में इसको बताना अ कि मुझे रूप नहीं इसको नहीं करने दीजिया तो अपना अपना तरुक्त आपन अपना तरीका जो नहीं तो सवाल बस इतना है कि आपने ये काम तक इसका मतलब जान बूझ के किया ताकि भावनाय आहात हो कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगह ने काम किया साथ अंजाने में गलती होई तो कोई बात नहीं जानते ब सिर्फ वही सरभ भाता जिसे लोगों को भड़का सके आज आज जो सही सवाल क्या है उसका सही समय क्या है वो सवाल पूचने का है आप पुछ सेवार्प हैं कि आप वूज़ पर किया नोपर किया है रोजगार पर क्या तुछ प्रोस्था किया है नारी सुरकशा पर करिया यह तमाम सवाल जो है वह भारतिये चुनांव में महत्पूँ सवाल बन ग쉈 है yours इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर कि बता देना चाहते हूं कि आपका और हमारा जो सिगनल उसमें बैंडबिट की थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी एक चीज मुद्धा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉणच हुआ है उसमें जातिकर जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच ट्रिलियन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राई पर अटक गए नहीं मुद्दा तो यह भी है मुद्दा क्यों नहीं है यह मतलब आप ऊपर हवाई हालीकप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और त्योहार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली च जंता के सामने आप क्या पोज करते हैं यह तोने चीजों का मतली देट जंता को पता चलेगा ना पूरा परिवार ब्रस्टाचार में लिप्त है यह जनता को जानकारी आगई है यह जानकारी आ रही है कि इनके जिने का इस्टाइल्स क्या थे तो सभ崅 को गरीब है यह वह पारम हाउस सोच सब्सक्राइब कहां से पैसा है को बिजनिस है को बैपार है क्या सिरफ जनता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ल्ड ऐसे नहीं उस कर रहा हूं है लूट की है उसके पीछे सजा भी होगी है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा होगी है लोगों को बात के उसका जवाब मनुश का करेंगे लेकिन उससे पहले उससे पहले वाजपीजी आप गरीब गरीब बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया है पर पांसाल बार जब्लाब गरेगे सच्चाई क्या है वो बाजपीजी से पूछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिया अध्यक्ष है आज की डेट में वो जब वो क्या क्या कर रहे थे उनके विसान में बता देना चाहिए कि बताइए बने वाजपी जी परिवार बाद आप पर नहीं फिट बैठता क्या कि परिवार के विसान बताना चाहिए परिवार बात का परिवासा क्या है जो यह सूट करता वही है तो जिस तरह से देगे बात ही है जनता पाटी को पता चल गया है कि सकता जाने वाली है इसलिए बॉखला हाट में वो तमाम तरह के बिन्लीव को लाते हैं इसा कोई मतलम नहीं है अजया लोग जवाब दीजिए परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेज़स्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठागूर को एक पोटो दिखा रहा हूं ने वह उनका फोटो दिख़ा रहा है तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह है परिवारवार आज से 50 साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी था को पता है कि राजीव गांधी के बाद काउन होगा कि यह परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है तो हम क्यों नहीं करें भाई तरसी बाद भी है लालुयादप एक किताब निकली थी बहुत लियएग रिविजान mama है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरात्रा के दूसरे दिन मच्छी खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का IQ टेस्स कर ले यह पढ़ता लिखता नहीं नहीं है अब लोग पढ़ते लिखते नहीं है जान जिसके भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरात्र का दूसरा दिन चल रहा है अकल नवरात्र था चुरुआत हो चुकी थी तो क्यों क्योंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते है उपवास में रहते हैं पहला तो इन से यह भी पूस लेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिस जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठाकूर और रभी संकर परसाद जी और प्रधान मंती बन सकते थी उसके बावजूद भी प्रधान मंती नहीं बनी और मोहन सिंक को बनाए आप आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाक्सप इन्वर्सिटी के ज्या लेकिन यह बात सौ परतिसट सही है कि जोतिना सिंधिया हो मैं आगे इस डिबेट को ले जारी है सर सुनिए ना आप ही के साथी मनोच का का पिछले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हो आप वो भी अपनी बात रखें और उसके बाद यह डिबेट कि हम जातिकत जनगणना करवाएंगे एक कह रहे हैं फॉर्वर्ड लुकिंग है और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आपकी टिप पड़ी इस पर देखें बहुत देर से आप आई लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परों के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरफ से पर्टी की तरफ से देता हूं और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम वि उड़ों से उन बेवकूफों से उन संविधान के विधान से बिहीन लोगों से यह पूछिए कि जातिगत जनगरना की बात इस देश में कप करी गई ती जातिगत जनगरना इस देश में 1931 से हो रही है जनगरना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या सम मुझ का उसके ससक्ति करण के लिmaking कितने संसाधनों कि आइव सकता होती है उसकी घडना जाने बगर कहाँ से उपलब्ध कराया जाएगा मैं आपसे पूछूँ कि इस देश के केंद्री सचिवालाह में एक इतने कुछ़बारा है । कितने पटेल हैं विना उनकी संख्या असल में ये लोग वो बात कहते हैं और राश्टी अध्याच छख्लेश यादव जीने जो जातिगत जनगरणा की बात करी है वो संब्धान के अनुसूची साथ में उसके संबिधान के अनुसूची साथ के सुची एक में उल्लिकीत और बिना जातिगत ज किये गए सोशन की तस्वीरें बहार आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यार यह तो तीनी फीसदी थे और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्थी क्राजनेटी पर यह भागीदारी है वो 90 फीसदी है इससे पहले भी हुई है यह तो यह तो आप अपने साइ यह तो इग्यारे में क्यों जा रही है आप मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में जब बीजेपी से जब पहले आटल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यानवर्धन करिये सब्सक्रा अपने साथ और मैं सिर्फ नवलकाई साथी नही के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब सुन तो लीजिए ना सवाल तो सुनिये न मेरा मैं कह रही हूं जातिगत जन जन गणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोक्रियों में उतनी जगा मिल गई कि पहले कि कई ऐसी रपोर्ट से जो बताती है ऐसा कुछ नहीं हुआ मिलनी चाहिए ना मिलनी चाहिए ना मिलनी चाहिए लोग है क्या सब को ओभी से आरक्षन क्या सब को लॉक्री मिल गई बिहार में क्या अंतर आया जातिगत जन गनना हो जाने के बाद यह बताएए मुझे क्या अंतर आया बिहार में बिल्कुल अंतर आया जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन प्रकशन करने का काम आपके चिलाने से बताएए मनुझ का का कैसे बताएए जातिकत जनकरना बिहार में हो गए बिहार क्या हो ना लूलू बन गया बिहार बॉमिंगर बन गया यह सवाल आपके प्रक्राइए पर हैं क्या बिलबिलाने के लिए करवाया था आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने इस विए ताकि आपको यह चाहते दे कि सामने वाहा बिलबिला जाएए कि आर्थिक सामाजिक राजनाइटी के लिए बढ़िया बन गई बच्चियों की पढ़ाई लिखाई में सारे के सारे सबसादन दूरने चाहिए ते वह जुड़ रहे हैं पताईए ना आप मुझे नरेंद्र मोधी की सरकार भारती जनता पार्टी का रसस नहीं नहीं मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला जाती करती जनकर ना से बदलाव क्या आया है अब मैं चाहती हूँ के उसका जवाब यहाँ पर नवल किशोर जी भी दे दे आप देखिए हार जित्र में उनका रिपरजेंटेशन हुआ है रिजर्वेशन का मतलब सब को नौकणी देना नहीं हुआ रिजर्वेशन का मतलब हुआ है कि जो लोग जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुख्धारा मिलाना है प्रदेशन का मतलब क्या हुआ सर वक्त की कमी माफ ही चाती हो जाहा है लोग जी आप से और वाज़ पेजिए आप से आप देखते रहिए न्यूजटी निल्डी आज़ीपी निटाओं की भी सोशल मीडिया पर वार फलट वार आयनल्डी के प्रदेश अज्रेक्शन निखा जेजेपी का राजमीती की नहीं सामा जी का अंत भी तैय है जेजेपी ने लिखा किसका अंत हुआ इसका फैसला जनलता कर चुकी है हर याला में जेजेपी को एक और बड़ा जटका पूर विदाएफ सब्किंदर सिंग्राना ने भी जेजेपी से इस्कीपा दिया विपक्षी करवंदन के इंडिया नाम लखे जाने के खिलाफ दिली आई कोड में याचिका राफी का उंगलस ने याचिका को राजमीती से प्रेवित बताया बोले याचिका करता विश्विंदू पर इश्रत से जुड़े हुए है अरुनाचर प्रदेश से रक्षावंदनी राजनाथ सिंका चीन को करासंदेश बोले भारत परोसियों से अच्छे रिष्टे चाहता है लेकिन सम्मान कुछोट पहुचाने वालों को जवाब देना भी जानता है रेमंतरादे ने मुक्हे चुनाव आयूत राजीव खुमार को जट शेट श्रेनी की सुख्शा दीया, आइबी की डिपोर्ट के आधार पर सुख्शा मिली लोगसमा चुनाव के मंदे नज़र पश्चिम मंगाल में सुरक्षा भानी का फैसला चुनावाईव ने मंगाल की अरद सैनिक बलकी सौ कम्पनियां तैनात करने का निदेश दिया असन के लखीम पूर से आमिच शा ने कॉंग्रस पर बोला हमला बोले कॉंग्रस ने असन के साथ अम्याय किया बीजेवी सरकार ने घुस्पैक पर लगाई रोक तीसरी बार विहार में हुंकार बने के प्रदानमत्री नरिद मोदी 16 अपरेल को गया में दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्यमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जन गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी बीजपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्य मंत्री चंद्र शेखर के बेटे पूर प्रदान मंत्री माप कीजेगा चंड़ शेखर के बेटे नीरज शेखर को टिकेट मिल गया है जबकि चंड़िगर से अभिनेतरी किरन खेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने SS अलुवालिया को अब वहाँ से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर के आई मध्य प्रदेश से जहाँ पूर्मुख्यमंत्री दिगवजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहाँ रहता कोन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाय जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिगवजय के बयान को ये आप माल लीजिए दिगवजय का बयान ये दिखाता है कंगना रनौत कह रही है कि कॉंग्रेस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहिर नहीं किया है यानि जुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के इर्द गेर्ड गोंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गए हैं पुन्या से निर्दलिय उम्मीदवार पप्पू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाब लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गोंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती हैं गोंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टो जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगननाम का बार-बार उसमें अंडर लाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल में आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मैवान जो हमारे साथ शामिल हो गए है बारतीय जनता पार्टी के राश्चर प्रवक्ता अजयालोग हमारे साथ जुड़ चुके है समाजवादी पार्टी के राश्चर प्रवक्ता मनौझ काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं RJD के नवल किशोर आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे, BJP के राश्च्रि प्रवक्ता जाया लोग, और इस वक्त आपको LGP के एके वाजपई साहब भी राश्च्रि प्रवक्ता है, नजर आ रहे हैं पपु यादव साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत-बहुत स्वागत है, पपु जी हमसे बातचीत करने के लिए, लेकिन सबसे बड़ा सवाल, आज जो देश जानना चारा है वो यही है, कि आज की तारीक में आप कॉंग्रेस में हैं, पपु साहब के नहीं है आज के तारीक में नरेमर मोदी जी चर्चा का विश्य नहीं रही है, हम तो एक बहुत सधारन आर्मी हैं, निर्दलीय उमीदबार हैं, जनता के उमिदबार हैं, जनता के दिल में हैं, हमने दो दो लोगसवाज सीट को ठुतरा दिया, मधेपुरा और सुपॉट, बल तक नाम का डिकलेरेशन नहीं हुआ था हमने कहा लालु जादब जी से कि घरजन हम अधितरा सुपोल नहीं चाहिए हमने तो पांड़ तो पांध गों मांगत है हमने तो एक ही गों मांगत और कांग्रेश कि जहां तक सवाल है कांग्रेश ने नौम मुझे कहा कि आप अलग हैं ना मुझे कहा कि चणो लड़िये को किसी नहीं भाइं किया गया? ् कि आप हमको एक बात बताएए है पपू यादव जावुत प्रेंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक बिचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल की संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक छेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था आप से बस एक इलतजा इस बात की है कि आपने अपनी जिंदगी की सारी पूछी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा न आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पालपोसा बड़ा किया एक जनाधार ब और जो कॉंग्रिस की तरफ से पाप्पू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल को बनेगा ना पपूजी देखिए आप मेरे सुप्टिंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाज उचाए अपनों को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्टारी हो गई रमडी सीवार ऑक्सिजन कहा कह है किस तरह दिल्ली में हम घर चोड़ करके नौ महने तक बाहर रहे इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पद पप्पु यादर को अचा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस आधार पर उसको फिर से मले ब और जो नौ महना सर्कों पर रहा कभी एंबुलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में और उसके बाद जात क्या दाग पर पपु यादर जैसे सेबक को जो चिप बेटा होता होता नेता को कभी होता ही नहीं है पुर्णिया में पढ़ाई इसकूल हम तो पर थे आ पपु जी मैं मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं पर तो अपने प्रिक का विल आ ही कर दिया आपको एक टिक रही मेरी बात तो समझे ना फाटी फाटी पपु यादर के तुझे क्या सक्चा ही के रास्ते को को अक्सेप्ट नहीं करता लोगों को इसमात का नेता करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप आपको दोका मिला है कि नहीं मिला है और अगर दोका मिला है तो किस से मिला है रूबिका जी रूबिका जी आप एक लार्जर कॉज और बीगर एक प्लेट फॉर्ट और फुट प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादव जी से उनाइस को मिल करके हम पैड़ फूटे बोले कि हम के तरह और बहुत त्रमदार लेडिज हैं मैंने तीन तीन आर उनको का कि निशा जी आप एक काम करें आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं समा मंगता हूं आप लालतन से ही हमको पूर्मिया देजे लेकिन मेरी बहुत अइसारी चीज होती रही सबसे होती रही लेकिन जिए असर कुआ रुबीका जी और मुझे ये लेख सही है कि कॉंग्रेश गठमंधन धर्म को चाहता था तरक कंकि कलकटा में बंगाल में यही हो गया पंजा में यही हो गया wes theory पंजा में यहीॉविया जाँ तो उनके लिए सामने में यह नहीं टा कि हम भी के कि फोर्बो करिए चोड़ दीजिए कि अभी एक सीद के चलते हैं जबकि 20 सालों से कोई आजादी के बाद से आर्जेजी वहां चुनो नहीं लड़ा, कभी जंता जल नहीं लड़ा, हम वहां से तीन बार सांसद रहे, मेरी मा महां से चुनो लड़ी, मैं तो कह रहे हुँ ना, आप बार बार कह रहे हैं कि पुर्णिया आप छोड़ेंगे नहीं, मर जाएंगे मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे, लेकिन आर्जेडी के उम्मीदवार बीमा बारती हैं कि आप बीजेपी से मिले हुए हैं, आप कहते हैं मैं को किसी की चर्चा नहीं करूं रहां। और आप बीजेपी के बीच चार्चा हम से ना खरे, जिलका अपना तो एसकीच भुया में। मैं एक आप शे पुछना चाहता हूं अप एक बात बता दीजिए, कि बहुत की घियर बताई हमको की विजेपी की भी टीम बंगाल में मन्ताजी भी है की पंजब में आम आदमी पाटी है की कॉंग्रेश है, वम तो यह कहेंगे जिस तरीके से भी ःहर में लगातार आपने उस शीप को जो नंबर उन में चुनाव जीत्ता, पाप आप पुने साथ राग यादव होने के बाद नहीं जो लोग तिकट बाते हैं पर देखिए सास्वत फांडे को आप कनया को भी विजय पी की बीतिन कर दिए कौन कनया या तो लोग करनिया को नहीं दिये जो निखिल बाभू की सिथ ले लिए वो नहीं आप केदाद पांडे के सिथ ले लिए लिए आप वो शित आप चुना लगते थे थे आप अब हागलपुन लगते थे वो जबरधस्ति को अगर्चिक दे दिया आप परभुनार भायवला सिथ आप साभूदी जी की पत्री को आपने अप्तों साभूदी जी की पत्री को आप लगाता ह्कों कर रहा है अपतों से पप्पु यदाडव के घर के कारव और मेरे ने क्या घए एकक जिए लिए ये लिए थे क्न पपू याण less me and fé अब्तुजिं कैं दुए क्स मेरा दूसम pozwini कोई और नहीं कि雨 को हमको ऐसे क्वार यह कर लेड्या चाहिए हमको दलाली करने के मिलें रहे है हम उसके अधीं कि आपको करने के लिए पर इसा क्यों क्या रहा है अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी नॉमिनेशर में हरी कप्तर लेकर मेरे रहां गया जब कि आज तक कोई भी आजमी नहीं गया करें तो आपको यह आज़िक्टर के खिलाप नॉमिनेशन में आना आप खौफ है और सबस्ए को जब टांच स зовут कॉंग्रेश को जो सित बैरा गजो सित होड़ी नहीं जो सबंभी नहीं होता है नगा करें तुर्मनेल्स के से मेरे सामने में ना को हिंदु मुसलमान उच्पात सब मेरे इनुआ होता है हम आज तर मधैपूरा कि करती हाजर say तब हम वहाई फसमें चुना जीते, हम कोई चुना नहीं जीता, आज जब पुरिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे जब आप पुरिया, कि आपके बिलाई का फैसला घलत हो गया, कॉंगरेस में? नहीं, मैं मेरे बिलाय का फैस्टा गलत नहीं हुआ, मैं लालू यादव जी से आशिरबाद लेके गया, सबसे मुड़ी बात यह हो गया, कि हम कॉंगरेस में क्यों बिलाय कर गया, यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है, पपू यादव जी, आप जंतरमंतर गए थे, आप वहां पहलवानों के साथ बैठे थे, और आपने योगी अदितनात का मजाक उड़ाया था, कि वो कैसे सदन में भै भै करके रो रहे थे, और अब लोग आ रहे थे कि लाठी कैसे का है, हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे, अठारा दिनों से आप जोटर कर रहे हैं, हम लाठी खाने आरी, हम करोना के डर से तो नहीं न रो रहे थे, हम टिकट के लिए तो नहीं न रो रहे थे, हम गट बंधन के यह तो नहीं ना रो रहे थे आप आप आपने आपने पप्पु यादव को आपको अपना अपना दर्द होता है आपने वो जो रोने का मजाक उड़ाया रूबिकाजी को लोग चर्चर कर रहे हैं कि आप शायद अगर यह लाग करते तो आज वो आशू आपको भी पब्लिक क सामने ना निकालने पड़ रूबिकाजी रूबिकाजी हम अपने मां अपने घर में हम सधकर बहुत हैं जो मढ़ा किए और में दोगा इनिक नवा गए हमने आपकी सब्दिन मदद की हम आपको विपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पाइद पगर के टिकट नहीं मांगे हम अधेद पुना शुपह ले सकते थे यह हिम्मत इस देश में किसी के पास नहीं ह पापु यादव के तो पुप सारी शुप आमना हैं और दुबारा आपसे मुलाकात होगी और इस बार ग्राउंड में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और किसी भी रिकटा हो रही है क्या आप कर रहे हैं वो सब जानूँगी फिलाल आपका अपको पसंद नहीं आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजे और उसके बाद में मसले को आगे बढ़ा दिए पर रोख नहीं है आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलब नहीं है अगर आप चुनाव मैदान में है तो आपकी एक लग्ष चुनी चाहे कि चुनाव लड़िए इसके आप इंडिपेंडेंट भी देश्ट में लड़ते हैं आप लड़ है कोई लड़िए तेजस्वी आदमी के लिए आपकी अनुसार या परपू जी के अनुसार यह बता आता है कि पप पूजी से डर गय है और इसलिए वहां पे गए इसका इसका विल्कुल गलत मतलब वह बता रहे हैं तेजस्वी जी को लगा कि वहां जाना चाहिए तो गये और उसमें क्यों किसी को परेशानाय उसलिए यहांगी परेशान नवल जी की परेशाने परेशान नवल जी आपके नेता है जो आपका पसंदीदा उन्मीदवार होगा जहाँ आपके सबसे ताकतवर नेता की जरोत होगी वहांपर वो जाएंगे लेकिन उसके कि पब करने चाहिए कि पप्पू यादाव क्या रहे हैं इस लिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं पौप यादाव को यह भी कहना चाहिए कि उनके हलिक अने से मुझसको डर लग गया अब मेरी हार सुनिस्चीत हो गई या वो यह कहना चाहते हैं ओके अलोग जी हमारे साथ बने हुए हैं आप यह कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच ग पर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में है कि दिए तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट है का वह लिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉर्ड निकाल सकते हैं मुद्दा वो नहीं है मुद्दा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो गिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर यह एल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते हैं कि हम बच्पान से बुतुरू थे तब सेम छठी महिया ज सवहराहूल गांदी के साथ मतन चल सकता है एक मिनटेक में ख। अन्जाने में गलती होई तो कोई बात ही जानते बूस्ते गलती करना इसको क्या कहेंगे नवल जी ठेके रुभिगा जी भाजपा के पास मुद्धों पे कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सरा बात था जिसे लोगों को भटता सके आज जो सही सवाल क्या है जो सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल पूछ रहें कि आपने पिछले सवाल में क्या किया नोपनी पर क्या क्या रोजगार पर क्या क्या और प्रोस्ता पर क्या क्या नारी सुरक्षा पर क्या क्या यह तमाम सवाल जो है वो भारतिये चुनाव में महत्तपू सवाल बन गए है और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की मुद्दों पे चुनाव रहना चाहते हैं कि आपका और हमारा जो सिगनल उसमें बैंबिट की थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी जूम आउट हो रहा है मैं वो दुरुस करवाती हूं फिर आपके पास आती हो एक वाचपई जी भी हमारे स सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉन्च हुआ है उसमें जातिक जनगणना का जिक्र हुआ है यहां 5 trillion economy की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्रा इसमें केक बड़े अपना वह मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चरित्र क्या है और जनता के सामने आप क्या पोज करते हो यह दोने चीजों का मतवेट तो जनता को पता चलेगा ना पूरा यह नोकरी देने के पीछे अपने जमीने लिखवाते थे, उसी का केस पेंडिंग है ना, दिली में इनके 21 वारम हाउस हैं, आप समझते हैं, 21 वारम हाउस, सोच सब्सक्राइब कहां से पैसा है, कोई बिजनिस है, कोई व्यापार है क्या, सिरफ जनता की गाड़ी कमाई को नावल जी, घरीबों की बात करते हैं, पामाउस की गिनती वाजपईजी गिना रहे हैं, आपकी लाइफस्टाइल के बखान कर रही है, ओके, ओके सब्सक्राइब मनुश का का देंगे लेकिन उससे पहले, उससे पहले वाजपईजी, आप ने जो बात कही है, उसका बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया और पांस ताल बाद जब ने रहे हैं वह बाजपेई जी से पुछे लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिया अध्यक्ष है आज की 157 में वो वो क्या-क्या कर रहे थे उनके विसामें बता देना चाहिए ऐसके इता से इसी बताईये बताईये वाजपी जी है परिवारवाद आपना फिट बैठ ता क्या अन्य परिवार के बिसे से में बताना चाहिए परिवार बात का परिवासा क्या है? जो यह सूट करता वही है या कुछ वार भी है? तो जिस तरह से बात ही है, जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है. इसलिए बॉखला हाट में वो तमाम तरह के बिन्दियों को लाते हैं, जिसा कोई मतलम नहीं है. परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है, तेजस्वी और तेजप्रताप का है, वो कह रहे हैं, यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है. और सीपी ठाकुर कोई एक पोटो दिखा रहा हूँ. जिसा कि मेरे बाद राजीव गांदी होगा, उसके बाद उसके बेटे होगे, और आज भी तब को पता है कि राजीव गांदी के बाद कौन होगा. लाग बाड़ बेटा होगा, अभी पता है कि तेजस्वी का बेटा पिर आगे जाके समालेगा. ये परिवारवाद, एक पिनिट, नबल भाई, मैं बीच में कहां बोलता हूँ. आप गलत बोले हैं, ये सब परिवारवादी इंस्पायर है गांदी परिवार से. क्योंकि जब गांदी परिवार कर सकता है, तो हम क्यों नहीं करें भाई, तो सही बाद भी है. लालु यादव पे किताब निकली थी, बहुत फेमस किताब है. अपने भी नाम सुना होगा, फुलवरिया टू राइसीरा हिल्स, लालु यादव की जीवन पे किताब था. आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए, फ्रम चपरासी कॉर्टर सु सेलिबरेटिंग, बर्दे इन अरोप्लेंस, जो से तेजसी करते हैं, फ्रम चपरासी कॉर्टर टू इटिंग मचली इन हेलिकॉप्टर, आज कह रहे हैं हेलिकॉप्टर वाला विशे, फाल्तु विडियो टेजस्वी ने पोस्ट किया है, मिर्ची लगा रहे थे वो, नवरातरा के दूसरे दिन मचली खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को, इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आई-क्यू टेस्ट कर ले, लोग पढ़ता लिखता नही कि कोशिश की गई है, यह जानते हुए कि नवरातर का दूसरा दिन चल रहा है, यह कल नवरातर था, शुरुवात हो चुकी थी, तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं, वरत करते हैं, उपवास में रहते हैं। लोग चिराग पासवान जैसे लोग जो फिल्म में हैं, उनके विसर में उनको बता देना चाहिए, नमबर टू, नमबर तुरी, जिस गांधी परिवार की बात कर रहे हैं, 89 के बाद सुनिया गांधी को मौका मिला प्रधानमंती बन सकते थी, उसके बावजूद भी और प् भारतीरे जनतां पाती में तो नेता तो छोड़ दीजिए, प्रवक्ता भी इंपोर्टेट होते हैं, और उनके भी अगर परिवार को देखा जाए, तो आपको पता चल जाए कि राजुदिक परिवार ही है, मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, लेकिन ये बात सौ परतिसत सही ह सर, मैं आगे इस डिबेट को ले जा रही हूँ, सर सुनी ना, आप ही के साथी मनोच का का पिछले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं, अपनी बारी का, मैं चाहती हूँ आप वो भी अपनी बात रखे हैं और उसके बाद ये डिबेट पे आप एक दूसरे पर पलट वार कर सक करते हैं, मनुष्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है, लोग ये कह रहे हैं कि एक पार्टी है, जो कह रही है, कि हम लोग 5 ट्रिलियन की एकॉनमी इसे बनाने वाले हैं, एक पार्टी है जो कह रही है, हम जातिकत जनगणना करवाएंगे, एक कह रहे है फॉरवर्ड लुकिंग है, और दूसरा बाक्वर्ड लुकिंग है, क्या है आपकी टिपड़ी इस पर? देखे, बहुत देर से आप आई, लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेट पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परो के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपको तरब से पार्टी की तरब से देता हूँ और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम भिक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं, हम लोग जातिगत जनगरना की बात कर रहे हैं जातिकत जनगरना इस देश में 1931 से हो रही है जनगरना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससकती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है उसकी गरना जाने बगर कहां से उपलब्ध कराया जाएगा मैं आपसे पूछू कि इस द हैं कितने मुसल्मान हैं कितने हरिजन हैं कितने आधिवाशी आप से सवाल करूं बिना उनकी संख्या असल में यह लोग वह बात कहते हैं राश्टी अध्यक्ष खिलेश यादव जीने जो जातिगत जनगरना की बात करी है वह संबिधान के अनुसूची साथ में उसके लोग जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोसंड की तस्वीरें बहार आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो तीनी फी सदी थे और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी का अर्थिक राजने पर य इस से पहले भी हुई है यह तो यह तो आप अपने साइड का ट्रूथ बता रहे हैं कई यासी रिपोर्ट्स आई अरे सबके साइड का बता रहे हैं किसकी सरकार्ती बताईए मुझे क्यों नहीं लाए गया आरे सुनिये तो 11 में क्यों जा रही है आप मैं 1990 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1990 में जब बीजेपी से जब पहले आटल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यान वर्धन करिए सबका आपने साथ और मैं सिर्फ नवल काई साथी नहीं हू जातिगत जनगणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब आप कहान अब सुन तो लीजे ना सवाल तो सुनिये ना मैं कह रही हूं जातिगत जनगणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जगा मिल पहले कि कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है ऐसा कुछ नहीं हुआ जब बाजपयी जी दुबारा प्रधान मंतरी बने आपको प्रभात जहा का जनसत्ता में लेखा है उन्होंने बहुत बारीकी से लिखा है कि जर्शे प्रधान मंतरी अटल बिहारी बात पर बने बड़ा पारीकी से उसका जवाब दीजिए हैं मैं तो रूप कोस पर जा रही हुआ है जातिगत जन्गनना हो जाने के बाद यह बताईए मुझे क्या अंतर आया बिहार में कि बिल्कुल अंतर आया बिहार में जो जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन फिस दी के लोग में पता चलने से क्या हुआ हुआ है बच्चों को पढ़ाई और लिकाई का पुरा सवाल करो ला कि पैसलिटी मिलाशनों होगी जातिगत जन्गनना के मुझे ब बिहार किया होना लूलू बन गया बिहार बोमिंगन बन गया यह सवाल लंडन का बिट बन गया यह सवाल जातिगत जन्गनना हो जाने से फर्क क्या पढ़ा जितना सरल सवाल आप उससे पूचिया थे अरे बस बिलबिलाने के लिए करवाया था आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने इस लिए ताकि आपको यह चाहते थे कि सामने वाला जाए कि आर्थिक सामाजिक राजनाथी को बढ़िया बन गई बच्चियों की पढ़ाई लिखाई में सारे के सारे समसादन दूरने चाहिए थे वो जुड़ रहे हैं पताइए ना आप मुझे नरेंद्र मोधी की सरकार भारती जनता पार्टी आरे से नहीं मेरे सवाल का जवाब कि अर्वी का जानकारी पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेशन मिला आप डेखिये हर छेत्र में उनका रिपरजेंटेशन हुआ है reservation का मतलब सबको नौक देना नहीं हुआ reservation का मतलब हुआ कि जो लोग margin पे हैं समझे नियारपे reservation का मतलब क्या हुआ सर वक्त की कमी माफी चाती हुआ जाया लोग जी आपसे और वाजपे जी आपसे आप देखते रहिए news 18 ने आईनल्डी और जेजेपी निताओं की भी सोचल मीडिया पर वार फलट वार आईनल्डी के प्रदेश अज्छन निखा जेजेपी का राज़नी पी की नहीं सामाजी का अंत भी तेह है जेजेपी निटाओं किसका अंत हुआ इसका फैसला जनलता कर चुकी अर्याना में जेजेपी को एक और बड़ा जटका पूर विदायक सतिंदर सिंग्राना ने भी जेजेपी से इस्तीपा दिया विपक्षी करवंदन के इंडिया नाम रखे जाने के खिलाब दिली आई कोड में याचिका राटी का उंगलस ने याचिका को राजमीती से प्रेडित बताया बोले याचिका करता विश्विंदू परिश्रत से जुड़े हुए है अरुनाचर प्रदेश से रक्षा मंतरी राजनाज सिंका चीन को करा संदेश बोले भारत पलोसियों से अच्छे रिष्टे चाहता है लेकिन सम्मान कुछ और पहुचाने वालों को जवाब देना भी जानता है दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विशन डॉक्यमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जन गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासे ख़बर किया थी बीजपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर्मुक्ह मंत्री चंद्र शेखर के बेटे नीरच शेखर को टिकेट मिल गया है जबकि चंडिगर से अबिनेतरी किरंखेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने SS अलुवालिया को अब वहाँ से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर क्या आई? मध्य प्रदेश से जहाँ पूर मुख्यमंतरी दिगवजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहाँ रहता कौन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाये जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाओत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा? दिगवजय के बयान को ये आप माल लीजिए दिगवजय का बयान ये दिखाता है कंगना रनाओत कह रही है कि कॉंग्रेस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहर नहीं किया है यानि जुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के इर्दगेर्ट गोंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गए हैं पुन्या से निर्दलिय उम्मीदवार पप्पू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गोंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती हैं गोंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगननाम का बार-बार उसमें अंडरलाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल मैं आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मैवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं बारतीय जनटा पाटी के राश्ट्र प्रवक्ता अजया लोक हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाजवादी पाटी के राश्ट्र प्रवक्ता मनोझ काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं RJD के नवल किशोर आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे, BJP के राश्री प्रवक्ता जाया लोग, और इस वक्त आपको LGP के एके वाजपई साहब भी राश्री प्रवक्ता है, नजर आ रहे हैं, पपु यादव साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत-बह साहब के नहीं हैं, लिए ये चिंथा, अमको तो समझ जो नहीं आ रहा है, आज के तारिक में नरेंदर मोदी जी चर्चा के विश्या नहीं रहा है, आपलोग जब कि हम तो एक बहुत सधारण आर्मी हैं, मिर्दलिय उमिदबार हैं, जनता के दिल में हैं, हमने दो-दो लो अठीक द्हुपोल का नामका डिक्लेएशन नहीं हुआ था. हमने कहा लालू जागर जीसे कि गारजन, हम मधिग्प्रा सुपोल नहीं चाहिए. हमने तो पाध सित्य पाध गोमान था हमने तो एक ही गोमान था और कॉंघरेस की जहां तक सवाल है कॉंग्रेस ने ना मुझे कहा कि आप अलग हैं, ना मुझे कहा कि चुनो लड़िये को किसी ने नहीं फोन ने किया, ना मुझे कॉंग्रेस ने कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली, जब कॉंग्रेस ने मुझे कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली, तो आप हमको एक बात बत संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक खेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पे तो दिखता था अर जगा हम इस उस पर दिखते थे तो नेरी बात तो सुनिये ना आप सुनिये ना पपुजी मैं आपसे बस एक एक इलतिजा इस बात की है कि आपने अपनी जिंदगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपन इसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रिस की तरफ से पापू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल को बनेगा ना पापू जी देखें आप मेरे सुपिंटक हैं आप याद किजिए मैं थोरा सा ले जाना चा कहां से लाए इस तरह दिल्ली में हम घर चोड़ करके नौ मेहने तक बाहर रहे इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पद पप्पू यादर को अचा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस आधार पर उसको से अमेले बना दिया मैं बहुत गहरे सबने में गया यह कैसा देश है भाई जो एक बाद पब्लीक को देखने ने गया पटना में बार में परोना में एक अमेले मंत्री संत्री देश के पीम सियम नहीं निकले और जो नौ मैना शर्कों पर रहा कभी एंबुलेंस तो कभी है और उसके बाद जात्या दाग पर पपु यादव जैसे शेबक को जो चिप बेटा होता है नेता को कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई दिना स्कूल अंट ओपर थे आनलमार विस्कू केट ओपर रहे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखे मेरी बात एक मिन प्पु जी मैं मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं थो अप्सक्राइब कर दिया आप कोई टिकित तक नहीं मेरी बात तो सुमझे ना फाटी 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 पपु यादव के तुझे के सचाही के रास्ते को को एक्सेप्ट नहीं करता लोगों को इस बात का नेत मेरे बार में किरों घरा कि यहां का बोला मिलस्तिति रहते हैं replica और ग्राफ करनें के आदी नहीं इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बताईए ना आप आपको दोका मिला है कि नहीं मिला और अगर दोका मिला है तो किस से मिला रूबिका जी रूबिका जी आप एक लारजर कॉज और बीगर एक प्लेट फॉर्ट और फुब प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू आपो लगता है कि मैं और जलत चला गया क्डधी और अशनल्य स्वार्बिका में से हमको पर्मिया देते हैं but ci में वाय्प फार ड्रीज में होती रही सबसे होती रही लेकिए जो नौ मैना सरकों पर रहा कभी एंबुलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में शेबक को जो जो चिप बेटा होता है नेता तो कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई जिला स्कूल हम तो पर थे आनलमार विस्कूल के तो पर रहे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखिए मेरी बात एक मिट समझ लिए मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैंने क्यों चोंदिया आपने पार्टी का विलाई कर दिया आप को कि टिक्त करकाु कि मेरी बात तो समझ है ना इस पार्टी का कि पपुया तर्फ करोल देंगे कल हमारी खिराप्स हो जाए मतलब हमारी सचाही ही हमारा दुछन हो गया मेरी मेरी मरी सब्सक्क्राइब तो मैं स्विकार भी करूँगा एक है पॉलिटिकल संस्का एक है संस्क्रिति आप घुमा फिराकर बात करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बताईए ना आप आपको दोका मिला है के नहीं मिला और अगर दोका मिला है तो किस से मिला रूबिका जी प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादर जी उसको नहीं लर सकते आप पुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिसा जी से कहा कि मिसा जी मेरी बहन कितरा मेरी परिबार कितरा और बहुत समय लेडिज आपको लगता है कि में गलत चला गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं छमा मंगता हूँ आप लालतें से ही हमको पुर्णिया देजे लेकिन मेरी बात सारी चीज होती रही सबसे होती रही लेकिन मुझे अर्सर्जवारू भी पाजी मुझे ये कहां से यह बात चही है कि कॉंग्रेस घट तो उनके लिए सामने में यह नहीं हम भी कि फोर्गो करिए चोड़ दीजिए यह एक सीद के चलता है जबकि 20 सालों से कोई आजादी के बाद से आर्जेजी वहां चुनो नहीं लड़ा कभी जन्ता जल नहीं लड़ा हम वहां से तीन बार सांसद रहे मेरी माँ वहां से चुनो लड़ी मैं तो कह रही हैं आप बार-बार कह रहे हैं कि पूर्णिया आप छोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है आप बता दीजिए के खिलाफ त्रिकोणिया संगर्श है पंपो यादाव सामने रहेंगे तो वोट तो बढ़ जाएगा मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूंगा और आप बता दीजिए कि बहुत कि लिए बताई हमको कि विजेपी की बीटीम बंगाल में महता दीजिए की कॉंग्रेश है पंजाब में आम आदमी पार्टी है कि कॉंग्रेश है लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाव जीता है जहां हम चार-चार बार संसग रहे छे बार है आप पोने साथ राक यादव होने के बाद में यह काउंटर तो आप पाटली पुत्रा में वह लोग करनेया को नहीं दिये जो निखिल बाबु की सीट ले लिए वह नहीं आप गदार पांडे की सीट ले लिए ओक आप वो सिट आप चुनाव लड़ते थे आप अब भागलपुर लड़ते थे वह जवर्दस्ति को दे दिया आप परभुनार भायवला सिट दे दिय कौन पपु यादव का दुश्मन कौन आपका दुश्मन कौन आपका दुश्मन कौन जल रहा है आपसे मेरा दुश्मन मैं फुद कोई और नहीं हमको पहर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीज़े करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बातों मैं कह रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी नॉमनेशन में हरीकेप्टर लेके मेरे हां गये जबकि आज तक कोई भी आजमी नहीं गिया करें कप्पू यार्मिक्टर के खिलाफ नॉमनेशन में आना आप तक कौंग्रेस के जो सीट कौंग्रेस कभी छोड़ी नहीं जो सीट मेरे परिबार का पूर्णिया का सीट हो जाज़ाद पात नहीं होता है मेरे सामने में ना को हिंदू मुसल्मान ना जात पात सब मेरे परिबार होता है हम आज तर मदेपूरा में हम वे पुनेती लाग से चुना जीते जब नरेंदर मोदी जी की लार थी 2014 में तब हम वाई फस्में चुना जीते हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पूर्णिया सबसें बुड़ी बात यह हो गया कि हम प्रसंद साज हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपू यादव जी आप जंतर मंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैटे थे और आपने योगी अदितनात का मजाक कि वह कैसे सदन में भैं भैं करके रो रहे थे और अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलोट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वह रो रहे थे कि लाठी कैसे खाए हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरजर्धति निकालना चाहिए अठारा दिनों से या लुख्र कर रहे थे आप हम लाकी खाने अरी हम परो ना के अधर घर से तो तो आज वो आशू आपको भी पब्लिक के सामने ना निकालने पड़ते हैं रूबिका जी रूबिका जी हम अपने माँ और अपने घर में लोए हम सदन में नहीं रोए हम पुलिस के डर से नहीं रोए हम एडी सीविया के डर से नहीं रोए हम रोए उस बात को लेकर के कि जब हमने एक सीज जित पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकटर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदद की हम आपको विपक्स से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पाइद पगर के टिकट नहीं मांगे हम अधर पुना शुपर ने सकते थे यह हिम्मत इस देश में किसी के पास नहीं है कि आपको पुप सारी शुप कामना हैं और दुबारा आपसे मुलाकात होगी और इस बार ग्राउ किसी के पैर चुकर पैर पर पढ़कर टिकेट मांगने की बात नहीं कि इसलिए मैं लड़ा हूं अब मैं इस डिबेट की शुरुआत कर रही हूं डिबेट में सारे खास मैमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं पपु यादव को आप सुन रहे थे इस वक्ति सिंग साहब भी लोग इतना खौफजदा हैं आप लोग इतना चिड़ गए कि आपने उनका टिकेट कार्ट दिया विलाय आपको पसंद नहीं आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ा देके रूबिका जी टिकेट उनको किस ने नहीं दिया क्यो करना इसका जबाब को भी को आज अब किस ने का उड़ी लॉपका को मतला नहीं है तेजस्वी जो है वो नमांकन दाखिल करने के लिए गये हैं इसका बिलकुल घलत मतलब बता रहे हैं और उसमें क्यों कियूं कि को परिशानी होगी ने कि आपके नेता है जो आपका पसंदिदा उम्मीदवार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजें को पपू यादव क्या रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं ने जब पपु यादो को ये भी कहना चाहिए कि उनके हेलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिश्चीत हो गई क्या वो ये कहना चाहते हैं अजयालोग जी हमारे साथ बने हुए हैं आप ये कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादा वहां पर पहुंच गए लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए न जाने क्या-क्या मुद्दे जो हैं वह आप उठाए हैं और खुद अजयालोग जी तेजस्वी बाबु कह रहे हैं कि नवरात्री से पहले कीचा गया फोटो है बकाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में है दिखे एक तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाहिए हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है एक 80C कोई जोती है एरपोर्ट है कब हेलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुद्दा वो नहीं है मुद्दा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो गिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर यह अल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते है कि हम बच्पन से बुतरू थे तब से हम 6 मया यह 6 मया यह 6 मया करते हैं तो यह 6 मया के दिन मचली खाते वए फोटो सब्सक्राइब करने दीजिए यह सब ठीक है अपना-पना सनातन को मानने का तरीका जो नहीं मानना है तो सनातन एक अधर में इसको फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगह ने काम किया साथ अंजाने में गलती होई तो कोई बात दी जानते बूस्ते गलती करना इसको क्या कहेंगे नवल जी ठीक है रुबिगा जी भाजपा के पास मुद्वों पर कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भठका सके आज आज जो सही सवाल क्या है उसक प्रश्वास्था पर क्या किया नारी सुरक्षा पर क्या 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 यह तमाम सवाल जो है वह भारतिये चुनाव में महत्पू सवाल बन गए है और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की बात देना चाहते हैं कि आपका और हमारा जो सिगनल उसमें बैंबिट की थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी जूम आउट हो रहा है मैं वो दुरुस करवाती हूँ फिर आपके पास आती हूँ एक वाचपई जी भी हमारे साथ आई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैने फेस्टो लॉंच हुआ है उसमें जातिक जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच ट्रिलिन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राई पर अटक गए तो नहीं मुद्दा तो यह भी है मुद्दा क्यों नहीं है यह मतलब आप ऊपर हवाया हाली कप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका छलित्र तो दिखाता हिए और आपका असली चलित्र क्या है और जन्ता के सामने आप उप्टा करते हो要गान .. такие बहुत लग के अग। समय इंके कर दाओ कि लें को इनको कारीब लेग Ноji है यह को जिने के लिए लेप्र हणा है。 आप समझें की को उस सबस्क्राइब मैं सो पाइसा हैा? कोई बिजनिस है? कोई समय अपर है? सिर्फ जन्ता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ड ऐसे नहीं यूज कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होई है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना होगा उसकी गिनती वाच प पखान कर रही है यह ऑके सद्धियों में लोगों को बात के उसका जवाब उसका जवाब नमल किशोर जी को ति आप गरीब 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 बार बार यह गहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया परपास साल बाद यह स परिवार वाध आप पर नहीं फिट बैढ़ता है क्या परिवार के बिषाय में बताना चाहिए किसमें फिट बैढता है और चिलाक पासवांजी पर नहीं बैढता है क्या और जो लोग चुनाव लगा रहे हैं बिहार में तो जिस तरह से जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला आर्ट में वो तमाम तरह के बिंदुरों को लाते हैं इसा कोई मतलब नहीं है परिवार बाद सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठाकुर को एक फोटो दिखा रहा हूं यह उनका फोटो दिख़ए आए तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवारवाज आज से 50 साल पहले पता था इंद्रा गांदी को कि मेरे बाद राजीव गांदी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी तब को पता है कि राजीव गांदी के बाद कौन होगा यह परिवारवादी इस परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकते हैं है तो हम क्यों नहीं करें बहुत से मस् किताब है प्रम फुलवरिया तो रावसिना है अपने नाम सुना होगा फुलवरिया तुराइस इरा है लालु यादव की जीवन करें चाहिए फ्रम चपरासी कोर्टर सुषेलिवरेटिंग बर्डे इंअ एरोप्लेंस जिसों ते जासी किया है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरात्रा के दूसरे दिन में मच्री खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का IQ टेस्ट कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नहीं है आप 30 से कंद से अब बाब जा जो के तो क्यों क्योंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से ये भी पूछ रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नेरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका ये बात कर और रवी संगर प्रसाद जी और वैसे तमाम तरह के लोग चिराग पासवान जैसे लोग जो फिल्ड में हैं उनके विसे में उनको बता देना चाहिए नमबर टू नमबर त्री जिस गांधी परिवार की बात कर रहे हैं 89 के बाद सुनिया गांधी को मौका मिला प्रधान मं परिवार को देखा जाए तो आपको पता चल जाए कि राजमितिक परिवार ही है मैं बोलना नहीं चाहता हूं लेकिन ये बात सौ परतिशत सही है पिचाहे जोती ना चिलिया हो मैं आगे इस डिबेट को ले जा रही है सर सुनिया आप ही के साथ ही मनोच का का पिशले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हूं आप वह भी अपनी बात रखें और उसके बाद ये डिबेट पे आप एक दूसरे पर कर सकते हैं मनुष्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है लोग यह कह रहे हैं कि एक पार्टी है जो कह रही है कि हम लोग पांच ट्रिलियन की एकॉनमी इसे बनाने वाले हैं एक पार्टी है जो कह रही हम जातिकत जनगणना करवाएंगे एक कह रहे हैं लुकिंग है और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आपकी टिपड़ी इस पर और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं हम लोग जातिकत जनगणना की बात कर रहे हैं आपसे बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ हूँ बहुत साधारन सब्दों में उन मूढों से उन बेवकूफों से उ गड़ना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससकती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है उसकी गड़ना जाने बगर कहां से उपलब्ध कराया जाएगा मैं आपसे पूछूं कि इस देश के केंद्री सचिवालाय में कितने कु इंद्ध हैं कितने हरिजन हैं कितने आधिवाशी हैं आपसे सवाल करूं बिना उनकी संक्या असल में ये लोग वह बात कहते हैं राश्ट्री अध्यक्ष खिलेश यादाव जीने जो जातिगत जनगरना की बात करी है वह संबिधान के अनुसूची साथ में उसके संबिधा हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोशन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो तीनी फी सदी थे और दे देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्तिक ने पर यह तो आर्द्र सत्य का जाएंगे किसी सरकार्ती बताईए मुझे क्यों ने हिला इस सुनिये तो 11 में क्यों जा रही हैं मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में जब जब बीजेपी से जब पहले आर्टल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यान वर्दन करि आप तो अच्छी बात करें तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी देजिए ना जातिगत जनगनना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब आप कहान सुन तो लीजें सवाल तो सुनिये ना मेरा मैं कह रही हूं जातिगत जनग पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जगा मिल गई पहले कि कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है ऐसा कुछ नहीं हुआ 35 साल से आरक्षर चल गा है क्या सब को लोकरी मिल गई अरे सुनिये 1990 में 1990 में जब बाजपेई जी दुबारा प्रधान मंत्री बने आपको प्रभाद जाका जनसत्ता में लेख है उन्होंने बहुत बारीकी से लिखा है कि जैसे प्रधान मंत्री अटल बिहारी बारीकी से उसका जवाब दीजे ना मैं तो रूपकोस पर जा रही हुए उसको बंद करने का प्रस्ताव पारिस्तर जातिगत जन गणना क्या अल्टिमेट सलूशन है बिहार में क्या अंतर आया जातिगत जन गणना हो जाने के बाद ये बताईए मुझे क्या अंतर आया बिहार में कि बिल्कुल अंतर आया जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता चलने से क्या हुआ इलेक्रिसिटी कि सबस्या फत्म हो गई हां बच्चों को पढ़ाई और लिकाई का पूरा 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 प्रेसलिटी मिलना शुरू हो गई जातिगत जनक जनकनना आश्के मुझे बताईए ह कि भागेदारी सुनष्टित करने का चीलाने से लनरेक्टन के ढ़िए जातिगत जनगनना हो गया परहने वन में जितना सरल भाचा हां करवाया था या जातियों की बहतरी के लिए बनाया था लोग आपने आपने इस चाहिए बता दी आपने आपने क्यों जातिकर जन करना करना इस विए ताकि आपको यह चाहते दें कि लिखाई में सारे के सारे सबसादन जो जुड़ने चाहिए थे वो जुड़ आप मुझे नरेंद्र मोदी कि सरकार भारती जनता पार्टी नहीं मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला जातिकर तो जनकरना से बदलाव क्या आया है आप मैं चाहती हूं के उसका जवाब यहाँ पर नावल किशोर जी भी दे दे 20 सेकंड में 20 सेकंड में सबको दे रही हूं नावल किशोर जी 20 सेकंड सारे क्या बतला है देखिए रूबिका जी आप इतना परिसान नियुजवाब सुन लीजे कि स्टी का जानकारी सवसंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजवे सब्सक्राशन का मतलब क्या हुआ सारबक की कमी माफी चाती हुआ जाया लोग जी आपसे और वाजपे जी आपसे आप देखते रहिए यूजवेटी आज इद का चांद देखने वारा है आप जानते हैं कि कल इद बनाई जाएगे नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी पहलवानों से कोई पूछे तो ये कहेंगे वह हमारी इद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफतार से पीम मोदी ने तबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का दियम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसवा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चिम बंगाल के दौलत पुर में ग्रेमंची अमिल शाने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमू कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंतरी राजकुमार आनंध का स्टीफा समाज कल्या और मंतरी पत से दिया स्स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीम वसंत दादा पारिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पारिल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांधी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ भारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजिस्तान के उपु मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कॉरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना कहा कॉरोना की तरह कॉंग्रिस ने देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चांद तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांद दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर, हर एक बयार, हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल ये है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरहसल हुआ ये कि तेजस्वी ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्री से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था लेकिन सियासत में ऐसे मुद्दे जंगल की आग की तरह फैलते हैं वो भी तब जब चुनाब चल रहा हूँ दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्यमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जर गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासे ख़बर किया थी बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्य मंतरी चंद्र शेखर के बेटे नीरच शेखर को टिकेट मिल गया है जबकि चंडिगर से अभिनेतरी किरन खेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने SS अलूवालिया को अब वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर के आई मध्य प्रदेश से जहाँ पूर मुख्यमंतरी दिखविजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतुका बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कौन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाये जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रणाउत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिखविजय के बयान को ये आप मान लीजिए दिखविजय का बयान ये दिखाता है कंगना रणाउत कह रही है कि कॉंग्रेस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहर नहीं किया है यानि चुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के इर्दगेर्द गूंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं पूर्णिया से निर्दलिय उम्मीदवार पप्पू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगो से भी एक सवाल जो हर बार गूंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती हैं गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जन गननाम का बार-बार उसमें अंडर लाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल में आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मेवान जो हमारे साथ शामिल हो गये हैं बारतिय जनता पार्टी के राश्ट्र प्रवक्ता अजया लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाजवादी पार्टी के राश्ट्र प्रवक्ता मनोज काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं आर्जेडी के नवल के शोर अपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे बीजेपी के राश्ट्र प्रवक्ता जया लोग और इस वक्त आपको एलजेपी के एके वाजपई साहब भी राश्ट्री प्रवक्ता है नजर आ रहे हैं पपु यादव साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है पपु जे हमसे बातचीत करने के लिए लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना का चारा वो यही है कि कि आज की तारिक में कर इसमी में हैं पपु जाहब के नहीं है विए यह उतिए तारिक कि कि नरेंदर मोदी जी ऐ दित्षा का विश्रय नई ऊपछा कि थे द проблем कि हं तो एक बहुत सधारन अदमी हैं निर्दल ये उमिद्बार हैं जनता के उमिद्बार है जनता के दिल में हैं हमने दो दो लोगसभास सीथ को फुत्रा दिया मधेपूस और सुपॉल कल तक मधेपूरा-सुपॉल का है नाम का देक्लियरिशन नहीं हुआ था हमने कहा लाली जानद्बी से कि गारजन हम अधिपूरा सुकौ नहीं चाहिए हमने तो पांध गॉमांगत हैं हम ने तो एक ही गॉमांगत और इस जुद की जहां तक सवाल है ऑफ जो ने ना मुझसे कहा कि आप अलग हैं ना मुझसे कहा कि चुनोव लड़िये को पिसी नहीं पोनने किया इना मुझसे कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली तो आप हमको एक बात बताएं कि पप्पू यादब जब रेंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल प्ली संघर् जो एक खेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी, सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर पर तो दिखता था, हर जगह हम इस उस पर दिखते थे, तो मेरी बात तो सुनिये ना, आप सुनिये ना, पपूजी, मैं आप से बस एक इलतजा इस बात की है, कि आपने अपनी जिन् अनाधार बनाया, आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाय कर दिया, और जो कॉंग्रिस की तरफ से, पपू सहाब आपको मिला, वो क्या मिला, एक टिकेट तक नहीं, तो ऐसे में सवाल तो बनेगा ना, पपूजी, देखे, आप मेरे सुब किंटक हैं, आप इसे मदद की, फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई, रेम्दी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए, इस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके, नो मेने तक बाहर रहे, इसके बाद पटना के बार में, और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पर पपू यादर को, अच् पबलिक को देखने नहीं गया पटना में, बार में, परोना में एक MLA MP, मंत्री, संत्री, देश के PMCM नहीं निकले, और जो नौ मेना शर्कों पर रहा, कभी एम्बूलेंस तो कभी कुछ लेके, कभी किसी अस्पताल में, सेबक को जो बेटा होता, नेता तो कभी होता ही नह पड़ाई दिला स्कूल अम को पर थे, आनलमार विस्कूल को पर रहे, हमने बच्पना देखा हमारी मा, मेरी बात एक मिट समझ लिए, मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है, मैंने क्यों छोड़ दिया, आपने पार्टी का विलाई कर दिया, आप कोई टिकित तक नही मेरी बात तो समझे ना, पार्टी पार्टी पपु यादव को एक तो देखिये सचाई के रास्ते को को एकसेप्ट नहीं करता, लोगों को इस बात का नहताओं को डर रहता है, कि पपु यादव पता नहीं कल के दिन मेरे बारे में या कल के दिन किसी गलत के बारे में क्या तो मैं सुटार भी करूंगा एक है पॉलिटिकल संस्का एक है संस्क्रिति आप घुमा फिराकर बात करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बताईए ना आप आपको दो का मिला है के नहीं मिला और अगर दो किस से मिला रूबिका जी आप एक लार जी प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादव जी उसको नहीं लर सकते आप पुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अन्तिन दी मैंने मिशा जी से कहा कि मिशा जी मेरी बहन कितरा मेरी परिबाद के तरह और बहुत तरम लेडी जी आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और ठकलीप हुए हमारे पापा को मैं चर्मा मंगता हूं आप लालतें से हमको पुर्णियां देजें ल कलकटा में बंगाल में यही हो गया, पंजा में यही हो गया, CPI ने क्या किया राहु गांडी के किराफ रदी राजा की पत्ती चिनौ लर गई, तो उनके लिए सामने में यह नहीं ताकि हम भी कहें, कि फोर्गो करिए, छोड़ दिजिए यही एक सीद के चलते हैं, जबकि 20 सा कोई आजादी के बाद से आर्जे जी वहां चुनो नहीं लड़ा, कभी जन्ता जल नहीं लड़ा, हम वहां से तीन बार सांसद रहे, मेरी माँ वहां से चुनो लड़ी, छोटे बार हम 8000 भूट से आहर गए, मैं तो कहा रही हुँ ना, आप बार बार कह रहे हैं कि कोई यह संगर्ष है, पंप यादव सामने रहेंगे, तो वोट तो बढ़ जाएगा, ना, रुबिका जी एक बात बोल, मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूँ रहा, और आप बात बता दी, कि बहुत किलियर बताई हमको, कि रुबिका बिजेपी की बताई हमको, कि रुबिका बंगाल में मंता जीदी है की कॉंग्रेस है, पंजाब में आम आदमी पाती है की कॉंग्रेस है, पंजाब में आम आदमी पाती है की कॉंग्रेस है, केर्ला में की कॉंग्रेस है, प्यादी ही, हम तो यह कहेंगे, जिस तरीके से बिहार में लगातार आपने उस सीथ को जो न बभाद बाते हैं कहीं पर देखे सास्वत पांडे को आप करनेया को भी विजय पी की बीस्टिन कर दिए कौन आया या वो लोग तो करनेया को नहीं दिये जो निखिल बाबु किसी ले लिए वो नहीं आप के दार पांडे के सीट ले लिए आप फोसिटि आप चुना लड़ते थे आप पहले कुछ आप आप दिया आप साबुदी जी की पत्री को आप ने आप साबुदी खी mir जीने कने ले लिए अपपू यादव खिर दो छ्यूस कर दिया क्या भी दे लेगे n such a आपने कैवर आपको आ waiting on बताईए ना क्हांनी जल रहा है वेट आपसे नेरा दुष्मन कुर मुषणी यह हुचाए हम को अधे करना चाहिए हमको दलाली करने के लिए आपको भी ठाकपूस की राजुति करना चाहिए ए कोन किया रहा है तहुत रहा है YouTube डलालि के लिए इस तरीके से ऐन camp गलत चीज्य करने के लिए कॉन किया रहा ऐसा क्यों लगता आप एक वही बात भोब कर रहा हूं अब आप कुद सोचेंका कि तेज़स्वी आदब भी मेरे सामने में हिंदु मुसल्मान ना जादपात सब मेरे परिवार होता है हम आज तर मध्यपुरा में हम ये पुनेती लाग से चुना जीते हैं जब नरेंदर मोदी जी की लार थी 2014 में तब हम वहाई फस्में चुना जीते हैं हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पुर्णिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे पुर्णिया के आपके विलाई का फैसला गलत हो गया कॉंग्रेस में नहीं मैं मेरे विलाई का फैसला गलत नहीं हुआ मैं लालू यादव जी से आशिरबाद लेके गया सबसे बुड़ी बात यह हो गया कि हम कॉंग्रेस में क्यों बिलाई कर गया यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपू यादव जी आप जंतर मंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैटे थे और आपने योगी अदितनात का मजाक उड़ाया था कि वह कैसे सदन में भैभै करके रो रहे थे और अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलोट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वह रो रहे थे वह रो रहे थे कि लाटी कैसे खाए हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे 18 दिनों से आप सब्सक्राइब घर चाहि रहे थे हमश्यश्चांओ के लिए तो नहीं नरो रहे थे आप आप आपने पप्पु यादब को आप पर अपना दर्द होता है आप जो रोने का मजाग उड़ाया उसी को लोग चर्चा कर रहे हैं कि आप शायद अगर यह ना करते तो आज वह आशू आपको भी पबलिक के सामने ना निकालने पड़त हम EDCBI के ढर से नहीं रोएं हम रोएं उस बात को लेकर के कि जब हमने एक शीज जित पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकाप्टर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको भी पक्स से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पायद पगर के टिकट नहीं मांगे हम अधे पुना शुपर ने सकत मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कितनी वीर कर्था हो रही है क्या आप कर रहे हैं वो सब जानूंगी फिलाल आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो पपु यादव यहां कहते हुए कि मैं कि किसी के पैर चुकर पैर पे पढ़कर टिकेट मां कि नहीं हुए है शकती जी क्या काएंगे नवल किशोड़ जी माफ कीजिए शक्ति सिंग नहीं हमारे साथ नवल किशोड़ जी बहुत-बहुत स्वागत आपका माफी चाहती हूं क्या कहेंगे अपने पपु यादव जी कह रहे हैं आप लोग इतना खौवज़ता हैं आप कहां थे वो जाने हमने तो जो टिकट का बट्राइन किया अपने दल के जो संसधिय बोर्ट के मेंबर हैं वो सारे लोग देखकर और किसको कहां लगना चाहिए उसे विचार मंथन करके और वहां पर टिकर दिया उन्हें टिकट क्यों नहीं मिला यह इसका जवाब तो गहीं द कोई मतलब नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लक्त सुनी चाहिए कि चुनाओ लड़िए इसके आप इंडिपेंडेंट भी देश्म लड़ते हैं आप लड़ रहे हैं कोई नहीं बात को साहब जो हैं वो नामांकन दाखिल करने के लिए गये हैं यह आपके नेता है जो आपका पसंदीदा उम्मीदवार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजी के रीजन को पपू यादव कह रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं पपू यादव को ये भी कहना चाहिए कि उनके हलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिश्चीत हो गई कि या वो ये कहना चाहते हैं आप ये कह रहे हैं कि किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गए लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए न जाने क्या-क्या देट डाली हुई है फिर आप क्यों अटेकिंग मोड में है अगर नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है एक A.T.C कोई चीज होती है एरपोर्ट है कब हैलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉर्ट निकाल सकते हैं दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं कि न वरात्र करका मतलब होता है हिंदू के दिलों में कि किसी को बताना है लेकिन मोझे उस पर को यह पती नहीं है अरे जब सावन का महीना मचल करे शोर रहुल गांदी के साथ मचल सकता है एक मिनिदीख में खटम कर दोन नवम सब्सक्राइब कर इसका दर्मानी के साथ नहीं मालना है तो सवाल इसका मतलब जान-बूझ के किया भावनाय आहत हो नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगह ने काम किया सब्सक्राइब अंजाने में गलती होई तो कोई बात ली जानते बूस्ते गलती करना इसको क्या कहेंगे नवल जी ठेके रुबिगा जी भाजपा के पास मुद्दों पर कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भठका सके आज आज जो सही सवाल क्या है उसका ब्रोस्ता पर क्या किया नारी सुरक्षा पर क्या किया यह तमाम सवाल जो है वह भारतिये चुनाव में महत्पू सवाल बन गए है और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की मुद्दों पर चाहते हूं कि आपका और हमारा जो सि वाजपई जी यह कोई मुद्दा है क्योंकि चुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टों लॉंच कि मचली फ्राई पर अटक गए कि मुद्दा तो ये भी है मुद्दा क्यों नहीं है ये मतलब आप ऊपर हवाइवार हालीकॉप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे ये आपका चरित्र तो अवर बस्ता चार में लिफ्ट है ये जनता को जानकारी है ये भी जानकारीए नहीं और समझेश सोंचते हैं इनसे पसाया कोई बिज्निस और वेपार है क्या , सीरफ जनता कि गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ड ऐसे नहीं उस कर रहा हूं है लूट की है उसके पीछे सजा भी होई है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना होगा उसकी गिनती वाजपई जी गिना रहे है आपके लाइशन की बखान कर रहे हैं जैनला के वाटके ऊसका जवाब मनुश काका देंगे लेकिन उससे पहले वाजपीजी जी जैनल कि में आप गरीब घरीब घरीब बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीवी से निकाला परिवारवाद आप पर नहीं फिट बैट ता क्या परिवार के बताना चाहिए परिवारवाद का परिवाद कारी सब्सक्राइब बोखला हाट में इसलिए ने इस परिवार बाद सिर्फ लालू और रबडी देवी का है तेज़श्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोचपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठाकुर को सीपी ठाकुर कोन है एक फोटो दिखा रहा हूं ने ने उनका फोटो दिखा आज से पचास साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी सबको पता है कि राजीव गांधी के बाद कौन होगा यह परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं करें बाद भी है लालु यादव पे किताब निकली थी बहुत शेमस किताब है प्रॉम फुलवरिया टू राय सिना हीर्स अपने भी नाम सुना होगा फुलवरिया टूराइज लालु यादव की जीवन पर किताब था आज किताब एक दूसरी निकलनी चा वीडियो टेजस्पी ने पोस्ट किया है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरात्रा के दूसरे दिन मंच्छी खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूज के किया था कि हम भाजपाईयों का IQ टेस्स कर ले पढ़ता लिखता नहीं नहीं है पर लिखें ती जस्ति लियाद अब जाने प्ढ़ते लिखते नहीं है जान जिसके भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरात्र का दूसरा दिन चल रहा है और कल नवरात्र था चुरुवात हो चुकी थी तो क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस व पाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिस जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रवी संकर परसाद जी और वैसे तमाम तरह के लोग चिराग पासवान जैसे लोग जो फिल्म में हैं उनके विसर में उनको बता देना च करते हैं वो केवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्सप इन्वर्सिटी के ज्यान के अधार पे और यह बात इसलिए भी कहना जरूरी है यह भारतिये जनतां पार्ति में तो नेता तो छोड़ दीजिए फड़ा भकता को ले जारी हैं सर सुनिए ना आप ही के साथी मनोच का का पिछले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हो आप वो भी अपनी बात रखें और उसके बाद यह डिबेट पे आप एक दूसरे पर बार बार कर सकते हैं मनोच का का आज तो विजन डॉक्य लोग यह कह रहे हैं कि एक पार्टी है जो कह रही है कि हम लोग पांच ट्रिलियन की इकॉनमी इसे बनाने वाले हैं एक पार्टी है जो कह रही हम जातिकत जन्गनना करवाएंगे एक कह रहें फॉर्वर्ड लुकिंग है और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आपकी कि देखिए बहुत देर से आप आई लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परों के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरब से देता हूं और और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के से राष्ट की कलपना कर रहे हैं होनी लोग जातिगत जनगरना की बात कर रहें है आपसे बहुत साधारन सब्दों में अन उन मूढों से उन बेवकूफों से उन संविधान के बिधान से बिहीन लोगों से ये पूछिए कि जातिकत जनगरना की बात इस देश में कब करी गई जातिकत जनगरना इस देश में 1931 से हो रही है जनगरना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससक्ती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है। उसकी गड़ना जाने बगर कहां से उपलब्ध कराया जाएगा। मैं आपसे पूछूं कि इस देश के केंद्री सचिवालाय में कितने कुछ बहा है। कितने पटेल हैं, कितने बिंध हैं, कितने राजभर हैं, कितने मुसल्मान हैं। मैं आपसे सवाल करूं कि इस देश के केंद्री विश्व बिद्यालाय में कितने राजभर हैं, कितने मुसल्मान हैं, कितने बिंध हैं, कितने हरिजन हैं, कितने आधिवाशी हैं। आप से यह सवाल करूं बिना उनकी संख्या असल में ये लोग वो बात कहते हैं राश्टी अध्याच छखलेश यादव जीने जो जातिगत जनगरना की बात करी है वो संबिधान के अनुसूची साथ में उसके संबिधान के अनुसूची साथ के सूची एक में उलिकी था और जातिगत जनगरना करे इस देश का कल्यान नहीं हो सकता चुकि ये लोग वो इसका विरोथ करते हैं जो सामंटी और उचबर के लोग है जो जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोशन की तस्बीरें बहारा यह तो यह तो आप अपने साइड का टूथ बता रहे हैं कई यासी रिपोर्ट साइज अरे सबके साइड का बता रहे हैं यह तो इग्यारे में क्यों जा रहे हैं मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में जब जब बीजेपी से जब पहले आटल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यान वर्धन करिये सबका अपने साथ और मैं सिर्फ नवल का ही साथी नहीं हूं कुछ बीच में टोकाई नहीं आप तो अच्छी बात कर रहे हैं तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी दे दीजे ना जातिगत जनगणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब कहान अब सुन तो लीजे ना सवाल तो सुनिय ना मेरा मैं कहा रही हूं जातिगत जनगणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नौक्रियों में उतनी जगा मिल गई कि पहले की कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती हैं अईसा कुछ नहीं हुआ प्रभाद जाका जनसत्ता में लेख है उन्होंने बहुत बारीकी से लिखा है कि जैसे प्रधान सब्सक्राइब का प्रश्टाव पारी तुरमार में परने को अन्तर लिए कि बिहार में किया औंतर आया या प्रशें नहीं के बाद किया अंता कि बिल्कुल अंतर आया बिहार में जो जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन फिसदी के लोग प्रिश्टी कि इलेक्रिसिटी कि सबस्या हत्म हो गई हां बच्चों को पढ़ाई और लिकाई का पूरा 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 प्रेसिलिटी मिलनाशन हो गई जातिगत जनक जनकानदाटे मुझे बटाईए हुआ कि भागएदारी सुनिष्टित करने का काम आपके चिलाने से किसे मतलाव आया मनुझ काका कैसे बदलाव आया जातिगत जनकन ना बेहार में हो गए बिहार किया होनालूलू बन गया यह सवाल लंडन का प्रिट बन गया जातिकन जनकरना हो जाने से फर्क क्या पड़ा है जितना सरल सवाल आप उच्छ रहे थे करवाया था आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने आपने सच्छा ही बता दी कि विल्बिलाने के लिए आपने बनाया था नरेंद्र मोदी बारती जनता पार्टी नहीं मेरे सवाल का जवाब नहीं पर नवल किशोर जी बीस सेकंड में सबको दे रहे हुं नवल किशोर जी प्वेंटी सेकंड सर देखे रूबिका जी आप इतना पड़िसान नियुजवाब सुन लीजे कि इस्टी का जानकारी सवसंतर प्राप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजर्वेशन मिला आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपरजेंटेशन हुआ है रिजर्वेशन का मतलब सबको नौकनी देना नहीं हुआ रिजर्वेशन का मतलब हुआ कि जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुख्धारा मिलाना है रिजर्वेशन का मतलब क्या हुआ सरबक की कमी माफी चाती हुआ जाया लोग जी आपसे और वाजपय जी आपसे आप देखते रहिए यूजटी ने आज ईद का चांद देखने वारा है आप जानते हैं कि कल ईद बनाई जाएगे नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी पहलवानों से कोई पूचे तो ये कहेंगे वही हमारी ईद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफ़तार से पीएम मोदी ने तबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का डियम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसवा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चिम बंगाल के दौलतपुर में ग्रेमंची अमिल शाने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमु कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंत्री राजकुमार आनंद का स्तीफा समाज कल्या अन्मंत्री पत से दिया स्तीफा महराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीम वसंत दादा पातल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पातल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांधी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजसान के उपु मुख्य मंत्री दिया कुमारी ने कॉरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना कहा कॉरोना की तरह कॉंग्रिस ने देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चान तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चान दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर, हर एक बयार, हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल ये है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरहसल हुआ ये कि तेजस्वी ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए, नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए, हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्री से एक दिन पहले की है, मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था, लेकिन सियासत में ऐसे मुद्धे जंगल की आग की तरह फैलते हैं, व उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे, यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया, जाती साथ लेकर आया, तीसरी बड़ी सियासी खबर किया थी, बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है, जिसमें बलिया से पूर मुख्य मंत्री, चंद से पवन सिंग के मना कर देने के बाद, बीजेपी ने SS अलुवालिया को अब वहाँ से उम्मीदवार बना दिया है, चौती खबर की आई, मध्य प्रदेश से, जहाँ पूर मुख्य मंत्री दिग्विजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया, और कहा कि वहाँ रहता कौन है, जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाये जा रहा है, इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाओत ने पलटवार कर दिया, कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा, दिग्विजय के बयान को ये आप माल लीजिए, तो के इर्दगेट गूंज में करेंगे सवाल, जानेंगे हर पार्टी का जवाब, लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं, पूर्णिया से निर्दलिय उम्मीदवार, पप्पू, यादव, उनसे हम बातचीत करें, उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवा करेंगे कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं, उसका जाती जनगनना का बार-बार उसमें अंडरलाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं, क्या बताता है, ट्विटर पर वो सवाल में आपसे पूछू उससे पहले, सारे खास मेमान जो हमारे साथ शामिल ह हो गया है, भारतीय जननता पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता अजया लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता मनोज काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, आर जेडी के नवल किशोर अपसे कुछी देर में ह साथ जुड़ेंगे बीजेपी के राश्ट्रि प्रवक्ता जया लोग और इस वक्त आपको एल्जेपी के एक वाजपई साहब भी राश्ट्रि प्रवक्ता है नजर आ सवय क rely को आज की तारिक में कि में नियनेरं मोदी जी चरचा के विश्य नहीं रहरा है की हम तो एक बहुत सधारन आर्म यही के एंन निर्दलीय उमिदबार हैं जनता के उमिदबार हैं जनता के दिल में हैं हमने दो दो लोगसभाद सीट को फुतरा दिया, मधेपुरा और सुपॉल, कल तक मधेपुरा सुपॉल का है, नाम का डिकलेरेशन नहीं हुआ था, हमने कहा लालु जादब जी से कि घारजन, हम मधेपुरा सुपॉल नहीं चाहिए, हमने तो पांड़ तो पांच गौमांगत हमने तो एक ही को मांगा, और कॉंग्रेश की जहां तक सवाल है, कॉंग्रेश ने ना मुझसे कहा कि आप अलग हैं, ना मुझसे कहा कि चुनो लड़िये को, किसी ने नहीं पोन ने किया, ना मुझसे कॉंग्रेश ने कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली, जब जादफ जाओ रियनका जी के आदेश पर, पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल संघर्ज और 15 साल की पार्टी का विलेक किया, जो एक छेतरिआ पार्टी थी, सबसे आप पूछेगा कम से कम शंघर्ज पर दिखता था, आप से बस एक इलतजा इस बात की है कि आपने अपनी जिन्दगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जनदिकार पाटी वो तो हमने भी देखा न आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रेस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रेस की तरफ से पपू सहाब आपको मिला वो क्या मि कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाज हुचाए अपनों को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रमदी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए किस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके 9 मेने तक बाहर रहे इसके बाद पतना के ब पहले बना दिया मैं बहुत गहरे सद्वे में गया यह कैसा देश है भाई जो एक बाद पब्लिक को देखने ने गया पटना में बाड में परोना में एक मेले मंत्री संत्री देश के पीम सीम नहीं निकले और जो 9 मेना शर्कों पर रहा कभी एम्बुलेंस को कभी कुछ ले पढ़ाई इस्कूल अंटो पर थे आनलमार विस्कूल केटो पर रहे हमने बच्पना देखा हमारी मां मेरी बात एक मिट समझ लिए मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैंने क्यों छो दिया आपने पार्टी का विलाई कर दिया आप कोई टिकित तक नहीं मिली मेरी ओता कर दाता दून को डर रहता था की पप्पू याज़ा अब कुछे लाइं कि दी मेरे में हो तो मैं सुपार भी करूंगा देखे एक है पॉलिटिकल संस्का एक है संस्क्रिती आप घुमा फिराकर बात करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बताइए ना आप आपको दोका मिला है के नहीं मिला और अकर दोका मिला है तो किस से मिला किसे दोका दिया रूबिका जी आप एक लार जी प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालु यादव जी उसको नहीं लर सकते आप पुर्णिया हम के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिसा जी से कहा कि मिसा जी मेरी बहन किता मेरी परिबार कितरा और बहुत सम गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं छमा मंगता हूँ आप लालतें से हमको पुर्णिया दे लेकिन मेरी बहुत सारी चीज होती रही सबसे होती रही लेकिन मुझे आसर जुआ रूबिका जी मुझे यह कहां से यह बात सही है कि कॉंग्रेस गटबंधन धर्म को चाह पुर्णिया पुर्णिया आप चोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं चोड़ेंगे लेकिन आरजेडी की उम्मीदवार भीमाबाद यह कह रही है कि आप बीजेपी से मिले हुए हैं आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है आप बता दीजे एंडिये के खिलाफ त्रिकोणिया संगर्ष है पंपो यादाव सामने रहेंग तो वोट तो बढ़ जाएगा ना? पंजाब में आम आदमी पार्टी है कि कॉंग्रेस है लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाव जीतता है जा हम चार-चार बार संसद रहें छे बार हैं आप पोने साक राग यादव होने के बागी पर फाटली पुत्रा में यह कांटर आप जो लोग टिकट बाते हैं कहीं पर देखिए सास्वत फांडे को आप करनया को भी वीजयपी की बीटिं कर दिजिए कौन करनया याज वो लोग कनिया को नहीं दिये जो निखिल बाबु की सीट ले लिए वो नहीं आप केदार पांडे की सीट ले लिए आप वो सिट आप चुनो लड़ते थे आप भागलपुर लड़ते थे वह जबरदस्ति कॉंग्रेश को दे दिया आप परभुनार भायवला सिट दे दिया आप साभुडिजी की पत्ति को आपने आप तो स्बहुडिजी की पत्ति को आप बलगाता है यह मैं क्या यह जाल पुपैया आपका दुश्मन को जल रहा है आपसे मेरा दुश्मन मैं फुद हूँ कोई और नहीं हमको पहर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बातों मैं कर रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी नॉमनेशन में हरी कप्तर लेके मेरे हां गये जबकि आज तक कोई भी आजमी नहीं गिया कही पप्वी आजमी के खिलाप नॉमनेशन में आना आज तो आपना खौफ में में ना को हिंदु मुसल्मान ना जात पाथ सब नेरा परिवार होता है हम आज तर मधेपुरा में हमगे पौनेटी लाग से चुना जीते हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पुर्णिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे ते पुर्णिया के आज के विला का फैसला गलत नहीं हुआ मैं लालू यादव जी से आशिरबाद लेके गया सबसे बुड़ी बात यह हो गया कि हम क्यों भी लै कर गया यह पसंद साज हमारे नेता को नहीं आए अच्छा नहीं जीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपु यादव जी आप जं लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलोट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वो रो रहे थे कि लाठी कैसे खाए हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबर्दस्ती निकालना चाहे 18 दिनों से आप करा है आप हम लात ची खाने आरी हम तरोना के दर से तो नहीं नरोर है थे हम त्क पर बcore हम गट बंधन के लिए तो नहीं आरो रहे थे कि आप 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 आपप्व को अपना अपना डर्द होता है आप जो रोने का मजाध को रहे हैं कि आप ये ना कर ते है तो हाग ight performing पड़ते हैं। RUBIKA जी, हम अपने माँ और अपने घर में लोई। हम सदन में नहीं रोए। हम पुलिस के डर से नहीं रोए। हम EGCBI के डर से नहीं हम रोए। हम रोए उस बात को लेकर के कि जब हमने एक शीच जिस पर हम आज़ीवन से ला किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई, क्यों इतनी नफरत, आप हेलीकप्तर लेके आगए, हमने आपकी सब्दिन मदद की, हम आपको पिपक्स से लेके, मुकमत्री बनाने से लेके आज तक, फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था, हम किसी का पायद पगर के टिकट नहीं आपको पुप सारी शुक्र कामना है, और दुबारा आपसे मुलाकात होगी, और इस बार ग्राउंड में मुलाकात होगी, मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी, और कितनी बीरे कर्था हो रही है, क्या आप कर रहे हैं, वो सब जानुगी, फिलाल आपका बहुत लड़ा हूं, अब मैं इस डिबेट की शिरुवात कर रही हूं, डिबेट में सारे खास मेमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पप्पु यादव को आप सुन रहे थे, इस वक्त शक्ती सिंग साहब भी हमारे साथ बने हुए है, शक्ती जी क्या कहेंगे, नवल किशोड ज लिया, विलाय आपको पसंद नहीं आया, एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ा दीए, तेके रुबिका जी, टिकट उनको किस ने नहीं दिया, क्यों नहीं दिया, और वो कहां थे, वो जाने, हमने तो जो टिकट का बटिरन किया, जो संसधिये बोर्ट के मेंबर है, वो सारे लोग देखकर और किसको कहां लगना चाहिए, उसको विचार मन्थन करके और वहां पर टिकट दिया, उन्हें टिकट क्यों नहीं मिला, ये इसका जबाब तो आहीं दे सकते हैं, हमें तो हमारे पास तो उनके टिकट नहीं मिलने कोई जवाब क्यों रहेगा हम से कोई क्यों मांगेगा हाँ आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलत नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लग सुनी जाए कि चुनाओ लड़िए इसके आप इसका बिल्कुल गलत मतलब बता रहे हैं कि यस्वी जी को लगा कि वहाँ जाना चाहिए तो गहे हैं और उसमें क्यों क्यों कि परिशानी होगी नवल जी क्यों के नेता है जो आपका पसंदीदा उम्मीद्वार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजी के रीजन को पप्पू यादव कह रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं ने जब पपू यादव को ये भी कहना चाहिए कि उनके हेलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिश्चीत हो गई या वो ये कहना चाहते हैं अजया अलोग जी हमारे साथ बने हुए हैं आप ये कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गया लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए न जाने क्या क्या मध्य जो है वह आप उठाए हैं और खुद अजया अलोग जी तेजस्वी बाबु कह रहे हैं कि नवरात्री से पहले कीचा गया फोटो है बकाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है कोई की एटी सी कोई की जोती एरपोर्ट कब हेलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुददा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो गिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर यह एल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते हैं कि हम बच्पन से बुतुरू थे तब से हम छठी महिया जए शठी महिया करते हैं तो जए शठी महिया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल स करने दीजिया यह सब थीक है अपना-पना सनातन को मानने का तरीका जो नहीं मानना है तो सनातनी कैसा धर्में इसको फोर्स नहीं कर सकते हैं तो सवाल बस इतना है कि आपने यह काम ता मतलब जान बूज के किया ताकि भावनाय आहात हो कि नवरात में मचली के कांटे के टेकें पास मुद्दों कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वहीसरा बार था जिसे लोगों को भटा सकी आज आज जो वही सवाल क्या है उसका सही समय क्या है वह सवाल पूछने का है लोग सवाल कुछ रहें कि आपने पिछले मोक्त पर क्या रुजगार पर क्या रुजगार पर इबोस्ता में यह तमाम सवाल जो वबार्तिय में सवाल है और इ commissioner गया है कि pronounce जूम ओ रहा है कभी जूम आउट हो रहा है वो दुरुस्त कर्वाती हो फिर आपके पास आती हो एक वाजपव्य जी भी हमारे साथ जुड़े हूए है वाजपवी जी ये कोई नमन Prince4 च्नाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉंच हुआ है उसमें जातिकत जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच है क्यों नहीं है यह मतलब आप ऊपर हवाई हालीकप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चरित्र क्या है और जनता के सामने आप क जिने का स्टाइल क्या है जिने को अपका इनको गरीबों से लेने देना यह वोई लोग है यह जोग जोग देने के पीछ आपने जमीने लिखाते ते उसी का केस पेंडिंग है ना दिली में इनके 21 वारम है आप समझे कि यह 21 वारम हाउस अप्सक्तियों कहां से बैसा है इस गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ल्ड ऐसे नहीं कि उसकर हो मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होई है लालू यादव जी को पांच मुक्दमों में सजा होई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना होगा उसकी गिनती वाच्पई जिना रहे है इस समझना इन चीजों कि लाइफ स्टाइल आपकी लाइफ स्टाइल की बखान कर रही है लोगों को बात के उसका जवाब मनुझ काका देंगे लेकिन उससे पहले उससे पहले वाश्पई जी आप गरीब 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 बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है पांस साल बाद जब ने रेगे सच्चाही क्या है वह बाजपीज से पूछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिय अध्यक्ष है आज की डेट में वह जब वह क्या क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना जाए अपने आज बता हिए बताई बाचपी जी परिवारवाद आप पर नहीं ऐसी ब्लाद तका ऑच muted कि इसमल की बअथान और लग प्यार में ने आप वही बात पूस रहे हैं तो ये बात पूछब्सक्रसना जी बात पूसरा कि परिवारवाद का परिवासा क्या है जो उन्हें सूट करता वही है तो जिस तरह जिस तरह से देगे बात ही है जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला करत में वह तमाम तरह की तरह के बिंद्रों को लाते हैं इसा कोई मतलब नहीं है आज कि देट में जवाब दीजिए परिवार बाद सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोचपा भी तो बैटी हुई है और सी पी ठाकुर को एक फोटो दिखा रहा हूँ ने उनका फोटो दिख़ना आ अच्छा फोटो आ रहा है तीन जनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह है परिवारवाद आज से 50 साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गान्धी होगा उसके बेटे होगे और आज भी सबको पता है कि राजीव गान्धी के बाद कौन होगा यह परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकते हैं यह परिवार याठासे रहें तो हम क्यों नहीं करें वह सही बात भी है लालुयादव पी किताब निकली थी बहुत सेबस्बाइस के लेक Safe करते हैं किमाटनी म।ाइड है हैं हली क्या थे लोग उठार है मुध्ध है पॉल्दे करते किया है निस्टाले थे स highly दूरी है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरात्रा के दूसरे दिन मंच्री खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का IQ टेस्स कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नहीं है आप 30 से किन से अब बढ़ते लिखते नहीं है जान जिसके भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरात्र का दूसरा दिन चल रहा है अकल नवरात्र था चुरुआत हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से यह भी पूछ लेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रवी संकर परस को मौका मिला प्रधान मंति बन सकते थी उसके बावजूद भी प्रधान मंति नहीं बनी और मोहन सिंख को बनाए आप आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो केवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्स अप परिवारी हैं मैं बोलना नहीं चाहता हूं लेकिन यह बात सौ परतिसत सही है जोतिनाथ सिंधिया हो मैं आगे इस डिबेट को ले जारी हैं सर सुनिए ना आप ही के साथी मनोच का का पिछले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हो आप वो भी अप आने वाले हैं एक पार्टी है जो कह रही है हम जातिकत जनगनना करवाएंगे एक कह रहे हैं फॉर्वर्ड लुकिंग है और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आप पर आपकी टिप पड़ी इस पर देखिए बहुत देर से आप आई लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परो के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरब से पर्टी की तरब से देता हूँ और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम व उड़ों से उन बेवकूफों से उन संविधान के बिधान से बिहीन लोगों से यह पूछिए कि जातिगत जनगरना की बात इस देश में कप करी गई जातिगत जनगरना इस देश में 1931 से हो रही है जनगरना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू क उसके ससकती करण के लिए कितने संसाधनों कि आउसकता होती है। उसकी गड़ना जाने बगर कहां से उपलब्द कराया जाएगा। मैं आपसे पूछूं कि इस देश के केंडरी सचिवालाय में कितने कुछ बाहा है। कितने पटेल हैं, कितने बिंध हैं, कितने राजभर हैं, कितने मुसल्मान हैं, मैं आप से सवाल करूँ कि इस देश के केंद्री विश्व भी दियालाओं में, कितने राजभर हैं, कितने मुसल्मान हैं, कितने बिंध हैं, कितने हरिजन हैं, कितने आधिवाशी हैं, आप से य बिना उनकी संख्या असल में ये लोग वह बात कहते हैं और राश्टी अध्यक चखलेश यादाव जीने जो जातिगत जनगर्ना की बात करी है वो सम्भिधान के अनुसूची साथ में उसके संविधान के अनसूची साथ के सूची एक में उलिखी था और बिना जातिगत जनगरना करे इस देश का कल्यान नहीं हो सकता चुकि ये लोग वो इसका बिरोध करते हैं जो सामंती और उच्चबर के लोग हैं जो जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी कि इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोशन की तस्वीरें बहार आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो तीनी फी सदी क्या और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्थी क्राजनेटी कूँ से जो भागीदारी है वो 90 फी सदी है इससे पहले आरे सुनिये तो 2011 में क्यों जा रही है आप मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में जब बीजेपी से जब पहले आटल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यानवर्धन करिये सबका आपने साथ और मैं सिर्फ नवलकाई साथी नहीं हू आपको कुछ पुराना आ रहा है किया मैंने तो कुछ लीच में टोका ही नहीं आप तो अच्छी बात कर रहे हैं तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी दे दिजे ना जातिगत जनगणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी लोक्रियों में उतनी जगा मिल गई कि पहले कि कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है इसा कुछ नहीं हुआ कि मिली चाहिए ना मिली चाहिए 35 से आरक्षर चला है क्या सब को ओभी से आरक्षर क्या सब को लोक्री मिल गई और अरे सुनिये 1990 जव बाध्पेई जी दुबारह प्रधान मंतरी बने आपको प्रभाध ज्टा में लेख है उन्होंने बहुत बारीकी से लिखा है कि जैसे प्रधान मंतरी अट्टयबिहार बारिकी से उसको जवाब दीजिए न मैं तो रूप कोस्पर जा रही हुँं तो बिजयमीच की वूचा और सामंती बर्केम लिगों की पार्टी है वे हमेशा चाहती है कि जातिगत जन्गर्णा हो जाने के बाद ये बताईए मुझे क्या अंतर आया बैए पिल्कुल अंतर आया बिहार में जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन पिसादी के लोग लेगे इलेक्रिसिटी कि सब्स्या फ़त्म हो गई वह बच्चों को पढ़ाई पूरा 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 प्रेसिलिटी मिलना सुन हो गई जातिगत जन गनन करवा जातिगत कर ना हो जाने से फर्क क्या पर है उत्ति तो टीए अपने ख़रेटा पूरा प्यांते करवा यह हर आप दो नहां सब्क्राइं पस्कार नहीं रेंदर मोधी को तो नहीं आप सामाजे का नहीं कि आरईणर मोधी ब्डिया बन गई परफियो की पढ़ाई लिखाई में सारे के सारे लोगार्न आप इतना परशान ने जवाब सुन लएजे का जानकारी सतर्शंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजर्वेशन मिला, आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपर्जेंटेशन हुआ है, रिजर्वेशन का मतलब सबको नौकनी देना नहीं हुआ, रिजर्वेशन का मतलब है कि जो लोग मार्जिन पे हैं, उनको मुख्धारा मिलाना है, सियासी पहलवानों से कोई पूचे, तो ये कहेंगे हमारी एद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा, लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा, वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा, आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में, लेकिन उससे पह वारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया, वीजेपी ने लोगसभा प्रत्याशियों की दसवी लिस्ज जारी कर दी है, एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया, पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमांची अमिल्शा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमु कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला कहा भारत गरीबों को बाट रहा है मुफ्त राशन, पाकिस्तान कटोरा लेकर दुनिया से भीक मांग रहा है समाजवाधी पार्टी ने जारी किया अपना घोशना पत्र दोजार पत्र पत्र तक जातिकत जनगणना कराने के साथ किसानों का पूरा कर्ज माफ करने का वादा बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंत्री राजकुमार आनंद का स्तीफा समाज कल्याण मंत्री पत्से दिया स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंत दादा पातिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पातिल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजिस्तान के उपु मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना का कोरोना की तरह कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चांड तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांड दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर हर एक बयार हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल यह है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा चाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप हर कंप जो है मचाएगी त्रसल हुआ यह कि तेजस्वी ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन यह तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है मैं तो आईक्यू टेस्ट कर रहा था ले किलेशन अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जर गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी बीजेपी की तरफ से दस ना से अभिनेत्री किरनखेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पावन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने एसेस अलुवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर की आई मध्य प्रदेश से जहाँ पूर मुख्यमंत्री दिगविजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कौन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाय जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रणौत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिगविजय के बयान को ये आप माल लीजिए दिगविजय का बयान ये दिखाता है कंगना रणौत कह रही है कि कॉंग्रिस ने नहरू वाली मा लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं पुर्णिया से निर्दलिय उम्मीदवार पपू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गूंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहत हैं गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगनना का बार बार उसमें अंडर लाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल मैं आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मेवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं बारतिय जनता पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता अजया लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता मनोज काका इस वक्त आपको स् सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चारा वो यही है कि आज की तारीख में आप कॉंग्रेस में हैं पप्पु साहब के नहीं है कि यह चिंथा हमको तो समझ में नहीं आ रहा है आज के तारीख में नरेंदर मोदी जी चर्चा का विश्य नहीं रहा है कांगनात चर्चा की विश्य नहीं रही है का अपलो जबिद हम तो एक बहुत सधारण आर्मी हैं निर्दल्यय उमेदार हैं जानता के उमिद्बार हैं जानता के दिल में हैं हमने दो-दो लोकसवां सित को चुटरा दिया ओर सुपौल सुपौल तक मधिपौरा सुपौल का नाम का डिकलेरेशन नहीं हुआ था हमने कहा लालु जादब जी से कि घारजन हम अधिपुरा सुपोल नहीं चाहिए हमने तो पांड़ तो पांच गो मांगत है हमने तो एक ही गो मांगत और कॉंग्रेश की जहां तक सवाल है कॉंग्रेश ने ना मुझसे कहा कि आप अलग हैं ना मुझसे कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली तो आप हमको एक बात बताएए ना कि पप्पु यादब जब रेंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक छेत्रिया पार्टी मजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर तो दिखता था ने पपुजी वो तो हमने खुद देखा है ना मेरी बात तो वने फिर देखा ना आप ने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रिस की तरफ से पपू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नही तो ऐसे में सवाल तो बनेगा ना पपुजी देखे आप मेरे सुब किंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाज उठाए अपने को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रेमदी सीवा रॉक्सिजन कहा कहा से लाए किस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके नौ मेहने तक बाहर रहे इसके बार पटना के बार में दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पर पप्पू यादर को अच्छा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस अधार पर उसको फिर से अधार में बना दिया मैं बहुत गहरे सद्वे में गया यह कैसा देश है भाई जो एक बार पब्लिक को देखने नहीं गया पटना में बार में परोना में एक मेले मंत्री संत्री देश के पीम सीम नहीं निकले और जो नौ मेना सर्कों पर रहा कभी एंबुलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में सेबक को जो सिब बेटा होता नेता तो कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई दिला इस्कूल अम टोपर थे आनलमार विस्कूल के टोपर रहे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखिए मेरी बात एक मिट समझ लिए पपु जी मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं तो आपको अक्समा आपने पार्टी का विलाई कर दिया आप कोई टिकेट तक नहीं मिली मेरी बात तो समझे ना पार्टी पार्टी पपु यादव को एक तुझे के सचाई के रास्ते को कोई अक्सेप्ट नहीं करता लोगों को इस बात का नेताओं को डर रहता है कि पपपु यादभ पटा नहीं कल के दिन मेरे बारे में популяр कल के दिन किसी गलत के बारे में क्या बोल देंगे कल हमारीगि किरापने कुछ होever मतलब हमारी सचाई ही हमारा दुश्मन हो गया मेरा सेवा ही मेरी दुश्मन हो गया मेरी मड़ा त site लिए हमने कहीं गल्टियां हो तो मैं सुटार भी करूंगा देखे एक है पॉलिटिकल संस्का एक है संस्क्रिती आप घुमा फिराकर बात करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बता हिए ना आप आपको दोका मिला है के नहीं मिला और अगर दोका मि में मेरे पास लन महनेे पास बहुत है और तकलीफ हुए फापा को मैं चमा मंघता हूं आप लालतन से ही हमको पूर्मियां देजे हैं लेकिन मेरी बहुत सारी चीज रही सब से होती रही लेकिन आइसर्जुभरू भी कहा जी मुझे यह तकार से यह बाट सः है कि कॉ양्रेस गत्मंदन धर्न को चाहता था क्योंकि कलकटा में बंगाल में यही हो गया पंजा में यही हो गया पुर्णिया आप चोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे लेकिन आर्जेडी की उमीदवार भीमाबागती यह कह रही है कि आप बीजेपी से मिले हुए है आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है आप बता दीजे एंडिये के खिलाफ त्रिकोणिय संगर्श है पंपो यादव सामने रहेंगे तो वोट तो बढ़ जाएगा रूबिका जी एक बात बोलनी कि मैं किसी की चर्चा नहीं करों रहा और अउन की मिल्वे नहीं करें जिल का अपना अश्कीच नहीं दोल्या में एक आप से पुछना चाहता हूं रूबिका जीर हम आप एक बात बता दिए यह बता दिए हमको कि ले बाता है जोनार जित्ता चारचरे बार संसक भेश्य बार आप आप इस लोग किद भाठे हैं कही पर देखिए सवात पांदे को आप कनया को भी विजय की भी पी का ढें जो नहीं बाबु कि शर्ण ले लिये वह नहीं आप केदार पांडे की सीख ले लिए आप वो सीख KRIST वो आप चुनााउ लड़ते थे अप बागल बाः को स्टि आप अ भर्धाथुर लड़ती कॉंग्रेश को दे लिए आप अाप स्हाबू धी जी की पत्री को अपने अब तो साबू धी जी की को आप लगाता ठॉन कर रहा पर्सों के अधर करा आदा कारण जम लेगा कि मैं कैन्प करूंगा को कि अधर्य करें कि आप कर दिए कि अधरी ज्यार ऐसे सब्सक्राइब कौन आपका दुश्मन को जल रहा है आपसे मेरा दुश्मन मैं फुद हूँ कोई और नहीं हमको पहर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बातों मैं कर रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी नॉमनेशन में हरीकेप्टर लेके मेरे हां गये जबकि आज तक कोई भी आजमी नहीं गिया करें खिलाप नॉमनेशन में आना आज तो आपना खौफ है और जो सीट कांग्रेस के जो सीट जो सीट कभी छोड़ी नहीं जो सीट मेरे पुर्णिया का सीट हो कि जाज़भात नहीं होता है मेरे सामने में कोंडू मुसलमान न जाज़भात सब मेरा परिवार होता है हम आज तर मध्यपूरा में हम एक पुन अतिलाग से चुनओ जीते हुआ जब पाप पाप यादव जी आप जंतर मंतर गए थे आप वहाँ पहलवानों के साथ बैटेए थे और आपने योगी अदितनात का मजाक उड़ाया था कि वो कैसे सदन में भैं-भैं करके रो रहे थे और अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलोट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वो रो रहे थे वो रो रहे थे कि लाठी कैसे खा है हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे अठारा दिनों से आप टॉर्चर कर रहे हैं हम लाठी खाने आरी हम करोना के डर से तो नहीं नरो रहे थे हम टिकट के लिए तो नहीं नरोर है थे हम घटबंधन के लिए तो नहीं नरो रहे थे आप आप आपने पञ्प्व याद सभी सबकाने अपनाःद उता है अपने जो मश्य हम लोग शृचा कर रहे हैं आप शायद अगर यह ना करते तो आज वो आशू आपको भी पब्लिक के सामने ना निकालने पड़ते हैं रूबिका जी हम अपने मां और अपने घर में लोएं हम सदन में नहीं रोएं हम पुलिस के डर से नहीं रोएं हम रोएं उस मात को लेकर करके कि जब हमने एक शीज जिस पर हम आजीवन से ला किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफुरत आप हेलीकप्टर लेके आगए हमने आपकी सब्दिन मदद की हम आपको पिपक्ट से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पगड़ के टिकट नहीं मांगे हम अधे पुना शुपर ले सकते थ आप खार आपके और दुबारा आप से मुलाकात होगी और इस बार ग्राउंड में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कितनी बीड़े कठा हो रही है क्या आपकर रहे हैं वो सब जानूंगी फिलाल आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो प्पू यादव को आप सुन रहा है इस वक्त शक्ति सिंग साहब भी हमारे साथ बने हुए हैं शक्ति जी क्या कहेंगे नवल किशोड जी बहुत-बहुत स्वागत आपका माफी चाहती हूं क्या कहेंगे पपू यादव जी कह रहे हैं आप लोग इतना खौफजदा हैं आप इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ाते हैं तेके रुबिका जी टिकट उनको किस ने नहीं दिया क्यों नहीं दिया और वो कहां थे वो जाने हमने तो जो टिकट का बटिरन किया अपने दल के जो संसधिये बोड के मेंबर हैं वो सारे नहीं मिलने का कोई जबाब क्यों डाएगा हमसे कोई क्यों मांगे-गा-वा अज आज जिस तरह से वह बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलब नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लक्त सुनी चाहिए कि चुनाओ लड़िए इसके आप इंडिपेंडेंट भी देस्ट लोग चुनाओ लड़ते हैं आप लड़ रहे हैं कोई नहीं बात को साहब जो है वो नामांकन दाखल करने के लिए गये है यह क्या बताता है आपकी अनुसार या पपू जी के अनुसार यह बताता है कि पपू जी से डड़ गए है और इसलिए वहां पे गए है इसका इसका बिल्कुल गलत मतलब वो बता रहे हैं कि यस्वी जी को लगा कि वहां जाना चाहिए तो गए हैं और उसमें क्यों क्यों क पाकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजी की रीजन को पप्पू यादव कह रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं ने जब पपू यादव को यह भी कहना चाहिए कि उनके हलिकॉप्टर से आने से मुझको डर ल लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राएं ना जाने क्या-क्या मुद्ध जो हैं वह आप उठाए हैं और खुद अजया लोग जी तेजस्वी बाबु कह रहे हैं कि नवरात्री से पहले कीचा गया फोटो है बखाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटेकिंग मोड में है कि एक तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वो अलग बात है कि कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट है कब हैलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉर्ट निकाल सकते हैं मुद्दा मुद्दा वह नहीं है हों अगर नवरात के पहले भी फोट विज़ाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिन ये यह वे पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते हैं कि हम बच्पन से बुतुरू थे तब सम्छठी माया जय शटी माया करते हैं तो जय 6 माया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं कि नौरात्र क्या मतलब होता है हिंदु के दिलों में कि इसी को बताना है लेकिन हम उजे मुझे मुझे उस पर कोय आपती न तो सवाल बस इतना है कि आपने ये काम तब जान बूझ के किया ताकि भावनाय आहाथ हो कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगह ने काम किया साथ अंजाने में गलती होई तो कोई बात दी जानते बूस्ते गलत मुद्दों पर कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भड़का सके आज आज जो सही सवाल क्या है उसका सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल पूछ रहें कि आपने पिछले सवाल में क्या किया नोक्री पर क्या क्या रोजग नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर और हमारा जो सिग्नल इसमें थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी जूम आउट हो रहा है मैं वो दुरुस करवाती हूं फिर आपके पास आती हो ए कर दो शुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर अवा अनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैने फैस्टु लॉंच हुआ है उसमें जातिकत जन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राई पर अटक गए नहीं मुद्दा तो यह भी है मुद्दा क्यों नहीं है यह मतलब आप उपर हवाई हालीकप्टर में यह हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चर अरिवार ब्रस्टा चार में लिफ्ट है यह जनता को जानकारी आगई है यह जानकारी आगई है कि इनके जिने का स्टाइल क्या है क्या इनको गरीबों से लेने देना यह वोई लोग है यह लोग है यह लोग देने के पीछ आपने जमीने लिखाते है उसी का के स्पेंड़ दिल्ली में इनके 21 वारम हाउस हैं आप समझ लिए 21 वारम हाउस सोच सकते हैं कहां से पैसा है कोई बिजनिस है कोई वेपार है क्या सिर्फ जन्ता की गाड़ी कमाई को लूटा है और ये वर्ल्ड ऐसे नहीं कि उसकर हो मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होगी है लालु प्रियादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं ये तो समझना होगा उसकी गिनती वाच्पईजी गिना रहे हैं आपकी लाइफस्टाइल की बखान कर रही है ओके उसका जवाब उसका जवाब मनुश काका देंगे लेकिन उससे उससे पहले वाच्पईजी आपने जो बात कही है उसका जवाब नमल किशोर जी आप गरीब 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 बार बार ये कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया है सच्चाई क्या है वो बाच्पईजी से पूछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिया अध्यक्ष है आज की डेट में वो जब वो क्या-क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना चाहिए बताईए बताईए बाच्पईजी परिवार वाद आप पर नहीं फिट बैठता क्या बरिवार के बिसाओं बताना चाहिए परिवार्भात का परिवासा क्या है जो उन्हें सूट करता वही है तो जिस तरह से बात ही है जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला हार्ट में वो तमाम तरह के बिन्दू को लाते हैं इसा कोई मतलब नहीं है परिवार्भात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और शीपी ठाकुर को बेटे विभेक ठाकुर कौन है एक पोटो दिखा रहा हूं यह तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवारवाद आस्से पचास साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा इसके बाद उसके बेटे होंगा अर आज भी ठबको पता है कि राजीव गांधी के बाद कौन होगा व गार बेर बहां परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है तो हम क्यों नहीं करें भाई तरह सही बाद भी है लालुयादव पर एक किताब निकली थी बहुत फेमस किताब है फ्रॉम फुलवरिया टू राइसीना हिल्स अपने भी नाम सुना होगा फुलवरिया टू राइसीना हिल्स लालुयादव की जीवन पर किताब था आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए फ्रॉम चपरासी को आज कहरें यह हैं यह लिकॉप्टर वाला विशे फालतू विशे यह लोग उठा रहे हैं मुद्दा यह ना चाहिए हम दे का उठाया वीडियो तेजस्पी ने पोस्ट किया है मिर्ची लगा रहे थे वह नवरातरा के दूसरे दिन में मचली खाके वह मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को कि मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आईक्यू टेस्स कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नहीं है आप 30 सेकंड से अब बढ़ते लिखते नहीं है जान बूझ के भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरातर का दूसरा दिन चल रहा है यह कल नवरातर था चुरुवात हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से यह भी पूस रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिस जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रवी संकर परसाद जी और वैसे तमाम तरह के ल उसके बावजूद भी प्रधान मंती नहीं बनी और मनमोहन सिंख को बनाए आप आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्स अप इन्वर्सिटी के ज्यान के आधार पे और यह बात इसलिए भी कहना जरूरी है भारतिये जनतां पार्ति में तो नेता तो छोड़ दीजिए फड़वक्ता भी इंपोर्टेड होते हैं को चाहिए आप गिल और उनके भी अगर परिवार को देखा जाए तो आपको पता चल जाए कि राज्मितिक परिवार ही है मैं बो कर सकते हैं मनुष्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है लोग यह कह रहे हैं कि एक पार्टी है जो कह रही है कि हम लोग पांच ट्रिलियन की एकॉनमी इसे बनाने वाले हैं एक पार्टी है जो कह रही हम जातिकत जन्गनना करवाएंगे एक कह रहे हैं लुकिंग है और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आपकी टिप पड़ी इस पर और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं हम लोग जातिकत जन्गनना की बात कर रहे हैं आपसे बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ हूँ बहुत साधारन सब्दों में उन मूढों से उन बेवकूफों से उ जन गड़ना इस देश में 1872 से हो रही और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससक्ती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है उसकी गड़ना जाने बगर कहां से उपलब्ध कराया जाएगा मैं आपसे पूछूं कि इस देश के केंद्री सचिवालाय में कितने क बिंद्ध हैं कितने हरीजन हैं कितने आधिवाशी हैं आप से सवाल करूं बिना उनकी संख्या असल में यह लोग वो बात कहते हैं और राश्टी अध्यक्ष यादव जीने जो जातिगत जनगरना की बात करी है वो संभिधान के अनुसूची साथ में उसके संभिधान के अ इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोशन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो तीनी फी सदी थे और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्थी क्राजनेटी कूट से जो भागीदारी है वो 90 फी सदी है इससे पहले अपने साइड का तूट बता रहे हैं का यासी रपॉर्ट साइज सब के साइड का बता है किसी सरकार्ती बताईए मुझे क्यों नहीं लाए गया अरे सुनिये तो 111 में क्यों जा रही है आप मैं 1999 में ले चल रहा हूँ आपको इस देश में 1999 में जब बीजेपी से जब पहल जातिगत जन गणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी आप कहां आप कहां अब सुन तो लीजे ना सवाल तो सुनिये न मेरा मैं कह रही हूँ जातिगत जन गणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जगा मिल गई कि पहले की कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है कुछ नहीं हुआ मिलनी चहिए ना 35 साल से आरक्षर चल गा है क्या सब को ओवी से आरक्षर क्या सब को लौकरी मिल गई अंनीज और सुनिये 1999 में जब बाजपयA जी दुबारा प्रधान मंत्री बने आपको प्रभाफर ज्याका जनसत्ता में लिखा है , उन्होंने बहुत बारीकी से लिखा है कि जैशे प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाजपयाई बने यह ऐसे जहाल में पूचह जातिकत जन गणना हो जाने के बाद यह बताई यह क्या अंतर आया इस बिल्कुल अंतर आया जातिकत जो सर्वे हुआ उसे पता तो चला कि तीन प्रफिस्थ जलने से क्या हुआ है इलेक्रिसिटी कि सब्सक्राइड भी हां बच्चों को पढ़ाई और लिकाई का पुरा पु यह बताएगे ना मनुझ का का कैसे बदलाव आया जातीकत्ट जनकर्णना बिहार किया हो ना लूलू बन गया बिहार बोमेगन बन गया यह सवाल जाने से फर्क क्या पड़ा जितना सरल सवाल आप मुझे पूचे थे इस लिए ताकि आपको यह चाल आप यह चला आपको यह चाहते हैं कि सामचे रहें है यहां पर नवल किशोड जी बीज सेकंड में बीस बीस सेकंड में वेंटी सेकंड साज देखे रूबिका जी आप इतना पड़िसान में जबाब सुन लेजे कि SCST का जानकारी स्वसंतर प्राप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजर्वेशन मिला आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपरजेंटेशन हुआ है रिजर्वेशन का मतलब सबको नौकनी देना नहीं हुआ रिजर्वेशन का मतलब हुआ कि जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुखिधारा मिलाना है हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार्जून को आएगा लेकिन इस बीच जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटा-फट रफतार से पीम मोदी ने दबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम करने शाना साधा का दीम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसबा प्रत्याशियों की दस्वी लिस जारी कर दी है एसेस अलूवालिया को आसन सोल से शत्रूगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमांची अमिच्छा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमू कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला कहा भारत गरीबों को बाट रहा है मुफ्त राशन पाकिस्तान कटोरा लेकर दुनिया से भीक मांग रहा है समाजवादी पार्टी ने जारी किया अपना घुछना पत्र दोजार पत्र तक जातिकत जनगणना कराने के साथ किसानों का पूरा कर्ज माफ करने का वादा बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रूस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रूस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंचरी राजखुमार आनंद का स्तीफा समाज कल्याज मंचरी पतसे दिया स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंत दादा पार्टल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पार्टल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राज़सान के उपु मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना का कोरोना की तरफ कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईत का चांद तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांद दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर हर एक बयार हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरेगी तो सवाल यह है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा चाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरसल हुआ ये कि तेजस्वीर ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वीर ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था लेकिन सियासत में ऐसे मुद्दे जंगल की आग की तरह फैलते हैं वो भी तब जब चुनाब चल रहा हूँ दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्युमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जन गणन करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी खबर किया थी बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस्ट जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्य खेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने ऐसे अलूवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर क्या आई मध्यप्रदेश से जहां पूर मुख्यमंत्री दिक्विजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बे अपने ट्वीट में क्या कहा दिग्विजय के बयान को ये आप माल लीजिए दिग्विजय का बयान ये दिखाता है कंगना रनौ कह रही है कि कॉंग्रेस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहिर नहीं किया है यानी चुनावों में कच्चा तीवू का पपू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गूंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती है गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाए कि मैनिफेस्टो जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगनना का बार-बार उसमें अंडर लाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल मैं आप से पूछू उससे पहले सारे खास मेवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं ब बीजेपी के राश्री प्रवक्ता जया लोग और इस वक्त आपको लजेपी के एके वाजपई साहब भी राश्री प्रवक्ता है नजर आ रहे हैं पपू यादब साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है पपू जे हमसे बातचीत करने के लिए ल आज के तारिक में नरेंदर मोदी जी चर्चा के विश्य नहीं रहा है कंगना चर्चा के विश्य नहीं रही है आप लोग जब कि हम तो एक बहुत सधारण आर्मी हैं निर्दलिय उमिदबार हैं जनता के उमिदबार हैं जनता के दिल में हैं हमने दो दो लोगसरा सीथ को जा दिया देपुर्ण के एलिदु यहां का दिकलेरेशन नहीं हुआ था हमने कहा लालु जादम जी से घारजन हम अधेपुरा सुपोल नहीं चाहिए थेखंडक तो पांद गौनल्यू मांग आथा करें भी ओंग्रेश से थे सवाख करें कॉनग्रेश ने नमुझसे कहा तु किस परस्थिति में नहीं मिली जब कॉंग्रेस मुझसे कहा कि किस परस्थिति में नहीं मिली आप हमको एक बात बताएए ना कि पप्पु यादब जब रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक खेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था तो हमने खुद देखा है ना नेरी बात तो सुनिये ना आप सुनिये ना पपुजी मैं आपसे बस एक एक इलतजा इस अपने अपनी जिन्दगी की सारी पूंजी लगाकर महनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉ कॉंग्रेस की तरफ से पप्पू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल ना पप्पू जी देखिए आप मेरे सुखिंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेकुरा जाती पाती के अधार पद पप्पू यादर को अच्छा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस अधार पर उसको फिर से मेले बना दिया मैं बहुत गहरे सब्वे में गया यह कैसा देश है भा करोना में एक MLA MP मंत्री संकुरी देश के PMCM नहीं निकले और जो नौ मेना शर्कों पर रहा कभी एम्बूलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में सेबक को जो बेटा होता नेता को कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढाई लिला स्कूल हम तब थे आनलमार विस्कू के टोपर थे हमने बच्पना देखा हमारी महाँ देखे मेरी बात एक मिनट समझ लिए मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं वहीं कहरा आप ने पार्टी का विला ही कर दिया तक नहीं मिली मेरी बात तो शमझ्ये ना कर τους तो निए इस तो यह किसे चप्ड सच्ञाई के रास्ते को कोई एक्सेप्ट ही करता लोगों को इस बात का नेताओं को डर्र रहता है कि पप्पु या जब पाता नहीं कल के दिन मेरे बारे में कि निया कल कि लिवी गलत के बारे में क्या बोल देंगे को हमारे फिराफ में कुछ हो जाए M tulip हमारी सचाही हमारादुक्षमन हो और मेरी मड़े हमने कहीं गल्तियां हो तो मैं शिकार भी करूंगा एक पॉलिटिकल संस्था, एक ऊसक्षै गुमा फिरा करने के आधी नहीं है, इतना तो मैं जानती हूं, आप मुझे यह बताईए ना, आपको दोका मिला है के नहीं मिला है, और अगर दोका मिला है, तो किस से मिला है, किसे दोका दिया रूबिका जी, आप एक लार्ड़ प्रियंका जी का फॉन, और उसके बाद यद आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं च्रमा मंगता हूं, आप लालते से ही हमको पुर्मिया देजें, लेकिन मेरी बात सारी चीज होती रही, सब से होती रही, लेकिन मुझे आसर्जवारू भीका जी, मुझे यह कहां से, यह बात सही है कि कॉंग्रेस गटबंधन धर्म को चाहता था, क्योंकि कलकटा में भंगाल में यही हो गया, पंजा में यही हो गया, CPI ने क्या किया राहुल गांदीजी के खिराब दी राजा की पत्ति चुनौलर गई, तो उनके लिए सामने में यह नहीं ताकि हम भी क है कि फोर्गो करिए, छोड़ दीजिए, यह एक सीद के चलते है, जबकि 20 सालों से कोई अजादी के बाद से आर्जे जी वहां चुनौल नहीं लड़ा, कभी जंता जल नहीं लड़ा, हम वहां से तीन बार सांसद रहे, मेरी माँ वहां से चुनौल लड़ी, चौते बार हम बीजेपी से मिले हुए है, आप कहते हैं, जो मेरे साथ नहीं, वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है, आप बता लीजे, एंडिये के खिलाफ त्रिकोनिय संगर्श है, पप्पु यादब सामने रहेंगे, तो वोट तो बढ़ जाएगा ना? रुबिका जी एक बात बोने, मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूँ गारा, और आप बीजेपी के लिए चर्चा हमसे ना करें, जिरका अपना अश्कीच नहीं धुम्या में है, मैं एक बात आप एक बात बता दिजे, कि बहुत किलियर बताए हमको, कि रुबिका जीपी की ब अब आधमी पाटी है की कॉंग्रेस है, चिपीम चीपी आई है केर्ला में की कॉंगरेस है, फ्यादी ही हम तो यह कहेंगे, जिस परिके से बिहार में लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुना जीतता है, जहां हम 4-4 बार संसर रहे, छे बारे हैं, आप पोने सा प्पूजी यह काउंटर तो आप पाटली पुत्रा में आप सुने यह मेरी बात तो सुने रुबिकाजी प्पूजी आप रुबिकाजी आप हम को एक बात बरताईए ना रुबिकाजी जो लोग डिकट बाते हैं कहीं पर देखिए साश्वग फांडे को आप कनया को भी आप केदार पांडे के सिट ले लिए आप वो सिट आप चुनो लड़ते थे आप अब हागलपूर लड़ते थे वह जवर्धस्ति कॉंग्रेश को दे दिया आप पर्गुनार भायवला सिट दे दिया आप साबुदी जी की पत्री को आप लगाता है पॉं कर रहे हैं परकों स देगा को खुदार हो घर जादार आपनी देगा आपने मध्यपुडा में तिकत खत्म कर दी आपका दुश्मन कौन आपका दुश्मन कौन जल रहा है अपसे मेरा दुश्मन मैं फुद हूं कोई और नहीं हमको पायर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करना चाहिए हमको जू ताली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बाप तो मैं कह रहा हूं अब आप खुछे ना कि तेजस्वी आदब दी नॉमनेशन में हरीकेप्टर लेकर मेरे रहा गये जबकि आज तक कोई भी आजम नॉमनेशन में नहीं गया कही पपू यह आज तक के खिलाप नॉमनेशन में आना आप खौफ है और जो सीट आज तक कॉंग्रेस के जो सीट कभ सब नेरा परिवार होता है हम आज तर मध्यपूरा में हमगे पुनति लाग से चुनो जीते जब नरेंदर मोदी जी की लार थी 2014 में तब हम वहाई फस्में चुनो जीते हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पुरियां के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे ते बड़ी बात यह हो गया कि हम कॉंग्रेस में क्यों भी लेकर गये यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अचा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपु यादव जी आप जंतरमंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैटे थे और आपने यो क्या कहें अचा एक बात मैं बोलु रूभिकाजी वह रो रहे थे वह रो रहे थे कि लाठी कैसे खाय हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ति निकालना चाहे अठारा दिनों से आप टौर्चर कर रहे हैं हम लाठी खाने आरी हम करोना के डर से तो नहीं नरो थे हम तिकट के लिए तो नहीं नरो रहे थे हम गटबंधन के लिए तो नहीं नरो रहे थे आप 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 आपने आपने पपु यादव को आपको अपना अपना दर्द होता है आपने वह रोने का मजाग उड़ाया रूभिकाजी को लोग चर्चा कर रहे हैं कि आप सदन में नहीं रोएं, हम पूलिस के डर से नहीं रोएं, हम एडीसी बिया के डर से नहीं रोएं, हम रोएं उस बात को लेकर के, कि जब हमने एक चीज जिस पर हम आजीवन से रा किया, और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई, क्यों इतनी नफरत आप हेलीकप्टर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको पिपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पगर के टिकट नहीं मांगे हम मधे पुना शुपर ले सकते थे यह हिम्म में मुलाकात होगी मैं आप से मुलाकात करने के लिए आउगी और कितनी बीड़ कर्था हो रही है क्या आप कर रहे हैं मों सब जानूंगी फिलाल आप का बहुत-बहुत बहुत शुक्रिया तो पपो यादव कहते हुए कि मैं कि पड़ा थूकर पैर पर पढड़कर आपको पसंद नहीं आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद में मसले को आगे बढ़ादे के रुबिका जी टिकक ट्याचन अनको किस नहीं दिया और वह कहां थे वह जाने हमने तो जो किए अपने अपने चाहिए वहां पर दिया हमें रणे पास तो उनके टिक.ट. नहीं मिलने का कोई. जबाब क्यों रहेगा हमसे कोई क्यों मांगेगा हाँ आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलब नहीं है अगर आप चुनाव मैदान में है तो आपकी एक लग सुनी जाए कि चुनाव लड़िये इसके आप इंडिपेंडेंट प्पू जी के अनुसार यह बताता है कि अए और इसका विल्कुल गलत मतलब बता रहे हैं कि यस्वी जी को लगा कि वहाँ जाना चाहिए तो गए हैं और उसमें क्यों क्यों किसी को परिशानी होगी नवल जी क्यों के नेता है जो आपका पसंदीदा उमीद्वार होगा ज लेकिन उसके पीचे की रीजन को पप्पु यादव कहा रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं इसलिए पप्पु यादव को ये भी कहना चाहिए कि उनके हेलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिस्चीत हो गई या वो के साथ बने हुए हैं आप यह कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गए लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए न जाने क्या-क्या मुद्ध जो है है वह आप उठाए हैं और खुद अजया लोग जी तेजस्वी बाबु कह रहे हैं कि नवरात्र से पहले कीचा गया फोटो है बकाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में है दिए एक तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वो अलग बात है कि कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट का वहलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉर्ड निकाल सकते हैं मुद्दा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो घिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर यह एलबम पोस्ट करना क्या मतलब है। को बताना है लगिन हुझे पोई आपती नहीं है आपने दीजिए यह सब ठीक है अपना अपना सनातन को मानने का तरीका इसको नहीं मानना है तो सवाल बस इतना है कि आप ने ये कां तक इसका मतलब जान बूज के किया, ताकि भावनाय आहाथ हो, कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी, तब तो और जगर ने काम किया साथ, अंजाने में गलती होई तो कोई बात नी, जानते बूजते गलती करना, इसको क्या कहेंगे? नवर जी, ठीकिये, रुबिगा जी, भाजपा के पास मुद्वों पे कोई बात नहीं है, इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भड़का सके, आज जो सही सवाल क्या है, जो सही समय क्या है, वो सवाल पूछने का है, लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आपने जुजगार पे क्या किया, आर्थ्विवस्था पे क्या क्या क्या, नारी सुरक्षा पे क्या क्या, यह तमाम सवाल जो है, वो भारतिये चुनाव में महत्तपू सवाल बन गए हैं, और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है, इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर किन वाचपई जी भी हमारे साथ जुड़े हुए, वाचपई जी यह कोई मुद्दा है, क्योंकि चुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है, बनाई जा सकती है, जनता के मन में बिठाई जा सकती है, यह तस्वीर पोस्ट करना, या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए मनोज काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉंच हुआ है उसमें जातिकत जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच ट्रिलिन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइपर अटक गए और तेवहार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो तिखाता ही है ना आपका असली चरित्र क्या है और जनता के सामने आप क्या पोज करते हो यह दोने चीजों का मतवेत तो जनता को पता चलेगा ना पूरा परिवार ब्रस्टाचार में लिफ्ट है यह जनता को जानकारी आ गई है यह भी जानकारी आ रही है कि इनके जिने का स्टाइल क्या है क्या इनको गरीबों से लेने देना यह वही लोग है जो रॉकरी देने के तो आप पीछ दिखा पीजिनें लिख्वाइस लिखा एक वे लिखाते है उसी का केस पेंडिग है ना? दिली में इनके 21 वारम हुसे है आप समझेज़गे कि इकष्वारम हुसे कोई बिजनिस है? कोई बेपार है क्या? सिर्फ जन्ता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ड ऐसे नहीं यूज कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी हुई है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना हो पामाउस की गिंती के उसका जवाब मनुश का करेंगे लेकिन उससे पहले उससे पहले वाजपेई जी आप गरीब गरीब बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया है सच्चाई क्या है वो बाजपेई जी से पुछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिय अध्यक्ष है आज की डेट में वो जब वो क्या-क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना चाहिए यह अच दो करें है कि बताई बताई एक बात वार्पर नहीं फिट बैटता तो क्या परिवार के पैसे डाथ है आंट पोृष ऑपरिवारवारवाद का परिवासा क्या है जो उन्हें सूट करता वही है तो जिस तरह दी को पता चल गया है कि सथ्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला हार्ट में वो तमाम तरह के इंग तरह के बिंद्रों के लाते हैं इसा कोई मतलब नहीं है आज के डेट में चुनाव आजे आलो की जवाब दीजे परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कहा रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैठी हुई है और सीपी ठागुर को सीपी ठागुर के पोटो दिखा रहा हूं यह तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवारवाद आज से 50 साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी सबको पता है कि राजीव गांधी के बाद कौन होगा आज से 50 में आए थे उनको पता है कि मेरे बाद मेरा बेक्टा और अभी भी पता है कि ते जस्ती का बेटा पिर आगे जाके समझा लेगा यह परिवारवाद एक मिनिट नबल भाई मैं बीच में बोलता हूं और आप गलत बोल रहा ना यह सब परिवारवादी इंस्पायर हैं गांधी परिवार वार सकता है तो हम प्योंकि निकले बहुत फेमस किताब यह नहीं है प्रूं फुल खुलवरिया टू राय सिरा हिरस आपने भी नाम सुना होगा फुल बड़ियादू रायिसीरा से लारी किताब अज किताब एक दूसरी निकलने चाहिए फ्रम वीडियो टेजस्पी ने पोस्ट किया है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरातरा के दूसरे दिन मच्छी खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आई-क्यू टेस्स कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नही क्या भाबना आहत हुई है इसे और आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरातर का दूसरा दिन चल रहा है और शुरौवात हो चुकी थी तो क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं व्रत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से ये भी पूस रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नेहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका ये बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रभी संगर प्रसाद जी और वैसे तमाम तरह के लोग चिराग पासवान जैसे लोग जो फिल्ड में हैं उनके विसे में उनको बता देना चाहिए नमबर टू नमबर त्री जिस गांधी परिवार की बात कर रहे हैं 89 के बाद सुनिया गांधी को मौका मिला प्रधानमंती बन सकते थी उसके बावजूद भी प्रधानमंती नहीं बनी और मोहन सिंक को बनाए आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्सप इन्वर्सिटी के ज्यान के अधार पे और यह बात इसलिए भी कहना जरूरी है कि भारतियरे जनतां पार्ति में तो नेता तो छोड़ दीजिए फड़ा भकता भी इंपोर्टेड होते हैं अगर परिवार को देखा जाए तो आपको पता चल जाए कि राजमितिक परिवार ही है मैं बोलना नहीं चाहता हूं लेकिन यह बात सौ परतिसद सही है मैं आगे इस डिबेट को ले जा रही है अपनी बारी का मैं चाहती हूं आप वह भी अपनी बात रखें और उसके बाद यह डिबेट पे आप एक दूसरे पर बार पलट वार कर सकते हैं मनुश्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है लोग यह कह रहे हैं कि एक पार्टी है जो कहा रही है कि हम लोग पांच ट्रिलियन की इकॉनमी इसे बनाने वाले है एक पार्टी है जो कहा रही है हम जातिकत जन्गणना करवाएंगे एक कह रहें भर के लोगों को ईद के पड़ो कि झेर सारी मुबारक बाद माँ अपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कल्पना कर रहे हैं हम लोग जातिगत जनगरना की बात कर रहे हैं आपसे बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ हूँ, बहुत साधारन सब्दों में उन मूढों से, उन बेवकूफों से, उन सम्विधान के बिधान से, बिहीन लोगों से ये पूछिए कि जातिगत जनगरना की बात इस देश में कप करी गई है, जातिगत जनगरना इस ये बगार कहां से उपलब्ध करा जाएगा मैं आपसे पूछ हूं कि इस देश के केंद्री सचिवाला में कितने कुछ बाहा है कितने पटेल हैं कितने बिंध हैं कितने राजबर हैं किتने मुसल्म आ हैं मैं आप से सवाल करूं ओना उनकी संक्यार्ड असल में ये लोग वह ब वह संबेधान के अनुसूची साथ में उसके संबेधान के अनुसूची साथ एक उन लिखी था और बिना जातिगत जन गरना करे इस डेश का कल्यांड नहीं हो सकता चुकि ये लोग वो इसका विरोध करते हैं जो सामंती और उचबर के लोग हैं जो जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोसन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएगे कि अरे यार ये तो तीनी फी सदी है और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्थी पर ये तो आप अपने साइड का टूथ बता रहे हैं कई आसी रिपोर्ट्स आई सबके साइड का बता रहे हैं किसकी सरकार्थी बताएगे मुझे क्यों नहीं लाए गया अरे सुनिये तो 11 में क्यों जा रहे हैं मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपके इस देश में 1999 में जब जब बीजेपी से जब पहले आतल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यान वर्धन करिए सबका आपने साथ और मैं सिर्फ नवलकाई साथी नहीं हूं आपका सबका पूरे देश के 40 करोड़ क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब कहां अब सुन तो लीजे ना सवाल तो सुनिये ना मेरा मैं कह रही हूं जातिगत जनगणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जगा मिल गई पहले की कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है ऐसा कुछ नहीं हुआ 30 साल से आरक्षर चल गा है क्या सब को लोकरी मिल गई अरे सुनिये 1999 में जब बाजपरीजी दुबारा प्रधान मंतरी बने आपको प्रभात जहा का जनसता में लेख है उन्होंने बहुत बारीकि से लिखा है कि जैसे प्रधान बंतरी अटल बिहारी बाजपरीजी में बताईए मुझे क्या अंतर आया बिहार में बिल्कुल अंतर आया जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन पर चलने से क्या हुआ इलेक्रिसिटी कि सब्सक्राइब बच्चों को पढ़ाई का मुझे बना चलाने के अ किसे बतलाव आया जातिगत जनक र कर सब्सक्राइब बिहार किया हुना लूलु बन गया इस वालन है यह लटन बुसक्राइब हर बं गया जातिगत जनकर ना हो जाने से फर्क क्या परा सब्सक्राइब करवाए था आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने लोग आपने ही सचाई बता दी कि विल्बिलाने के लिए बनाया था इसलिए ताकि आपको यह चाहते थे कि सामने वागा था जाए ताकि बढ़िया बन गई बच्चियों की पढ़ाई लिखाई में सारे के सारे सबसादन जो जुड़ने चाहिए थे वह जुड़ रहे बता पार आप अन्य नरेंद्र मोदी बीजेपी भारती जनतापार्टी आनिसे नहीं मेरे सवाल का जवाब नही किशोर जी भी दे दे 20 सेकंड में 20 सेकंड में सबको दे रही हूं नावा किशोर जी 20 सेकंड सारे क्या बतला है देखिए रूबिका जी आप इतना पढ़िसान नियुजवाब सुन लीजे कि स्टी का जानकारी सवसंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेश पराप्षिन का मतलब क्या हुआ सारबक की कमी माफी चाती वाजया लोग जी आपसे और वाजपय जी आपसे आप देखते रहिए यूजवाब आज इद का चांड देखने वारा है आप जानते हैं कि कल इद बनाई जाएगे नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी प पत्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफ्तार से पीम मोदी ने दबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का दियम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसवा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चिम बंगाल के दौलतपुर में ग्रेमंची अमिल्शा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमु कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंतरी राजकुमार आनत का स्तीफा समाज कल्यान मंतरी पत से दिया स्तीफा महराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक ओर जटका, पूर सीएम, वसंत, दादा पारेल के बेते और कॉंग्रिस नेता विशाल पारेल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांधी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राज़सान के उपु मुख्य मंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना कहा कोरोना की तरह कॉंग्रिस ने देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चान तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चान दिखेगा चार जून को और तब तक हर एक तस्वीर, हर एक बयार, हर एक आक्शन और हर एक अर्जी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल यह है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरहसल हुआ यह कि तेजस्वी ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन यह तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए, नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए, हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्री से एक दिन पहले की है, मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था, लेकिन सियासत में ऐसे मुद्धे जंगल की आग की तरह फैलते हैं, व उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे, यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया, जाती साथ लेकर आया, तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी, बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस्ट जारी हो गई है, जिसमें बलिया से पूर मुख्यमंत्री, चंदर शेखर के बेटे, पूर प्रदान मंत्री माप कीजेगा, चंदर शेखर के बेटे नीरज शेखर को टिकेट मिल गया है, जबकि चंडिगर से अभिनेत्री किरन खेर का टिकेट कट गया है, आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद, बीजेपी ने SS अलुवालि को अब वहां से उम्मीदवार बना दिया है, चौती खबर के आई, मध्य प्रदेश से, जहाँ पूर मुख्यमंत्री दिगविजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया, और कहा कि वहां रहता कौन है, जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाय जा र मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत ने पलटवार कर दिया, कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा, दिगविजय के बयान को ये आप माल लीजिए, दिगविजय का बयान ये दिखाता है, कंगना रनौत कह रही है, कि कॉंग्रिस ने नहरू वाली मानसिक्ता स अपने आपको बाहिर नहीं किया है, यानि चुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है, तो आज इनी मुद्दों के इर्दगेर्द, गूंज में करेंगे सवाल, जानेंगे हर पार्टी का जवाब, लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ ग गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे, वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे, कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं, उसका जाती जनगननाम का बार-बार उसमें अंडरलाइन जो, जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं, क्या बताता है, आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, आरजेडी के नवल के शोर आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे, बीजेपी के राश्री प्रवक्ता जाया लोग, और इस वक्त आपको लजेपी के एके वाजपई साहब भी राश्री प्रवक्ता हैं, नजर आ रहे हैं, पपू यादब साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत-बहुत स्वागत हैं, पपू जे हमसे बातचीत करने के लिए, लेकिन सबसे बड़ा सवाल, आज जो देश जानना चारा है वो यही है, कि आज की तारीक में, आप कॉंग्रेस में हैं, पपू साहब के नहीं है अज के तारीक में, नरेंदर मोदी जी चर्चा का विश्य नहीं रही है, आप लोग जब की हम तो एक बहुत सधारन आर्मी हैं, निर्दलिया उमिदबार हैं, जंता के उमिदबार हैं, जंता के दिल में हैं, हमने दो-दो लोगसभाद सीद को ठुतरा दिया, मधेपूरा प्ल्तक मध्यपुरा स्पॉल नाम् नाम का दिकलिवेशन नहीं हुआ था हमने का लालू जादव जी से के घरजंग हम मध्यपुरा सुपॉल नहीं चाहिए हमने को अंडव तो 5 गोह मांगत हैं हमने को एक ही गोह मांगत और कॉंग्रेस की जहां तक सवाल है कॉंग्रेस ने ना मुझे कहा कि आप अलग हैं, ना मुझे कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली, तो आप हमको एक बात बताएं कि पपू यादब ज्याव रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल की संगर्स और 15 साल की पार्टी का विलेग किया. जो एक खेत्रिया पार्टी, मजबूत पार्टी थी, सबसे आप पूछेगा कम से कम संगर्स पे तो दिखता था. ने पपुजी, वह तो हमने खुद देखा है ना? तो मेरी बात तो सुनिये ना आप सुनिये ना अपसे बस एक एक इलतिजा इस बात की है कि आपने अपनी जिन्दगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा क कह सकते हैं कि पालपोसा बड़ा किया जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रेस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रेस की तरफ से पपू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल तो बनेगा ना पपूजी देखिए आप मेर साथ ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाज उचाए अपनेों को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रमदी सीवा और ऑक्सिजन कहां कहां से लाए किस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके नौ मेहने तक बाहर रहे इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाथी के अधार पर पप्पु यादर को अच्छा जिन लोगों ने पटना में एक भार घर से नहीं निकला उस अधार पर उसको फिर से मले बना दिया मैं बहुत गहरे सब्वे में गया यह कैसा देश है भाई जो एक बाद पब्लिक को देखने ने गया पटना में बार में परोना में एक मेले मंत्री संत्री देश के पीम सीम नहीं निकले और जो नौ मैना शर्कों पर रहा कभी एम्बूलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में सेबक को जो सिब बेटा होता नेता तो कभी होता ही नहीं है पुर्णिया में पढ़ाई जिला स्कूल हम तो पर थे आनलमार विस्कूटेटों पर रहे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखे मेरी बात एक मिट समझ लिए मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैंने क्यों छोड़ दिया आपने प को मेंदेना पाठी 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 पपोया दब के सचाही के रास्ते को कोई अक differs करता लोगों को इस बात बात को डर रहता है पक्सा ने पिक की गलत के बारे में किया बोल देंगे कछी हमारेश खराप्ना कुछ षो जाए मतलब हमारी सचाही ही MD है सेवा इमने ही MD हो Chapter 2007nd अपके से आ गोमाफिराकर बात करने के आधि नहीम इतना तो मैं जानती आप मुझे लाहिए आप आपको द्रूका मिलाहे के नहीं जो आ सकते अप कुरियां हमे डिलाव मेरी बहन किता मेरी परिबार कितरा और बहुत समझते लेडिज आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं छमा मंगता हूँ आप लालतें से ही हमको पुर्णिया देजें लेकिन मेरी बात सारी चीज होती रही सबसे होती रही लेकिन मुझे आसर दुआ भी का जी मुझे यह कहां से यह बात सही है कि कॉंग्रेस गटबंधन धर्म को चाहता था क्योंकि कलकटा में बंगाल में यही हो गया पंजाम में पंजा में यही हो गया, CPI ने क्या किया राहु गांदी के खिराफ दी राजा की पत्त्री चुनौलर गई तो उनके लिए सामने में यह नहीं टाकि हम भी कहें कि फोर्गो करिए चोड़ दीजिए यही एक सीद के चलते है जबकि 20 सालों से कोई आजादी के बाद से आर्ज आप चोड़ेंगे नहीं, मर जाएंगे मरते दम तक नहीं चोड़ेंगे, लेकिन आर्जेडी की उम्मीदवार बीमाबात की यह कह रही है कि आप BJP से मिले हुए हैं, आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो BJP के लिए रास्ता बना रहा है, आप बता दीजिए, NDA के खिलाफ आप त्रिकोणिय संगर्ष है, पप्व यादव सामने रहेंगे, तो वोट तो बढ़ जाएगा, ना, रुबिका जी एक बात बोल, मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूँ रहा, और आप जिर्टी के लिए चर्चा हमसे ना करें, जिर्का अपना तो अस्कीच नहीं धुम्या मैं यहाथ आप से पुछना चाहता हूं, रुबिकारीर, हम तो आप एक बात बता दीजे, कि बहुत किलियर बताइए हमको, कि रुबिकार बीजेपी की बीटीम बंगाल में महतादीदी है की कॉंग्रेस है, पंजाब में आम आद्मी पार्टी है की कॉंग्रेस है, पंजाब में लगातार आपने उस सीत को जो नंबर वन में चुनाओ जीता, जहां हम चार-चार बार संसक रहे छे बार है, आप पोने 7 लाग यादव होने के बादी पुट्रा में, यह काउंटर तो आप पार्टी पुत्रा में, यह काउंटर तो आप चुना मेरी बातों जो लोग किकट बाते हैं, कहीं पर देखिए सास्वत पांडे को, आप करनेया को भी भी बीजेपी की बीतिम कर दिए, कौन करनेया याद, वो लोग करनेया को नहीं दिए, जो निखिल बाबु की सीत ले लिए वो नहीं, आप केदार पांडे की सीत ले लिए, आप वो सीत आप चुनो लगते थे आप अब भागलपुर लगते थे वह जवर्दस्ती को दे दिया आप अप अपनार भाय वाला सिर्ड दे दिया आप साबुदी जी की पत्री को आप लगाता आप कर रहे हैं पर्सों से पपुयादव के तारण जम्मी ने कह दिया कि मैं केंप करूँग कर दिया कोई लेगा फुदार आपने मध्यपुडा में तिक खत्म कर दी आपका दुश्मन को अधाईए ना कौन आपका दुश्मन कों जल रहा है अपसे मेरा दुश्मन मैं फुद हूं कोई और नहीं हमको पहर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करना चाहिए हमको जूट बोलना चाहिए हमको भी ठगफुस की राजनिती करना चाहिए हमको भी नफरत की जादपात की हिंदू-मुसल्मान की राजनिती करनी चाहिए पर ऐसा क्यों क्यों आपको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन क्या रहा है ऐसा क्यों ल तो आपना खौफ है और जो सीट कॉंग्रेस कभी छोड़ी नहीं, जो सीट मेरे परिबार का पूर्णिया का सीट हो, जाज़पात नहीं होता है, मेरे सामने में ना कोई हिंदू, मुसल्मान, ना जाज़पात, सब मेरे परिबार होता है, हम आज तर मध्यपूरा में हम वेप पूर्णिया के लिए जब हम एक साथ से घरना दा रहा थे ंरा पूर्णिया आपके विलही का फैसला घलत हो गया कोंग्रेस में? नहीं, मैं मेरे बिलाय का फैसला गलत नहीं हुआ, मैं लालू यादव जी से आशिरबाद लेके गया, सबसे बुड़ी बात ये हो गया, कि हम कॉंगरेस में क्यों बिलाय कर गया, ये पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए, रास नहीं आई. चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है, पपू यादव जी, आप जंतर मंतर गए थे, आप वहाँ पहलवानों के साथ बैटे थे, और आपने योगी अदितनात का मजाक उड़ाया था, कि वो कैसे सदन में भै भै करके रो रहे थे, और अब लोग आपकी रोती हम रो रहे थे, कि हमको अपने घर से आप जबरजस्ति निकालना चाहे, अठारा दिनों से आप जॉचर कर रहे हैं, हम लाखी खाने आरी, हम करोना के डर से तो नहीं न रो रहे थे, हम तिकट के लिए तो नहीं न रो रहे थे, हम गट बंधन के लिए तो नहीं न रो रहे आप आप अपने पपपु याद्ब को कामें के अपना अपना दर्द होता है आपने वह से पप्लिक के सामने ना ही रूबीका जी हम अपने मां नहीं हम सदन में नहीं हम पुलिस के डर से नहीं रोए हम एडी सीबिया के डर से नहीं रोए हम रोए उस बात को लेकर के कि जब हमने एक चीज जिस पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकप्तर लेके आगए हमने आपकी सब्सक्राइब की हम आपको भीपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पगड़ के टिकट नहीं मांगे हम अधे पुना शुपर नहीं सकते थे यह हम्मत इस डेश्प में किसी के पास नहीं है तुप शुप कामना है और दुबाराः आप से मुलाकात होगी और इस बार ग्राउंड में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कितनी भीर कर था हो रही है क्या आप कर रहे हैं वो सब जानूंगी फिलाल आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो पप्पू यादव यहां कहते हुए कि मैं किसी के पैर चुकर पैर पर पढ़कर टिकेट मांगने की बात नहीं कि इसलिए मैं निर्दरे लड़ा हूं अब मैं इस डिबेट की शुरुआत कर रही हूं डिबेट में सारे खास मैमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं पप्पू यादव को आप सुन रहे थे इस वक्त शक्ति सिंग साहब भी हमारे साथ बने हुए है शक्ति जी क्या कहेंगे नवल किशोड जी माफ कीजिए का शक्ति सिंग नहीं हमारे सा नहीं आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद में मसले को आगे बढ़ा दिए रुबिका जी टिकट उनको किस ने नहीं दिया क्यों नहीं दिया और वो कहां थे वो जाने हमने तो जो टिकट का बटिरन किया अपने दल के जो संसधिये बोर्ट के मेंबर ह चाये उसुए बिचार मंद्थन करके और वहां पर टिकट कर दिया उन्हें अधिक ट्रह की बाते बोल रहे है उस बात का कोई मतलब नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लक्त सुनी चाहिए कि चुनाओ लड़िए इसके आप इंडिपेंडेंट भी देश लोग चुनाओ लड़ते हैं आप लड़ रहे हैं कोई नहीं बात को साहब जो हैं वो नामांकन दाखल करने के लिए गये हैं बिल्कुल गलत मतलब बता रहे हैं कि यस्वी जी को लगा कि वहां जाना चाहिए तो गये हैं और उसमें क्यों कियों किसी को परिशानी होगी नवल जी क्यों के नेता है जो आपका पसंदिदा उमीद्वार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीजी के रीजन को पपू यादव कह रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं ने जब पपू यादव को यह भी कहना चाहिए कि उनके हेलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिस्चीत हो कि या वो यह कहना चाहते हैं आप यह कह रहे हैं कि किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गये लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए न जाने क्या-क्या मुद आप क्यों अटेकिंग मोड में हैं कि एक तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती एक ATC कोई की जोती एरपोर्ट है कब हैलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुद्दा व चाहिए करते हैं तो जैश्टी मैया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं कि नवरात्र का क्या मतलब होता है हिंदू के दिलों में कि किसी को बताना है लेकिन मुझे उस पर कोई आपती नहीं है तो कि जब सावन का महीना मतन करे शोर रहूल गांधी के साथ मतन चल सब्सक्राइब करने के लिए तो सवाल बस इतना है कि आपने यह काम तर इसका मतलब जान बूझ के किया ताकि भावनाय आहाथ हो नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगर ने काम किया साथ अंजाने में गलती कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब्सक्राइब था जिसे लोगों को भड़ता सके आज आज जो सही सवाल क्या है उसका सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल पूछ रहें कि आपने पिछले साल में क्या किया नौकणी पर क्या क्या रोजगार पे क्य किया आर्थ व्योस्था पे क्या किया नारी सुरक्षा पे क्या किया यह तमाम सवाल जो है वो भारतिये चुनाव में महत्पू सवाल बन गए है और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की मूदों पे चुनाव रहना चाहते हूं कि आपका और हमारा जो सिग्नल उसमें बैंबिट की थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी जूम आउट हो रहा है मैं वो दुरुस करवाती हूं फिर आपके पास आती हूं एक वाजपई जी भी हमा मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉंच हुआ है उसमें जातिकत जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच ट्रिलियन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइपर अटक गए और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चरित्र क्या है और जनता के सामने आप क्या पोज करते हो यह तोनों चीजों का मतबेद तो जनता को पता चलेगा ना पूरा परिवार ब्रस्टाचार में लिप्ट है यह जानकारी आगई है यह जानकारी आगई है यह जानकारी आगई है कि इनके जिने का स्टाइल क्या है क्या इनको गरीबों से लेने देना यह वोई लोग है यह लोग है यह रोकरी देने के पीछ अपने जमीने लिखाते है उसी का के स्पेंडिग है ना दिली में इनके 21 वार सब्सक्राइब को बिजनिस है को बेपार है क्या सिरफ जनता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ल्ड ऐसे नहीं उस कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होगी है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा होगी है नवल जी गरीब की बात करते है वामाउस की गिनती वाच्पईजी गिना रहे हैं आपकी लाइस्टाइल आपकी लाइस्टाइल की बखान कर रही है ओके उसका जवाब मनुश काका देंगे लेकिन उससे पहले उससे पहले वाच्पईजी आपने जो बात कही है उसका जवाब नवल किशो जी आप गरीब गरीं बार-बार ये कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया पाथ इस पूछे लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्ति अध्यक्ष है आज की डेट में वह जब वह क्या कर रहे थे उनके बता देना चाहिए बताई बताई बाच्पी जी परिवारवाद आप पर नहीं फिट बैठता क्या परिवार के बताना चाहिए में और यह आप आप वही बात पूछ रहे तो ये बात पुछ ना कि परिवार बात का परिवासा क्या है जो उन्हें सुट करता है या पूछ वार भी है तो जिस तरह बात ही है जनता-स पाती को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला आर्ट में वो तमाम तरह के इन तरह के बिंद्रों को लाते हैं इसा कोई मतलब नहीं है परिवार बाद सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठागुर को सीपी ठागुर के पेटे विवेक ठागुर कौन है एक पोटो दिखा रहा हूं ने ने वह उनका फोटो दिख़ा आ यह तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवारवार आज से 50 साल पहले कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी सबको पता है कि राजीव गांधी के बाद कौन होगा लाद ले लिजेगा अभी पता है कि मेरे बाद मेरा बेटा होगा अभी भी पता है कि तेजस्टी का बेटा पिर आगे जाके समालेगा यह परिवारवादी, एक मिनिट, नवल भाई मैं बीच में कहां बोलता हूँ, आप गलत बोल रहे हैं, यह सब परिवारवादी इंस्पायर है गांधी परिवार से, क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है, तो हम क्यों नहीं करें भाई, सही बात भी है, लालु यादव प हिल्स, आपने भी नाम सुना होगा, फुलवरिया तुराइसीरा हिल्स, लालु यादव की जीवन पर किताब था, आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए, फ्रम चपरासी कॉर्टर्स तु सलिबरेटिंग, बर्दे इन अरो प्लेंस, जो से तेजसी करते हैं, फ्रम चपर मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजफाईयों का आईक्यू टेस्ट कर ले, लोग पढ़ता लिखता नहीं ना है, आप पर ही लिखें ती जस्तियादा, आप पढ़ते लिखते नहीं है, जान बूझ के भावना है आहत करने की कोशिश की गई है, यह जानते हुए कि नव पहला तो इन से यह भी पूस रेना चाहिए आपको, कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नेहरू के बाद, कौन लोग परधान मंत्री थे, जिसका यह बात करें, परिवार बात का नमबर एक, विवेक ठागूर और रभी संगर परसाद जी और वैसे तमाम तरह है और मोहन सिंक को बनाए, आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं, वो किवल भर्माने का है, यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना, कि सिर्फ वाट्सप इन्वर्सिटी के ज्यान के आधार पे, और यह बात इसलिए भी कहना जरूरी है, यह भारतिये जनता पाती में तो नेता तो छोड़ दीजे, प्रवक्ता भी इंपोर्टेट होते हैं, और उनके भी अगर परिवार को देखा जाए, तो आपको पता चल जाए कि राजनितिक परिवार ही है, मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, लेकिन यह बात 100% सही है, जोतिना चिंदिया हो, सुन मनुष्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है, लोग यह कह रहे हैं कि एक पार्टी है, जो कह रही है, कि हम लोग 5 ट्रिलियन की एकॉनमी इसे बनाने वाले हैं, एक पार्टी है जो कह रही है, हम जातिकत जनगणना करवाएंगे, एक कह रहे हैं, फॉर् देश और दुनिया भर के लोगों को इद के परो के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरफ से पार्टी की तरफ से देता हूँ, और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं, हम लोग जातिकत जनगणना की बात कर रहे हैं, आप से बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ हूँ, बहुत साधारन सब्दों में, उन मूढों से, उन बेवकूफों से, उन संबिधान के बिधान से, बिहीन लोगों से, ये पूछिए कि जातिकत जनगणना की बात इस देश में कप करी गई है, जातिकत जन आने बगार कहां से उपलब्द कराया जाएगा मैं आप से पूछू कि इस देश के केंद्री सचिवालाय में कितने कुछ बहा है कितने पटेल हैं कितने बिंध हैं कितने राजभर हैं कितने मुसल्मान हैं मैं आप से सवाल करूं कि इस देश के केंद्री विशुविद्धिया जातिगात जनगरना की बात करी है वो संभिधान के अनसूची साथ में उसके संभिधान के अनसूची 7 के सूची 8 इड में उन लिखी तह और बिना जातिगात जनगरना करे इस डेश का कल्याण नहीं हो सकता चुकि ये लोग वो इसका विरोध करते हैं जो सामंती और उचबर के लोग हैं जो जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोसन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्थिक राजनेटी पर यह तो आर्द्र सत्य है वह भागीदारी है वो 90 पी सदी है इससे पहले भी हुई है यह तो यह तो आप अपने साइट का ट्रूथ बता रहे हैं कई आसी रिपोर्ट्स आई अरे सबके साइट का बता रहे हैं किसकी सरकार थी बताईए मुझे क्यों नहीं लाए गया अरे सुनिये तो 11 में क्यों जा रही है आप मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में जब जब बीजेपी से जब पहले आर्टल जी से पहले जो सरकार थी उसने कहा सुनिये ना थोड़ा ज्यान वर्धन कर यह सबका अपने साथ और मैं सिर्फ नवल काही साथी नहीं हूं आपको कुछ पुराना आ रहा है क्या हां मैंने तो कुछ बीच में टोका ही नहीं आप तो अच्छी बात करें वह तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी दे दिए ना जातिगत जनगणन जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नौक्रियों में उतनी जगा मिल गई पहले की कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है कुछ नहीं हुआ 35 साल से आरक्षर चल गा है क्या सब को लौक्री मिल गई अरे सुनिये 1999 में 1999 में जब बाजपेई जी दुबारा प्रधान मंत्री बने आपको प्रभाद जहा का जनसत्ता में लेख है उन्होंने बहुत बारिकी से लिखा है कि जैसे प्रधान मंत्री अटल बिहारी बात पर बारिकी से उसका जवाब दीदे ना मैं तो रूप कोस पर जा रही हुए उसको बंद करने का प्रस्ताव पारिस्तर जातिगत जन गणना क्या अल्टिमेट सलूशन है बिहार में क्या अंतर आया जातिगत जन गणना हो जाने के बाद यह बताईये मुझे क्या अंतर आया बैहर बिल्कुल अंतर आया जातिगत जो सर्वेह हुआ उससे पता तो चला कि पता चलने से क्या हुआ इलेक्रिसिटी कि सवस्या हतम हो गई बच्चों को पढ़ाई यह पुरा क्षवाल करो अब पर बादा यह वहां कि बादारी सुनिष्टित करने का काम आपके चिलाने से होगा हुआ सबस्या हुआ सब्सक्राइब करना या जातियों की बहतरी के लिए बनाया था लोग आपने ही सच्छा ही बता दी लिए ताकी आपको यह चाते थे कि सामने वारा दी बिला जाए तो लिए ने ने बता पारें बारती जनता पार्टी बारती जनता पार्टी नहीं जाती है यहाँ पर नवल किशोर जी बीस सेकंड में 20 सेकंड में सबको दे रही हुए नावल किशोर जी 20 सेकंड साइब लेकिर रूबिका जी आप इतना परशान ने जवाब सुन लीजे इस्टी का जानकारी सरसंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेशन मिल सबको नौकनी देना नहीं हुआ लिजेवेशन का मतलब हुए कि जो लोग जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुखिधारा में लाना है का मतलब क्या हुआ सरबक की कमी माफी चाती वाजया लोग जी आप से और वाजपई जी आप से आप देखते रहिए तो ये कहेंगे वही हमारी एद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफ्तार से पीम मोदी ने दबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम करने शाना साधा का दीम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसबा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रुगन सिना की खिलाफ टिकेट दिया पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमंची अमिल्शा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमू कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला कहा भारत गरीबों को बाट रहा है मुफ्त राशन पाकिस्तान कटोरा लेकर दुनिया से भीक मांग रहा है समाजवादी पार्टी ने जारी किया अपना घोशना पत्र दोजार पत्र तक जातिकत जनगणना कराने के साथ किसानों का पूरा कर्ज माफ करने का वादा बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाओत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रूस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रूस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंतरी राजकुमार आरंद का स्तीफा समाज कल्यान मंतरी पत से दिया स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंस दादा पारिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पारिल सांगली से वी बीए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजिसान के उपु मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना का कोरोना की तरफ कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चांद तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांद दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर, हर एक बयार, हर एक अक्शन और हर एक अरजी सुर्खिया बटोरेगी तो सवाल यह है कि आज किन स्यासी ख़बरोंने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा चाय रहा था वो तेजस्वियादफ़ की मच्ली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाईगी तरह सल हुआ ये कि तेजस्वीर ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई, बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए, नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए, हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है, मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था, लेकिन सियासत म ऐसे मुद्दे जंगल की आग की तरह फैलते हैं, वो भी तब जब चुनाब चल रहा हूँ, दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्युमेंट आज जारी कर दिया, यानि घोशना पत्र, अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जन करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे, यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया, जाती साथ लेकर आया, तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी, बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस्ट जारी हो गई है, जिसमें बलिया से पूर किरनखेर का टिकेट कट गया है, आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद, बीजेपी ने ऐसेस अलूवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है, चौती खबर क्या आई, मध्यप्रदेश से, जहापूर मुख्यमंत्री दिकविजय सिंग ने कच्चा तीव उपर बेतु का बयान दे दिया, और कहा कि वहां रहता कोन है, जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाया जा रहा है, इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाउत ने पलटवार कर दिया, कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा, दिगविजय के बया को ये आप माल लीजिए, दिगविजय का बयान ये दिखाता है, कंगना रनाउत कह रही है, कि कॉंग्रेस ने नहरू वाली मानसिक्ता से अपने आपको बाहर नहीं किया है, यानी जुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है, तो आज इनी गूंज में करेंगे सवाल, जानेंगे हर पार्टी का जवाब, लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं, पुर्णिया से निर्तलिय उम्मीदवार, पप्पु, यादव, उनसे हम बातचीत करें, उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल, जो हर बार गूंज में आज जो सवाल पूचे जाएंगे, वो इस मुद्दे को लेकर पूचे जाएंगे, कि मैनिफेस्टों जो बार बार निकल कर आ रहे हैं, उसका जाती जनगनना का बार बार उसमें अंडर लाइन, जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं, क्या बताता है, ट्विटर पर वो सवाल मैं आपसे पूच्छू उससे पहले, सारे खास मैवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं, बारतियर जनता पार्टी के राश्यू प्रवक्ता अजयालोग हमारे साथ जुर चुके हैं, समाजबादी पार्टी के राष्यू प्रवक्ता मनोज काका, इस वक्त आज़ेडी के नवल के शोर आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे बीजेपी के राश्ट्रि प्रवक्ता आ जाया लोग और इस वक्त आपको लजेपी के एके वाचपई साहब भी राश्ट्रि प्रवक्ता हैं नज़र आ रहे हैं। पपू यादब साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत-बहुत स्वागत है, पपू जी हमसे बातचीत करने के लिए, लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चारा है वो यही है, कि आज की तारीख में आप कॉंग्रेस में हैं पपू साहब के नहीं है? आज के तारीख में नरेंदर मोदी जी चर्चा के विष्चा नहीं रही है, आप लोग जब की हम तो एक बहुत सधारण आज हैं, निर्दलिय उमिदबार हैं, जनता के उमिदबार हैं, जनता के दिल में हैं, हमने दो-दो लोकसभाज सीथ को ठुतरा दिया, मधेपुरा और स सिप्वाल, कल तक मधेपुरा सिप्वाल का नाम का डिकलिरेशन नहीं हुआ था, हमने कहा लालु जादव जी से, घारजन हम मधेपुरा सिप्वाल नहीं चाहिए, हमने तो, पंड़व तो पांद गों वांगत हैं, हमने तो एक ही गों ना और, कॉंग्रेस की जहां तक परस्थिति में नहीं मिली जब कॉंग्रेस ने मुझसे कहा कि किस परस्थिति में नहीं मिली आप हमको एक बात बताएए ना कि पप्पु यादव जब रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल संघर्ष और 15 साल की पार्टी कि सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था तो हमने खुद देखा है ना मैं आप से बस एक इलतजा इस बात की है कि आपने अपनी जिंदगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आ आप मेन आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पूसा बड़ा किया जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कोंग्रेस में विलाय diagonale कर दिया और जो कॉंगरेस की तरफ से पपु सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे म वरोना में मैंने देश की सेवा की, सब के लाज उठाय अपनों को छोड़ दिया, मैंने कैसे मदद की, फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई, रमदी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए, इस तरह दिली में हम घर छोड़ करके नौ मेने तक बाहर रहे, इसके बाद पतना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पर पप्पू यादर को अच्छा जिन लोगों ने पतना में एक बार घर से नहीं निकला, उस अधार पर उसको फिर से MLA बना दिया, मैं बहुत गहरे सर्वे में गया, यह कैसा देश है भाई, जो एक बार पब्लिक को दे सेबक को जो सिब बेटा होता, नेता को कभी होता ही नहीं है, पुर्मिया में पढ़ाई जिला स्कूल हम तो पर थे, आनलमार विस्कू के तो पर थे, हमने बच्पना देखा, हमारी माँ, देखे, मेरी बात एक मिर्ट समझ लिए, मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं तो आपको अपसपा, आपने पार्टी का विला ही कर दिया, आपको एक टिकेट तक नहीं मिली मेरी बात तो शमझ लिए ना मैं पर देखे नहीं मेरे रहता है कि का बोल देंगे कल हमारे ही खिराफ ना कुछ हो जाया मतलーム हमारी सच्चाई ही हमारा दुष्मन हो लिए या मेला सेवा ही मेरी जुश्मन हो दिया मेरी मदद तरी हमने कहीं गल्टियां हो तो मैं सुटार भी करूंगा एक है पॉलिटिकल संस्क्राइब अधिन नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह बताईए ना आप आपको दोका मिला है कि नहीं मिला और अकर दोका मि प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादब भी उसको नहीं लर सकते आप पुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिशा जी से कहा कि मिशा जी मेरी बेहन कितरा मेरी परिबार कितरा और बहुत सब्सक्राइब आपको लग सब्सक्राइब लगी लेकिन अर्स्तर्जवार उभीका जी मुझे ये कहां से यह बाद सही है कि कॉंग्रेस गटमंदन धर्म को चाहता था क्योंकि कलकटा में बंगाल में यहीं हो गिया पंजा में यहीं हो गया पंजा में यहीं हो गया CPI ने क्या किया राहुल गांदी के तो उनके लिए सामने में यह नहीं है कि हम भी के कि फोर्गो करिए चोड़ दीजिए जबकि 20 सालों से कोई आजादी के बाद से आर्जेजी वहां चुनो नहीं लड़ा कभी जंता जल नहीं लड़ा हम वहां से तीन बार सांसद रहे मेरी माँ वहां से चुनो लड़ी लेक लेकिन आर्जेडी के उम्मीदवार बीमा बात दिये कह रही हैं कि आप बीजेपी से मिले हुए हैं आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है आप बता लिए के खिलाफ त्रिकोणिय संगर्ष है पप्पोई आदम सामने रहेंगे तो व दस्कीच महीं धुम्या में मैं एक आप आप से पुठना चाहता हूं रूदी कारेश हम तो आप एक बात बता दिए कि बहुत किलियर बताइए हमको कि विजेपी की बीटीम बंगाल में मंता जी भी कॉंग्रेश है पंजाब में आम आदमी पार्टी है कि कॉंग्रेश है ब अरीके से विहार में लगातार आपने उस सीद को जो नंबर वन में चुनो जीता जहां हम 4-4 भार संसुगे 6 भार है आप पोने 700,000 यादव होने के बाभी में आप एक बात पुतरा में और पुत्रा में यह काउंटर तो आप चुनो मेरी बात तो सुने है पंदे है रूदी पपुजी आचा ठीक है आप हम एक बात बताएए ना जो लोग टिकट बाते हैं कहीं पर देखिये सास्वत पांडे को आप करनेया को भी भी जब बीजय पी की बीटिम कर दिए कौन करनेया या वो लोग करनेया को नहीं दिये जो निखिल बाबु की सीट ले लिए वो नहीं अब केडार पांडे के सीट ले ओ कि आप वो सीट वो आप चणा लरते एब हघलपूर लरते लिए वो जबर दौन्रा जर्शिको दे दिया आप प्रभौनार भाइला सीट धियर आप साभूदी जी की पति को आप आप तो साभूदी की पत्ति को आप लगातान पॉन कि पपु यादव के ढरना जम मैंने कहा दिया कि मैं थे कि करूंगा आप कौन कर रहा है कि ले लिए जी तक पु यादव का दुष्मन कौन इस तो इस्टूस कर दिया कॉन अपर दूस्मन कॉन चाहि नेगें अप्पू यादव कोई लेगा को खुदारोगा जादार आप दि हमको पहर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बाप तो मैं कह रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी क्या है करें नमीनेशन में हरी के मेरे आगे जबकि आज तक कोई भी आदब ये आदब नमीशन में नहीं गिया करें मेरे सामने में ना को हिंदू, मुसल्मान, ना जात पाथ, सब मेरा परिवार होता है, हम आज तर्मधेपुरा में हम वे पुनेती लाग से चुना जीते, जब नरेंदर मोदी जी की लार थी 2014 में, तब हम वहाई भसमें चुना जीते, हम कोई चुना नहीं जीता, आज जब लेके गया, सबसे मोडी बात यह हो गया, कि हम कॉंगरेस में क्यों विलाय कर गया, यह पसंद साज हमारे नेता को नहीं आए, अच्छा, एक और चीज बहुत, बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है, पपु यादव जी, आप जंतर मंतर गए थे, आप वहाँ पहलवानों के स साथ बैठे थे, और आपने योगी अदितनाथ का मजाग उड़ाया था, कि वो कैसे सदन में भैं-भैं करके रो रहे थे, और अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं, कि कर्मा जो है मुलाट कर आता है, क्या कहेंगे, अच्छा, एक बात मैं बोलू हम रो रहे थे, कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे, अठारा दिनों से आप टॉर्चर कर रहे हैं, हम लाखी खाने आरी, हम करोना के डर से तो नहीं न रो रहे थे, हम तिकट के लिए तो नहीं न रो रहे थे, हम गट बंधन के लिए तो नहीं न रो रह तो आज वो आशू आपको भी पब्लिक के सामने ना निकालने पड़ते हैं रूबिका जी हम अपने माँ और अपने घर में लोए हम सदन में नहीं रोए हम पुलिस के डर से नहीं रोए हम एडी सिवया के डर से नहीं हम रोए हम रोए उस बात को लेकर के कि जब हमने एक चीज जित पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलिकाप्टर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको पिपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पायद पगर के टिकट नहीं मांगे हम मधे पिरा शुपर ले सकते थे यह हमत इस देश में किसी के पास नहीं है तो पुप सारी शुप काम नाएं और दुबारा आपसे मुलाकात होगी और इस बार ग्राउंड में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कितनी बीड़ कर्था हो रही है क्या आप कर रहे हैं वो सब जान प्पु यादव को सुन रहे थे इस वक्ति सिंग सहब भी हमारे साथ बने हुए है शक्ति जी क्या कहेंगे नवल किशोर जी बहुत-बहुत स्वागत आपका माफी चाहती हूं पपु यादव जी कह रहे हैं आप लोग इतना खौफजदा हैं आप लोग इतना चिड़ गए क आपने उनका टिकेट कार्ट दिया विलाय आपको पसंद नहीं आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ा दें रुबिका जी टिकट उनको किस ने नहीं दिया क्यों नहीं दिया और वो कहां थी वो जाने हमने तो जो टिकट का सकते हैं हमें तो हमारे पास तो उनके टिकट नहीं मिलने क्यों जवाब क्यों हैघ antico pra आज आज जिस तरह से वह टिल्व renowned ओंत ड על इनाहीं करते को अगर her costume स haven वह मंकन करने के लिए गये हैं यह जाना चाहिए और उसमें कुई कियो किसी को परिशानी होगी आपके नेता है जो आपका पसंदीदा उम्मीदवार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहाँ पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीचे के रीजन को पपु यादव कहा रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं अब मेरी हार सुनिस्चीत हो गई या वो यह कहना चाहते हैं आप यह कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा एक कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गया लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली हैं और खुद अजया लोग जी तेजस्वी बाबू कह रहे हैं कि नवरात्र से पहले कीचा गया फोटो है बकाइदा उपर डेट डाली हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में है कि तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले की चाही हुई है लेकिन वह अलग अगर नुवरात के पहले भी फोटो घिचाया हुआ है तो नुवरात के दूसरे दिन यह एल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते हैं कि यह मुझे उस पर कोई पती नहीं है कि जब सावन का महिना मटन करे शोर राहूल गांधी के साथ मटन चल सकता है एक मिनिट में खटम करूं नवल भाई जब सावन के महिने में राहूल गांधी के साथ मटन चल सकता है तो नवरात मचली क्यों नहीं चल सकती है करने दीजिया यह सब ठीक है अपना अपना सनातन को तो सवाल बस इतना है कि आपने ये काम तब जान बूझ के किया ताकि भावनाय आहत हो कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगर ने काम किया साथ अंजाने में गलती होई तो कोई बात नी जानते बूझते गलती क जानना इसको क्या कहेंगे नवल जी तेके रुबिगा जी भाजपा के पास मुदों पर कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भड़का सके आज आज जो सही सवाल क्या है जो उसका सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल यह तमाम सवाल जो है वो भारतिये चुनाव में महत्तपू सवाल बन गए है और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर आखिर को बता देना चाहते हैं कि आपका और हमारा जो सिगनल इसमें बैंडिट की थोड़ी सी कमी दिक्कत आ है क्योंकि चुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉन्च हुआ है उसमें जातिकत जनगणन का जिक्र हुआ है यहां 5 trillion economy की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइपर अटक गए मुद्दा तो यह भी है मुद्दा क्यों नहीं है यह मतलब आप उपर हवार हालीकप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे यह आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चरित्र क्या है और जंता के सामने आप क्या पोज करते हो यह दोनों चीजाओं का मत्वेद यह दोस्ता को पता चले खाना को पूरा परिवार भ्र zachlt 4 में लिफ्ट है ये जनता को जहनकारी आ गई है ये भी जहनकारी आ गई एक जिन्य का इस्टाइल क्या था है किया इनको गरीबों से लेन देना ये वोह लोग है जो है और रोकरी देने के पीछ हे एक जमीने लिखुआते हैं तेसी का केस पेंडिंग है ना दिल्ली में इनके 21 वारम हाउस हैं आप समझे कि यह 21 वारम हाउस सोचते हो कभी कहां से पैसा आया कोई बिजनिस है कोई वेपार है क्या सिर्फ जनता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ल्ड ऐसे नहीं यूज कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होग जके घरीब दिस्टाइल की और अभी विह बएंपे ते हैं यह तो समझना और एक जेज़िन आप डिए पने वा स्ट्रो जाब के लुगों को बात को करके। लेकिन उससे पहले उससे पहले परिवार को गरीबी से निकाला गया है और पास साल बाद जब ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिय अध्यक्त हैं आज की डेट में वह जब वह क्या क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना चाहिए बताई बताई भाजपी जी परिवार वाद आप पर नहीं फिट बैड़ता क्या आप वही बात पूछ रहे तो ये बात पूछना आजै भाधपासना कि परिवार वाद का परिवार साक्याश क्या है जो उन्हें सूट करता वही है या कुछ वड़ भी है तो जिस तरह जिस तरह से बात ही है जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला आर्ट में वो तमाम तरह के बिंदुरों को लाते हैं जिसे कोई मतलब नहीं है जवाब दीजिए परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठाकुर को सीपी ठाकुर के बेटें विवेक ठाकुर कौन है इंदरा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवारवाद। आज से 50 साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी सबको पता है कि राजीव गांधी के बाद कौन होगा। परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है तो हम क्यों नहीं करें भाई सही बाद भी है लालु यादव पे किताब निकली थी बहुत फैमस किताब है प्रम फुलवरिया तो राइसीना हेल्स अपने भी नाम सुना होगा फुलवरिया तो राइसीना हेल्स लालु यादव की जीवन पर किताब था आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए प्रम चपरासी कॉर्टर सुसलिवरेटिंग बर्दे इन अरोप्लेंस जसे तेजसी करते हैं तो इटिंग मछली इन हेलिकॉप्टर आज कहे रहें हेलिकॉप्टर वाला विशे फालतु विशे ये लोग उठा रहे हैं मुद्दा यह ना चाहिए हमने का उठाया वीडियो ने पोस्ट किया है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरातरा के दूसरे दिन में मच्री खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आई-क्यू टेस्ट कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नहीं है आप 30 से या कल नवरातर था चुरुवात हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से ये भी पूस रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका ये बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रभी संगर प्रसाद जी और वैसे तमाम तरह के मौका मिला प्रधानमंती बन सकती थी उसके बावजूद भी प्रधानमंती नहीं बनी और मोहन सिंख को बनाए आप जिस तरह का बात ये लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो ये ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्सप इन्वर्सिटी के ज्यान के अधार पे और और ये बात इसलिए भी कहना जरूरी है ये भारतिये जनता में तो नेता तो छोड़ दीजिए प्रभकता भी इंपोर्टेड होते हैं और उनके भी अगर परिवार को देखा जाए तो आपको पता चल जाए कि राजमितिक परिवार ही है मैं बोल ये डिबेट पे आप एक दूसरे पर बार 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 कर सकते हैं मनुष्का का आज तो विजन डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ है लोग ये कह रहे हैं कि एक पार्टी है जो कह रही है कि हम लोग पांच ट्रिलियन की एकॉनमी इसे बनाने वाले हैं एक पार्टी है जो कह रह लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परो कि धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरफ से देता हूं और और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं हम ल पूछिए कि जातिगत जनगरना की बात इस देश में कप करी गई है जातिगत जनगरना इस देश में 1931 से हो रही है जनगरना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससकती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है उसकी गरना जान केंदरी सचिवालाएं किटने पटेलि Böyle कितने राजबर हैं मैं आप से सवाल करूं कि केंडरी siad happened rice कितने हरिजन हैं, कितने आधिवाशी हैं, आप से ये सवाल करूं, बिना उनकी संख्या असल में ये लोग वो बात कहते हैं, राश्टी अध्यक्ष खिलेश यादव जीने जो जातिगत जनगरना की बात करी है, वो संबिधान के अनुसूची साथ में, उसके संबिधान के अन सदियों से उनके द्वारा किये गए सोसन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी, लोग जान जाएंगे कि अरे यार ये तो तीनी फी सदी थे और दे, देश के संसाधनों पर इनका सामाजी कार्तिक राजने पर ये तो आर्दर सत्य है, वो 90 फी सदी है, इस से पहले भी हुई है, क्यों नहीं लाए गया? जातिगत जनगनना करवाने के बावजूद, क्या जो पिछड़े हैं, या जिनकी, अब आप कहान, अब सुन तो लीजें, सवाल तो सुनिए न मेरा, मैं कह रही हूँ, जातिगत जनगनना जब पहले भी हुई थी, जिनकी कम थी संख्या, क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जागा मिल गई? पहले की कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है, ऐसा कुछ नहीं हुआ. 35 साल से आरक्षर चल गा है, क्या सब को लोकरी मिल गई? जातिगत जनगनना हो जाने के बाद, यह बताईए मुझे, क्या अंतर आया बिहार में? बिल्कुल अंतर आया, बिहार में जातिगत जो सर्वे हुआ, उससे पता तो चला कि तीन फिस सदी के लोग में प्रिक्षर चलने से क्या हुआ? इलेक्रिसिटी की सबस्या हतम हो गई? बच्चों को पढ़ाई ओ लिकाई का पूरा पूरा प्रेसलिटी मिल नाशनलों हो गई? जातिकत जनक जनकननना आप बचाहिए हुआ क्या हुआ, बिहार क्या हो लोलू बन गया, बिहार में लंडन का ब्रिक्ष बन गया, जातिकत जनकननना हो जाने से फर्क क्या पढ़ा? कि आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने इस लिए ताकि आपको ये चाहते थे की सामने दोला जाएं आप मुझे नरेंद्र मोदी बारती जनता पार्टी नहीं मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला जाती कर्ट जनकरें ना से बदलाव जहाती हूं कि उसका जवाब यहापर नवल किशोर जी दे दे बीस सेकंड में सबको दे रही हूं नावाद किशोर जी 20 सेकंड सब क्या बतला है देखिए रूबिका जी आप इतना पड़िसान ने जबाब सुन लेजे के स्टी का जानकारी सवसंतर प्राप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेशन मिला आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपरज भी चाती हो आज या लोग जी आप से और वाजपय जी आप से आप देखते रहिए यूजटी ने आज इद का चांद देखने वारा है आप जानते हैं कि कल इद बनाई जाएगे नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी पहलवानों से कोई पूचे तो ये कहेंगे वह हमारी इद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटा-फट रफतार से पीम मोधी ने तबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम करने शाना साधा का दीम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसबा प्रत्याशियों की दस्वी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रूगन सिना की खिलाफ टिकेट दिया पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमां चिया मिजशा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमू कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला कहा भारत गरीबों को बाट रहा है मुफ्त राशन पाकिस्तान कटोरा लेकर दुनिया से भीक मांग रहा है समाजवाधी पार्टी ने जारी किया अपना घोशना पत्र दोजार पत्र तक जातिकत जनगणना कराने के साथ किसानों का पूरा कर्ज माफ करने का वादा बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाओत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रूस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रूस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंतरी राजकुमार आनंद का स्टीफा समाज कल्यान मंतरी पत से दिया स्टीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंस दादा पारिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पारिल सांगली से वी बीए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ भारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राजिसान के उपु मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना कहा कोरोना की तरफ कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईत का चांद तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशाला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांद दिखेगा चार जून को और तब तक हर एक तस्वीर हर एक बयार हर एक आक्शन और हर एक अरजी सुर्खिया बटोरीगी तो सवाल ये है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरसल हुआ ये कि तेजस्वीर ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वीर ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था लेकिन सियासत में ऐसे मुद्दे जंगल की आग की तरह फैलते हैं वो भी तब जब चुनाग चल रहा हूँ दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्युमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जर गणन करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी खबर किया थी बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस्ट जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्य खेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पावन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने ऐसे अलुवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर क्या आई मध्यप्रदेश से जहाँ पूर मुख्यमंत्री दिक्विजय सिंग ने कच्चा तीवू पर वेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कौन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाये जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रणौत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिगविजय के बयान को यह तो आज इनी मुद्दो के इर्दगेर्द गूंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं पूर्णिया से निर्दलिय उम्मीदवार पप्पू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गूंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती हैं गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार-बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जन गन नाम का बार-बार उसमें अंडर लाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो सवाल में आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मेवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं बारतिय जनता पार्टी के राश्ट्रिप्रवक्ता अजया लो और इस वक्त आपको एलजेपी के एके वाजपई साहब भी राश्ट्रिप्रवक्ता है नजर आ रहे हैं पपू यादव साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है पपू जे हमसे बातचीत करने के लिए लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चारा वो यही है कि आज की तारीक में आप कॉंग्रेस में हैं पपू साहब के नहीं है यह चिंता हमको तो समझ में नहीं आ रहा है आज के तारीक में नरेंदर मोदी जी चर्चा के विश्य नहीं रहा है कंगनाच चर्चा के विश्य नहीं रही हम तो एक बहुत सधारण आज आज हैं निर्दलिय उमिदबार हैं जनता के दिल में हमने दो दो लोगसरा सीथ को ठुतरा दिया मधेपुरा और सुपॉल कल तक मधेपुरा सुपॉल का नाम का डिकलेरेशन नहीं हुआ था हमने कहा लालु जादमजी से गारचन हम अधिपुरा सुपॉल नहीं चाहिए हमने तो ड़क तो पांच गउमांगत हैं हमने तो एक ही गउमांगत और कॉंग्रेस ने ना मुझसे कहा कि आप अलग हैं, ना मुझसे कहा कि किस परस्थिति में नहीं मिली, तो आप हमको एक बात बताएं, ना, पपू यादव जावोगा रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल की संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक खेतरिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था पपूजी मैं आपसे बस एक इलतजा इस बात की है कि आपने अपनी जिंदगी की सारी पूंजी लगा कर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा न आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पालपोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रेस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रेस की तरफ से पापू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल ना पपूजी देखिए आप मेरे सुखिंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाउस हुचा है अपने को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रमदी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए इस तरह दिल्ली में हम घर छोड़ करके नौ मेने तक बाहर रहे इसके बाद पटना के बार में और दोनों बार मधेपुरा जाती पाती के अधार पर पप्पू यादर को अच्छा जिन लोगों ने पटना में एक बार घर से नहीं निकला उस अधार पर उसको फिर बना दिया मैं बहुत गहरे सविय में गया यह ऐसा देश है भाई जो एक बाद पूबिक को देखने नहीं पटना में बाढर में एक मैले एंपी मंत्री संप्री देश के प्या नहीं निकले और जो नौ मेना सर्कों पर रहा कभी एंबूलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी सेबक को जो सिफ बेटा होता नेता को कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई इस्कूल हम टोपर थे आनलमार विस्कूट टोपर थे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखिए मेरी बात एक मिट समझ लिए मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैंने क्यों ठोड़िया अपने पार्ty का विलाई कर दिया आप कोई minute मेरी बात तो समझ्ञशी है ना पार्ती पहुत सचाई के राष़्ते को क抽श पें अथे सब्सी पैसी एक्सेप्ट नहीं करता विजों को इस बात का नेताओं को डर रहता है फपफ्प याधव पता नहीं मतलब हमारी सच्चाई ही हमारा दुश्मन हो दिया मेरी मतत्री हमने कहीं गल्टियां हो तो मैं सुटार भी करूंगा देखे एक है पुलिटिकल संस्क्रित आप गुमा फिरा करने के आदी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह पताईए ना आप आपको दोका मिला है कि नहीं मिला और अगर दोका मिला है तो किस से मिला है किसमे दोका दिया रूबिका जी प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद कि अधी लालू यादर जी उसको नहीं लर सकते आप पुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिशा जी से कहा कि मिशा जी मेरी बेहन कितरा मेरी परिबार कितरा और बहुत सब्सक्राइब आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला और तकलीप हुई हमारे पापा को मैं चमा मंगता हूं आप लालतें से ही हमको पूर्मिया देजें लेकिन मेरी बात सारी चीज होती रही सब से होती रही लेकिन मुझे आसर्जवारू भीका जी मुझे ये कहां से ये बात सही है कि कॉंग्रेस गटबंधन धर्म को चाहता क्योंकि कलकटा में बंगाल में यही हो गया पंजा में यही हो गया चिपी आई ने क्या कि राओ गांडी के कि खिराफ दी राजा की पत्ति चुनो लर गई तो उनके लिए सामने में यह नहीं टाकि हम भी के कि फोर्गो करिए चोड़ दीजे यह एक सीद के चलते हैं जबक मैं तो कह रही हूं ना आप बार-बार कह रहे हैं कि पुर्णिया आप छोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे लेकिन आरजएडी के उम्मीदवार भीमा बात दिये कह रही हैं कि आप BJP से मिले हुए हैं आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो BJP क मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूँ रहा और आप बात बता दिए कि बहुत किलियर बताइए हमको कि वीजेपी की बीटीम बंगाल में मंता जी भी कॉंग्रेस है पंजाब में आम आदमी पाटी है कि कॉंग्रेस है लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाओ जीता जहां हम चारचार बार संसर्च भे छे बार हैं आप पोने साथ राक यादव होने के बाद दिए आप एक बार पाटली पुत्रा में यह काउंटर तो आपने त मेरी बातों सुने मेरी बात में रुभीका जी अचाठीक हम आप एक बात बटाए ना घृट्टार जी जो लोग टिकट बाते हैं कहीं पर देखिए सास्वत पांडे को आप गर्नेया को भी भी बीजय पी की भी इतिम कर देजें कॉन चीनाया या वह लोग्ध को नहीं वो जबर्धस्ति Congress को दे दिया आप अरुनार भायवला सिर्ट दे दिया आप साबुदी जी की पत्री को आपने आप तो साबुदी जी की पत्री को आप लगाता है पॉन कर रहे हैं पर्फों से पपु यादव के ढर के तारण जम्मे ने कहा दिया कि मैं कैंप करूंगा आप अब ब्लूआ है कि तो आपको पैर ना सापट करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बातों मैं कह रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदब भी नॉमिनेशन में हरीकेप्टर लेके मेरे हां गये जबकि आज तक कोई भी आजमी नॉमिनेशन में नहीं गिया करें पपू य खिलाफ नॉमिनेशन में आणा और यहाद तक कॉंग्रेस के जो सीट कभी छोड़ी नहीं जो सीट मेरे परिबार का पूर्णिया का सीट जहां जाटपात नहीं होता है मेरे सामने में ना को हिंदू मुसलमान ना जाटपात सब तेरा परिबार होता है हम आज तर मध्यपु पुर्यां की लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे हैं जाम अब आद चैनल फॉर्या में तो गलत हैं कंग्रेस में मैं मेरे फैसिल्बाइब उस में आफिर अशीरबार देखे 네 गाया सभी से मोडत ये हो गया अथम को पशंच चाहिबคร positive लीत कर गया आप जंतरमंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैठे थे और आपने योगी अदितनात का मजाक उड़ाया था कि वो कैसे सदन में भैभाय करके रो रहे थे और अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलाट कर आता है क्या कहेंग फिटिव अठारे दिशाद कर रहे हैं हम ऐ original के डर्से में नहीं हुआ रहे थे हम तिकट के लिए थे तो आइन्म गटबंधन के इस नहीं नहां रहे है आप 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 आपने आपने पप्पु यादव को अपना अपना दर्द होता है आपने वो जो रोने का मजाख उड़ाया उसी को लोग चर्चा कर रहे हैं कि आप शायद अगर यह ना करते तो आज वो आशू आपको भी पब्लिक के सामने ना निकालने पड़ते रूबिकाजी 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 हम अपने माँ और अपने घर में लोए हम सदण में नहीं रोए हम पुलिस के डर से नहीं रोए हम तो रोए उस बात को लेकर कि जब हमने एक चीज जित पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकटर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको भीपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पायद पगर के टिकट नहीं मांगे हम मधे पुना शुपर ले सकते थे यह हि आउन में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कितनी बीड़ कर्था हो रही है क्या आप कर रहे हैं वो सब जानूंगी फिलाल आपका बहुत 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 शुक्रिया तो पपु यादव यहां कहते हुए कि मैं कि किसी के पैर चुकर पैर पे प नवल किशोर जी बहुत बहुत स्वागत आपका माफी चाहती हूं क्या कहेंगे आपने पपु यादव जी कह रहे हैं आप लोग इतना खौफजदा हैं आप लोग इतना चिड़ गए कि आपने उनका टिकेट कार्ट दिया विलाय आपको पसंद नहीं आया एक बार इस पर बट्रेंड किया अपने दल के जो संसदिये बोड के मेंबर हैं वो सारे लोग देखकर और किसको कहा लगना चाहिए उसे विचार मन्थन करके और वहां पर टिकर दिया उन्हें टिकट क्यों नहीं मिला ये इसका जवाब तो नहीं दे सकते हैं हमें हमें तो हमारे पास तो उनके टिकट नहीं मिलने का कोई जवाब क्यों रहे हमसे कोई क्यों मांगेगा हां आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलत नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लग सुनी जाए कि चुनाओ लड़िए इसके आप इंडिपेंडेंट भी देश में लोग चुनाओ लगते हैं आप लड़ है कोई नहीं बात को रहे हैं एक ही आदमी के लिए हेलिकॉप्टर से तेजस्वी साहब जो है वो नामंकन दाखल करने के लिए गये हैं यह क्या बताता है आपकी अनुसार या पपूजी क थैसे तेंगे आपके नेता है जो आपके पसंदी अउमीद्वार होगा जहाँ आपके सबसे ताकतवर नेता की जरुत होगी वहां पर वो दाएंगे लेकिन उसके पीचे के रीजन को पप्पू यादव कहा रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं पप्पू यादव को ये भी कहना चाहिए कि उनके हेलिकॉप्टर से आने से मुझको डर लग गया अब मेरी हार सुनिस्चीत हो गई कि या वो ये कहना चाहते हैं आप यह कह रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा कैंड़ेट है उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव वहां पर पहुंच गये लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए नजाने क्या-क्या मुद्ध जो ह हुई है फिर आप क्यों अटैकिंग मोड में हैं कि अधिक तेजस्वी खुद कह रहे हैं कि नवरात के पहले गिचाही हुई है लेकिन वह अलग बात है कि कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट का वहलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर जाकर गुद्धा वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो घिचाया हुआ है नवरात के दूसरे दिन ये एल्बम पोस्ट करना क्या मतलब है यह कहते है कि हम बच्पन से बुतुरू थे तब से छठी मया जय चठी मया जय चठी मया करते है तो जय चठी मया के दीन मच मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं क्या नवरात्र का क्या मतलब होता है हिंदू के दिलों में किसी को बताना है लेकिन मुझे उस पर कोई आपती नहीं है कि जब सावन का महिना मतन करे शोर राहूल गांधी के साथ मतन चल सकता है एक मिनिट में खतम करूं नवल भाई करने देजिए यह सब ठीक है अपना-पना सनातन को मानने का तरीका है जैसे उसको नहीं मानना है तो सनातनिक Неए कैसा धर्में इसको फोर्स नहीं कर सकते हैं ह। हमकों कौन होते हैं फोर्स करने वाले के पास मुद्वों पर कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सरा बात था जिसे लोह को भड़ता सके आज आज जो सही सवाल क्या है यूसका सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल पूछ रहें कि आपने पिछले तोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपका जो विज्वल है वो थोड़ा चोटा कभी जूम हो रहा है कभी जूम आउट हो रहा है मैं वो दुरुस करवाती हूँ फिर आपके पास आती हूँ एक वाजपई जी भी हमारे साथ जुड़े हूँ है वाजपई जी यह कोई मुद्दा है क्यूंकि चुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर करना या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है मनोश काका की तरफ से आज मैंने फेस्टो लॉंच हुआ है उसमें जातिक जनगणना का जिक्र हुआ है यहां पांच ट्रिलियन एकॉनमी की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइप पर अटक गए है कि मुद्दा तो ये भी है मुद्दा क्यों नहीं है ये मतलब आप ऊपर हवार हाली कप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और तेवार वाले दिन मचलियां खाएंगे ये आपका चरित्र तो दिखाता ही है ना आ आपका असली चरित्र क्या है और जनता के सामने आप क्या पोज करते हो ये दोनों चीजों का मतवेत तो जनता को पता चलेगा ना पूरा परिवार ब्रस्टाचार में लिफ्ट है ये जनता को जानकारी आ गई है ये भी जानकारी आ रही है कि इनके इनके गीने का स्टाइल इनको गरीबों से लेना यह वोग है जो है यह जोंकरी देने के पीछ आपने लिखवा लिखवा ते उसी का केस पेंडिंग इनके 21 वारम आउस है आप समझे कि यह 21 वारम हाउस सोच सकते हैं कहां ते प्रसा एक कोई बिजनिस है कोई वैपार है क्या रहा रहा है जिरफ जनता हुई है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना होगा उसकी गिनती वाच्पई जी गिना रहे हैं आपकी लाइफस्टाइल की बखान कर रही है उसका जवाब मनुश का करेंगे लेकिन उससे पहले वाच्पई जी आप गरीब गरीब बार बार ये कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया है सच्चाही क्या है वो बाजपई जी से पूछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिय अध्यक्ष है आज की डेट में वो जब वो क्या-क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना चाहिए बताई बताइए बताईे वाच्पई जी ए परिवार वाध आप पर नहींटा क्या अप वह reasonably से बता ना चाहिए भी आ है किसलो मकाम तकस्ता नहीं कि नहीं बैटता है ड का है और जो यहे चुनाव, यहार में ने ने आप बही बात पूछ रहें है तो यह बात is भात हा करता वही है तो जिस तरह जिस तरह से देगे बात ही है जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला कोई मतलब नहीं है आज जवाब दीजिए परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है पॉट डिखा रहा हुँ उनका फोटो दिख्रार आयल तीन जेनरेशन की फोटो है इंडरा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांदि यह परिवार बार आच concert पहले पता था इंद्रागांदी को कि मेरे बाद राजीव गांधी होगा, उसके बाद उसके बेटे होगे और आज भी थको पता है कि राजीव गांदी के बाद कौनzers रहते हों जबी ओ...? है और अभी भी पता है कि तैजास्टी का बेटा फिरागे जाके समहाले गा zap 30-second में आप काउंटर कीजीगा, ठीक है? हान? देखे, ये सब परिवारवादी इंस्पार्ड है गांधी परिवार से, क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है, तो हम क्यों निकले हैं? और सही बात भी है, लालु यादव पे किताब निकली थी, बहुत फेमस किताब है, फुलवरिया टू राइसीना हिल्स, आपने भी नाम सुना होगा, फुलवरिया टू राइसीना हिल्स, लालु यादव की जीवन पे किताब था, आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए, विदियो पोस्ट किया है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरातरा के दूसरे दिन मच्छी खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को कि मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आईक्यू टेस्स कर लें लोग पढ़ता लिखता नहीं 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 कि नवरातर का दूसरा दिन चल रहा है कल नवरातर था चुरुवात हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से यह भी पूछ रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिस जिस जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और र दुनिया गांधी को मौका मिला प्रधान मंति बन सकती थी उसके बावजूद भी प्रधान मंति नहीं बनी और मुहन सिंक को बनाए आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट परिवारी है मैं बोलना नहीं चाहता हूं लेकिन यह बात सौ परतिशत सही है जोतिना चिंदिया हो मैं आगे इस डिबेट को ले जा रही हूं सर सुनी आप ही के साथ ही मनोच का का पिशले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हो आप वह भी अपनी वाले हैं एक पार्टी है जो कह रही है हम जाती कर जनगनना करवाएंगे एक कह रहे हैं और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आप पर आपकी टिपड़ी इस पर देखे बहुत देर से आप आई लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परो के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरफ से अपनी पार्टी की तरफ से देता हूं और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विक्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं हम लोग जातिगत जनगरना की बात कर रहे हैं आप से बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ हूं बहुत साधारन सब्दों में उन मूढों से उन बेवकूफों से उन संबिधान के बिधान से बिहीन लोगों से ये पू प्रफ्टी करण के लिए कितने संसाधनों किया उसेकता होती है, उसकी गढ़ना जाने बगार कहां से उपलब्द करा जाएगा, मैं आपसे पूछूं कि इस देश के केंद्री सचिवालाई में कितने कुछ बहा है, कितने पटेल हैं, कितने बिंध हैं, कितने राजभर हैं, कि मैं आपसे सवाल करूं कि इस देश के केंद्री विशुभी दियालों में कितने राजबर हैं, कितने मुसलमान हैं, कितने बिंध हैं, कितने हरिजन हैं, कितने आधिवाशी हैं, आपसे यह सवाल करूं बिना उनकी संख्या, असल में ये लोग वो बात कहते हैं, राश्टी जनगना करें इस देश का कल्यान्ट नहीं हो सकता चुकि यह लोग वह इसका विरोध करते हैं जो सामंती और रुश्च बर केетр के लोग जो जानते हैं कि जातीकत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये तो सोशन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएंगे कि अरे यार यह तो तीनी फीसदी थे और देश के संसाधनों पर इनका सामाजी का राजनेटी पूप से जो भागीदारी है वो 90 फीसदी है इससे पहले भी हुई है गणना के नहीं हुई है आप मुझे बताईए यह तो यह तो आप अपने साइड का ट्रूथ बता रहे हैं कई ऐसे रिपोर्ट साइड अरे सबके साइड का बता है किसकी सरकार्ती बताईए मुझे क्यों नहीं लाए गया आरे सुनिये तो 11 में क्यों जा रही है आप मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश में 1999 में ज 40 करोड लोगों का मैं मैं सुन रहा हूं हाँ मैंने तो कुछ बीच में टोका ही नहीं आप तो अच्छी बात करें मैं तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी दे जिए ना जातिगत जनगणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब कहान अब सुन तो लीजिए ना सवाल तो सुनिए ना मैं कह रही हूं जातिगत जनगणना जब पहले भी हुई थी जिनकी कम थी संख्या क्या उन्हें नोकरियों में उतनी जगा मिल गई पहले कि कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती है ऐसा कुछ नहीं हुआ 35 साल से आरक्षर चल गा है क्या सब को लौकरी मिल गई बिहार में क्या अंतर आया जातिगत जनगणना हो जाने के बाद यह बताईए मुझे क्या अंतर आया विहार में बिल्कुल अंतर आया विहार में जाति जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन पर कब जाने से क्या हुआ है बच्छो को पढ़ाई जनक जनकदार ना शेंट मुझे बताईए हुआ अरे क्या कैसे बतलाव आया जातिगत जनकरनः आप बिहार किया बिहार बॉमिंगर बन गया यह बहार में लंडन कपरिज बन गया जातिगत जनकरनः हो जाने से फर्क क्या पड़ा सब्सक्राइब करवाया था आपने जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आपने लोग आपने ही सच्छा ही बता दी कि विलाने के आपने बनाया था सब्सक्राइब करें लिए सब्सक्राइब करते हैं यहाँ पर नवल किशोर जी बीस सेकंड में बीस सेकंड में सबको दे रही हुए देखे रूबिका जी आप इतना परसान ने जबाब सुन लीजे कि इस्टी का जानकारी सवसंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेशन मिला आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपरजेंटेशन हुआ है रिजावेशन का मतलब सबको नौकनी देना नहीं हुआ रिजावेशन का मतलब हुआ कि जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुखिधारा मिलाना है पर रिजावेशन का मतलब क्या हुआ सरबक की कमी माफ ही चाती हुआ जया लोग जी आपसे और वाजपे जी आपसे आप देखते रहिए आज इद का चांद दिखने वारा है आप जानते हैं कि कल इद बनाई जाएगे नवरात्र का दूसरा दिन लेकिन इन सियासी पहलवानों से कोई पूचे तो ये कहेंगे वह हमारी इद या हमारा चांद या हमारा असल नवरात्र तो चार जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटाफट रफ्तार से पीम मोदी ने तब लारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का दीम के और कॉंग्रिस जैसी परिवारबादी पार्टियों ने युवाओं को आगे बढ़ने ही नहीं दिया बीजेपी ने लोगसबा प्रत्याशियों की दसवी लिस जारी कर दी है एसेस अलुवालिया को आसन सोल से शत्रूगन सिना की खिलाफ टिकिट दिया पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमांची अमिच्छा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमू कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला कहा भारत गरीबों को बाट रहा है मुफ्त राशन पाकिस्तान कटोरा लेकर दुनिया से भीक मांग रहा है समाजवादी पार्टी ने जारी किया अपना घोशना पत्र दोजार पत्र तक जातिकत जनगणना कराने के साथ किसानों का पूरा कर्ज माफ करने का वादा बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनावत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रूस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रूस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंत्री राजकुमार आनंद का स्तीफा समाज कल्यान मंत्री पत से दिया स्तीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंस दादा पारिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पारिल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राज़सान के उपु मुक्यमंतरी दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना कहा कोरोना की तरफ कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईद का चांद तो आज दिख गया है दिख जाएगा इंशाला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चांद दिखेगा चार जूम को और तब तक हर एक तस्वीर हर एक बयार हर एक आक्शन और हर एक अरजी सुर्खिया बटोरीगी तो सवाल यह है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालू यादव के छोटे बेटे ने हलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरह सल हुआ ये कि तेजस्वीर ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वी ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था लेकिन सियासत में ऐसे मुद्दे जंगल की आग की तरह फैलते हैं वो भी तब जब चुनाथ चल रहा हूँ दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्यमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जन गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्यमंत्री चंदर शेखर के बेटे पूर प्रदान मंत्री माप कीजेगा च चबकि चंदिगर से अबिनेत्री किरनखेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पवन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने एसेस अलूवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती खबर के आई मध्य प्रदेश से जहाँ पूर मुख्यमंत्री दिगविजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कोन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाय जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वीट में क्या कहा दिगविजय के बयान को ये आप माल लीजिए दिगविजय का बयान ये दिखाता है कंगना रनौत कह रही है कि कॉंग्रिस ने नहरू वाली मानस सिक्ता से अपने आपको बाहर नहीं किया है यानी चुनावों में कच्चा तीवू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के इर्दगेर्द गूंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफेस्टों जो बार बार निकल कर आ रहे हैं उसका जाती जनगननाम का बार बार उसमें अंडरलाइन जो जिसे आप हेडलाइन कह सकते हैं क्या बताता है ट्विटर पर वो मनोज काका इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं आर जेडी के नवल किशोर आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे बीजेपी के राश्री प्रवक्ता जया लोग और इस वक्त आपको लजेपी के एक वाजपई सहाब भी राश्री प्रवक्ता है नजर लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चाहरा वो यही है कि कि आज की तारीख में आप कॉंग्रेस में हैं पपु साहब के नहीं है यह जो आज के तारीक में नरेंदर मोदी जी चर्चा का विषय नहीं रही है अपलोग जबकि हम तो एक बहुत सधारण आपी है निर्दलिया उमिद्बार हैं जनता के उमिद्बार हैं जनता के दिल में हमने दो दो लोगसरा सीथ को थुतरा दिया मधेपुरा और सुपॉल तक मधेपुरा सुपॉल का नाम का डिकलिरेशन नहीं हुआ था हमने कहा लालु जाद्व जी से गारजन मधेपुरा सुपॉल नहीं चाहिए कवांग्रेस की जहां तक सवाल हैю कि यह नम लडग ऐखा huge receive कि किस परस्थिती में नहीं मिली तो आप हमको एक बात बताइए ना कि पप्पु यादव जब रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक खेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था तो हमने खुद देखा है ना नेरी बात तो सुनिये ना आप सुनिये ना पपुजी मैं आपसे बस एक एक इलतजा इस कि आपने अपनी जिन्दगी की सारी पूंजी लगाकर मेहनत करके एक पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पालपोसा बढ़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाय कर दिया और जो कॉंग्रिस की तरफ से पप्पू सहाब आपको मिला वो क्या मिला एक टिकेट तक नहीं तो ऐसे में सवाल ना पपू जी देखिए आप मेरे सुपिंटक हैं आप याद कीजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना मे मैंने देश की सेवा की सब के लाज हुचाय अपनों को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रमदी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए इस तरह दिली में हम घर छोड़ करके नौ मैने तक बाहर रहे इसके बाद पतना के बार में और दोनों बा यह कैसा देश है भाई जो एक बाद पब्लिक को देखने ने गया पड़ता में बार में करोना में एक MLA MP मंत्री संत्री देश के PMCM नहीं निकले और जो नौ मैना शर्कों पर रहा कभी एम्बूलेंस को कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पताल में कि सेबक को जो बेटा होता नेता तो कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई जिला स्कूल हम टोपर थे आनलमार विस्कुटेटो पर थे हमने बचपना देखा हमारी मां देखे मेरी बात एक मिन्ट समझ लिए पपूजी मैं मैंने तो आपको बहुत करीब से देखा है मैं तो आपको आपको आ पपूजी आदब के तो किसी घलत के बारे में क्या बोल देंगे तर हमारे खिराबना कुछ हो जाए मतलब हमारी सचाई ही हमारा दुश्मन हो लिए मेरी मधधी हमें कहीं गल्तियां हो तो मैं सुटार भी करूंगा एक पॉलिटिकल संस्का एक है संस्किती मैं आपको द्रोका मिला है कि नहीं मिला है तो कि से मिला रूबिका जी आप प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादव जी सब्सक्ते आप कुर्णियां के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिसा जी शे कहा कि मैं आपको लगता है कि मैं कॉंग्रेस में गलत चला गया और टकलीप हुई हमारे पापा को मैं च्रमा मंगता हूँ आप लालतें से ही हमको पूर्मिया देजें लेकिन मेरी बात सारी चीज होती रही सब से होती रही लेकिन मुझे अर्सर्जवारू भी का जी मुझे ये कहां से यह बात सही है कि कॉंग्रेस गटमंधन धर्म को चाहता था क्योंकि कलकटा में भंगाल में यही हो गया पंजा में यही हो गया पूर्णिया आप चोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं चोड़ेंगे लेकिन आर्जेडी के उम्मीदवार भीमा बात दिये कह रही है कि आप बीजेपी से मिले हुए हैं आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजेपी के लिए रास्ता बना रहा है आप बता दीजे एंडिये के खिलाफ त्रिकोणिये संगर्ष है पंपो यादम सामने रहेंग तो वोट तो बढ़ जाएगा ना रूबिका जी एक बात बोल मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूंगा और आप बात बता दीजिए कि बहुत की बताहिए हमको कि भी जेपी की बंगाल में मंता जी जी इतवाण पंजाब में आम आदमीival कंगरेश ना? सीपियाई है की कॉंग्रेश है कि कांग्रेश है एड़ हम तो यह कहेंगे जिस परिकेते बिहार में लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाओ जीता जहां हम चार-चार बार संसर्ग रहे छे बार हैं आप पोने साथ राक यादव होने के बाद पुत्रा में ये काउंटर तो आप चुना मेरी बातों सुने ना मेरी बात नहीं है रुबिका जी अचा ठ ये जो जो नहीं नहीं जो निखिल बाद बाद शीट ले लिए वो नहीं आप पुए आप चुनाओ लड़ते थे आप अब अगलपुर लड़ते थे वो जवरधस्ति कॉंगेस को दे दिया आप अरुनार भायवला सिट दे आप साबुदी जी की पत्रिको आपने तो शब्विक डिया में अधिक अधिक भी ने लेंगे वह फुदार और अपने मध्य पुडा में तिकत कर दी पर आपका दुष्मन कॉंट बताइए ना कॉन आपका दुष्मन कॉंट जल रहा है अपसे मेरा दुष्मन मैं खुद पूर नहीं हमको पार पकर लेना चाहिए हमको ए खक्फुष्टी करना चाहिए हमको भी ठख्फुष की राजनिती करना चाहिए हमको भी नफरत की जाज़ पात की מדu-Musleman की राजनिती का करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन meno कि I am I am तो आपना खौफ है और जो सीट कॉंग्रेस कभी छोडी नहीं जो सीट मेरे परिबार का फूर्णिया का सीट हो जाज़पात नहीं होता है मेरे सामने में ना को हिंदु मुसल्मान ना जाज़पात सब मेरे परिबार होता है हम आज तर्मधेपुरा में हम वे पुनती लाग से चुना जीते जब नरेंदर मोदी जी की लार थी 2014 में तब हम वहाई फस्में चुना जीते हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पुरिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे चुना पुरिया आपके बिलाए का फैसला गलत हो गया कॉंग्रेस में नहीं मैं मेरे बिलाए का फैसला गलत नहीं हुआ मैं लालू यादव जी से आशिरबाद लेके गया सबसे मोड़ी बात यह हो गया कि हम कॉंग्रेस में क्यों बिलाए कर गया यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइर अब लोग आपकी रोती हुई तस्वीर भी दिखा रहे हैं कि कर्मा जो है मुलाट कर आता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वह रो रहे थे वह रो रहे थे कि लाटी कैसे खाए हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ति निकालना चा है हम गट बंधन के लिए तो नहीं न रो रहे थे आप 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 आपने आपने पपु यादव को आपको अपना अपना दर्द होता है आपने वह रोने का मजा उड़ाया उसी को लोग चर्चा कर रहे हैं कि आप शायद अगर यह ना करते तो आज आपको भी पब्लिक के सा नहीं रोए हम एडी सीविया के डर से नहीं रोए हम रोए उस बात को लेकर के कि जब हमने एक चीज जित पर हम आजीवन से ना किया और वहां कौन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकप्तर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको भीपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पायद पगल के टिकट नहीं मांगे हम मधे पुना शुपार ले सकते थे यह इस डेश में किसी के पास नहीं आपको कूप सारी शुष काम नाइं और दुबारा अपसे मुलाकात होगी और इस बार ग्रावन में मुलाकात होगी मैं आपसे मुलाकात करने के लिए आउनगी और कितनी भी तीकर्था हो रही है क्या आप कर रही हैं वो सब जानूँ triumph फिलाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो पप्पू यादव यहां कहते हुए कि मैं किसी के पैर चुकर पैर पे पढ़कर टिकेट मांगने की बात नहीं कि इसलिए मैं लड़ा हूं अब मैं इस डिबेट की शुरुआत कर रही हूं डिबेट में सारे खास मैमार हमारे कि नवल किशोर जी माफ कि शक्ति सिंग नहीं हैं अमारे साथ नवल किशोर जी बहुत बहुत स्वागत आपका माफी चाहती हूं क्या कहेंगे हैं अप लोग इतना खौफजदा हैं आप लोग इतना चिढ गए कि आपने उनका टिकेट कार्ट दिया विलाय आपको पसंद ही आया एक बार इस पर रियाक्शन दीजिए और उसके बाद मैं मसले को आगे बढ़ा दिए रुबिका जी टिकट उनको किस ने नहीं दिया क्यों नहीं दिया और वो कहां थे वो जाने हमने तो जो टिकट का बटिरन किया अपने दल के जो संसदिये बोड के मेंबर हैं वो सा टिकट नहीं मिलने का कोई जवाब क्यों डाएगा हमसे कोई क्यों मांगेगा हाँ आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलत नहीं है अगर आप चुनाव मैदान में है तो आपकी एक लक्ष ने जाए कि चुनाव लड़िये इसके आप इंडिपेंडेंट भी लोग चुनाव लड़ते हैं आप लड़ है कोई नहीं बात को नहीं है अदमी के लिए हेलिकॉप्टर से तेजस्वी साहब जो है वो नामंकन दाखल करने के लिए गये हैं यह क्या बताता है आपकी अनुसार या पपूजी के अनुसार य लगा कि वहां चाहिए और उसमें क्यों किसी को परेशानी होगी नवल जी आपके नेता है जो आपका पसंदीदा उमीदवार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीचे के रीजन को पपूयादव क्या रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं किसने टिकेट दिया वो जाने हमसे इसका क्या मतलब है हमारा इसके लिए हमारे तेजस्वी यादव पर पहुंच गए लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए नजाने क्या-क्या मुद्ध जो है वह आप उठाए हैं और खुद अजया लोग जी तेजस्वी बाबू कह रहे हैं कि नवरात्र से पहले कीचा गया फोटो है कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट है कब हेलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुद्ध वो नहीं है मुद्ध वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो गिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर ये अलबम क्या मतलब है ये कहते हैं कि हम बच्पन से बुतुरू थे तब से हम छठी महिया जय शठी महिया जय शठी महिया करते हैं तो जय शठी महिया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं क्या नवरातर का क्या मतलब होता है हिंदू के दिलों में ये किसी को पताना है लेक तो इसको नहीं मानना है, तो सवाल बस इतना है, कि आपने ये काम तब इसका मतलब जान बूझ के किया, ताकि भावनाय आहत हो, कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी, तब तो और जगर ने काम किया, अंजाने में गलती होई त जानते बूस्ते गलती करना, इसको क्या कहेंगे, नवल जी, ठेके, रुबिगा जी, भाजपा के पास मुदों पर कोई बात नहीं है, इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भड़का सके, आज जो सही सवाल क्या है, उसका सही समय क्या है, वो सवाल पूछने पर क्या किया, यह तमाम सवाल जो है, वो भारतिये चुनाव में महत्तपू सवाल बन गए है, और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है, इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की मुदों पर चुनाव रहना चाहते हैं, और हमारा जो सिगनल इसमें बैंडबिट की मुद्दा है क्यूंकि जुनाव में हर एक चीज मुद्दा बनती है, बनाई जा सकती है, जनता के मन में बिठाई जा सकती है, यह तस्वीर पॉस्स करना, या फिर मनोश काका भी हमारे साथ बने हुए है, मनोश काका की तरव से आज मैने फैस्टे लांच हुआ है, उसमें जातिकत जनगणना का जिक्र हुआ है यहां 5 trillion economy की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइपर अटक गए और तयौहर वाले दिन मचलिया खाएंगे यह आपका चरीत्र तो दिखाता ही है ना आपका असली चरीत्र क्या है और जंता के सामने आफ क्या पोज करते हो यह दोना चीजों का मतवेध प्रिश्दा को पता चलेगा ना पूरे परिवाल ब्रस्टाचार में लिफ्ट है ये जनता को जानकारी आ गई है ये भी जानकारी आ गई है कि इनके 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 इ कमाई को लूटा है और यह वर्ड ऐसे नहीं यूज कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होगी है लालू यादव जी को पांच मुकदमों में सजा हुई है नवल जी गरीबों की बात करते हैं यह तो समझना होगा उसकी गिनती वाचपई जी गिना रहे हैं आप लाइफस्टाइल के बखान कर रही है ओके उसका जवाब मनुश का करेंगे लेकिन उससे पहले उससे पहले वाजपई जी आप गरीब गरीब बार बार यह कहते हैं लेकिन सचाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीबी से निकाला गया है सच्चाही क्या है वो बाजपई जी से पूछे कि लोजपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोजपा के जो रास्तिय अध्यक्त हैं आज की डेट में वो जब वो क्या-क्या कर रहे थे उनके विसाय में बता देना चाहिए बताईए बताईए वाजपई जी परिवारवाद आप पर नहीं फिट बैठता क्या परिवार के बताना चाहिए इस फिर बैठता है और चिराक पास्वां जी परने बैठता है क्या और जो लोग चुनाव लए ब्यार में ने आप आप वही बात पूछ रहा तो यह बात पूछ ना super फिट पास ना कि परिवार बात का परिवासा क्या है । जो उन्हें सुट करता वही है या कुछ वह परिवार बाद सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई है और सीपी ठाकुर कोन है पोटो दिखा रहा हूँ एक और तीन जेनरेशन की फोटो है इंद्रा गांधी सोनिया गांधी राहूल प्रियंका गांधी यह परिवार वार आससे 50 साल पहले पता था इंद्रा गांधी को कि मेरे बाद राजीव गांदी होगा, उसके बाद उसके बेटे होगे, और आज भी सबको पता है कि राजीव गांदी के बाद कौन होगा, लाजीव ले लिजेगा, उनको पता है कि मेरे बाद मेरा बेटा होगा, अभी भी पता है कि तेजस्टी का बेटा पिर आगे जाके सम सब परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकता है तो हम क्यों नहीं करें भाई सही बाद भी है लालु यादव पे किताब निकली थी बहुत फेमस किताब है अपने भी नाम सुना होगा फुलवरिया टू राइसीरा हिल्स लालु यादव की जीवन पर किताब था आज किताब एक दूसरी निकलनी चाहिए फ्रम चपरासी कॉर्टर्स टू सेलिबरेटिंग बर्दे इन एरोप्लेंस जह तेजसी करते हैं फ्रम चपरासी कॉर्टर्स ट दूसरे दिन मच्छी खाके वो मिर्ची लगा रहते भाजपाईयों को मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आई-क्यू टेस्स कर लें लोग पढ़ता लिखता नहीं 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 है आप 30 से अब बढ़ते लिखते नहीं है जान जिसके भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरात्र का दूसरा दिन चल रहा है और कल नवरात्र था चुरुआत हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं व् पहला तो इन से यह भी पूस रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रभी संगर प्रसाद जी और वैसे तमाम तरह के प्रधान मंति नहीं बनी और मोहन सिंक को बनाए आप आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्सप इन्वर्सिटी के ज्यान के अधार पे और यह बात इसलिए भी कहना लेकिन यह बात सौपरतिसत सही है जोतिना चिंदिया हो मैं आगे इस डिबेट को ले जारी हूँ सर सुनी आप ही के साथ ही मनोच का का पिछले कई मिनट से इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का मैं चाहती हो आप वह भी अपनी बात रखें और उसके बाद यह डिबेट पे करें यह हम जातिकत जनगणना करवाएंगे एक क्या रहे हैं और दूसरा बैक्वर्ड लुकिंग क्या है आप पर आपकी टिपड़ी इस पर देखें बहुत देर से आप आई लेकिन आपको शादुबाद और आप शमेत पूरे देश और दुनिया भर के लोगों को ईद के परों के धेर सारी मुबारक बाद मैं अपनी तरफ से अपनी पार्टी की तरफ से देता हूं और आपने जो सवाल किया कि वो लोग कह रहे हैं कि हम विख्सित भारत के राष्ट की कलपना कर रहे हैं हम लोग जातिगत जनगरना की बात कर रहे हैं आपसे बहुत साधारन सब्दों में मैं पूछ रही है जन गड़ना इस देश में 1872 से हो रही है और किसी भी समाज तबके या समू का उसके ससक्ती करण के लिए कितने संसाधनों की आउसकता होती है उसकी गड़ना जाने बगर कहां से उपलब्ध करा जाएगा मैं आप से पूछू कि इस देश के केंद्री सचिवालाय में क कितने बिंध हैं कितने हरिजन हैं कितने आधिवाशी हैं आप से सवाल करूं बिना उनकी संख्या असल में ये लोग वो बात कहते हैं राश्ट्री अध्याच छखलेश यादाव जी ने जो जातिगत जनगरना की बात करी है वो संबिधान के अनुसूची साथ में उसके इस देश का कल्यान नहीं हो सकता चुकि यह लोग वो इसका विरोध करते हैं जो सामंती और उचबर के लोग हैं जो जानते हैं कि जातिगत जनगरना जैसे होगी इस देश में सदियों से उनके द्वारा किये गए सोसन की तस्वीरें बाहर आ जाएगी लोग जान जाएंग यह तो यह तो आप अपने साइड का ट्रूथ बता रहे हैं कई यासी रिपोर्ट साइज अरे सबके साइड का बता रहे हैं किसकी सरकार थी बताईए मुझे क्यों नहीं लाए गया आरे सुनिये तो 111 में क्यों जा रहे हैं आप मैं 1999 में ले चल रहा हूं आपको इस देश म मैंने तो कुछ लीच में टोक ही नहीं आप तो अच्छी बात कर रहे हैं तो सुन रही हूं काईदे से पर मेरे सवाल का जवाब भी दे दिजे ना जातिगत जनगणना करवाने के बावजूद क्या जो पिछड़े हैं या जिनकी अब कहां आप सुन तो लीजे ना सवाल त संख्या क्या उन्हें नौक्रियों में उतनी जगा मिल गई कि पहले कि कई ऐसी रिपोर्ट से जो बताती हैं कुछ नहीं हुआ प्रभाद जाका जनसत्ता में लेख है उन्होंने बहुत बारी की से लिखा है कि जैसे प्रधान मंत्री अटल बिहारी बारी की से उन्होंने जवाब दीजे ना वह हमेशा चाहती है कि जातिगत जनगरना हो जाने के बाद यह बताईए मुझे क्या अंतर आया बिहार में बिल्कुल अंतर आया बिहार में जो जातिगत जो सर्वे हुआ उससे पता तो चला कि तीन प्रधा चलने से क्या हुआ हां बच्चों को पढ़ाई का पूरा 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 प्रेसलिटी मिलना शुरू हो गई जातिगत जनक जनकरना आसे मुझे बताईए हुआ क्या हुआ बिहार क्या हुआ हुआ है बिहार का है बिहार में लंडन का प्रेट बन गया जातिगत जनकरना हो जाने से फर्क क्या पढ़ा वहां यह जातियों की बहतरी के लिए बनाया था आप तक आपने यह सचा ही बता दी आप भागिदारी तो जिश्क्तन आपने क्यों जातिकत जनकरने की जिमदारी ताकि आपको यह चाहते थे कि सामने वाँ बिला जाए ब्रिज बन गए बच्चियों की पढ़ाई लिखारी में सारे के सारे सबसादन जो जुड़ने चाहिए थे वह जुड़ रहे हैं पताईए ना आप मुझे ने बता पारें ने नरेंडर मोदी बीजेपी भारती जनता पाटी आरे से नहीं मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला जा सब्सक्राइब सुन लेजे का जानकारी सवसंतर पराप्ती के बाद हुई और उसके बार रिजावेशन मिला आप देखिए हर छेत्र में उनका रिपर्जेंटेशन हुआ है रिजावेशन का मतलब सबको नौकनी देना नहीं हुआ रिजावेशन का मतलब हुआ कि जो लोग मार्जिन पे हैं उनको मुख्धारा मिलाना है चान्द या हमारा असल नवरात्र तो 4 जूम को आएगा लेकिन इस बीद जो कुछ भी होगा वो सियासत का सात्वा आस्मान होगा आज इसी पर हम करेंगे चर्चा गूंज में लेकिन उससे पहले सारी बड़ी खबरे फटा-फट रफतार से पीम मोदी ने तबिलारू के वेल लोर और कोयम बतूर से विपक्ष पर जम कर निशाना साधा का पश्चिम बंगाल के दौलत पूर में ग्रेमंची अमिल्शा ने ममता सरकार पर बोला हमला कहा वोट बैंक के लिए बंगाल सीमा से कराई जा रही है घुसफैट जमु कश्मीर के कटवा से सीम योगी ने पाकिस्तान पर बोला हमला बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनाओत ने कच्चातीवू द्वीप को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा ट्वीट करके लिखा है कॉंग्रिस की अक्साई चिन को बंजर जमीन बताने वाली सोच आज भी जिन्दा है दिली के मंत्री राज़कुमार आनन का स्थीफा समाज कल्यान मंत्री पतसे दिया स्थीफा माराश में कॉंग्रिस को लग सकता एक और जटका पूर सीएम वसंत दादा पारिल के बेटे और कॉंग्रिस नेता विशाल पारिल सांगली से वी बी ए के टिकेट पर लड़ सकते हैं चुनाव राहुल गांदी ने बीजेपी पर साधा निशाना ट्वीट कर लिखा ये चुनाव दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ बारत को जोडने वाली कॉंग्रिस दूसरी तरफ लोगों को बाटने वाले लोग राज़सान के उपु मुख्य मंत्री दिया कुमारी ने कोरोना से कर दी कॉंग्रिस की तुलना का कोरोना की तरफ कॉंग्रिस देश को पहुचा रहा है नुकसान तो ईत का चान तो आज दिख गया है दिख जाएगा इन्शालला रमजान का पाक महीना भी इसके साथ ही खत्म हो जाएगा लेकिन सियासी चान दिखेगा चार जून को और तब तक हर एक तस्वीर हर एक बयार हर एक अक्शन और हर एक अरजी सुर्खिया बटोरी की तो सवाल ये है कि आज किन सियासी खबरों ने सुर्खिया बटोरी है आज सबसे ज्यादा जो मुद्दा च्छाया रहा था वो तेजस्वी यादव की मचली खाने का मुद्दा था लालु यादव के छोटे बेटे ने हेलिकॉप्टर में मचली खाई उस तस्वीर को ट्वीट किया और हो गया हंगामा क्योंकि चुनाव है ना भाई हर तस्वीर हर कंप जो है मचाएगी तरह सल हुआ ये कि तेजस्वीर ने मचली खाते हुए कल एक तस्वीर ट्वीट कर दी नवरात्र के पहले दिन ये तस्वीर ट्वीट की गई बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए नेता तमाम बीजेपी के भड़क गए हाला कि तेजस्वीर ने सफाई देते हुए कहा कि तस्वीर नवरात्र से एक दिन पहले की है मैं तो IQ टेस्ट कर रहा था लेकिन सियासत में ऐसे मुद्धे जंगल की आग की तरह फैलते हैं वो भी तब जब चुनाग चल रहा हूँ दूसरी तरफ अखिलेश ने अपनी पार्टी का विजन डॉक्यमेंट आज जारी कर दिया यानि घोशना पत्र अखिलेश ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो जाती जर गणना करवाएंगे और उसके हिसाब से आरक्षन व्यवस्था को बदलेंगे यानि विपक्ष का एक और घोशना पत्र आया जाती साथ लेकर आया तीसरी बड़ी सियासी ख़बर किया थी बीजेपी की तरफ से दस नामों की लिस जारी हो गई है जिसमें बलिया से पूर मुख्यमंत्री चंदर शेखर के बेटे पूर प्रदान मंत्री माफ कीजेगा च जबकि चंदिगर से अभिनेत्री किरनखेर का टिकेट कट गया है आसन सोल से पावन सिंग के मना कर देने के बाद बीजेपी ने एसेस अलूवालिया को आप वहां से उम्मीदवार बना दिया है चौती ख़बर के आई मध्यप्रदेश से जहां पूर मुख्यमंत्री दिख दिख्विजय सिंग ने कच्चा तीवू पर बेतु का बयान दे दिया और कहा कि वहां रहता कौन है जो इस मुद्दे को इतना भारी भरकम बनाया जा रहा है इस बयान पर मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रणाओत ने पलटवार कर दिया कंगना ने अपने ट्वी दिख्वू का मुद्दा अभी और गर्माने वाला है तो आज इनी मुद्दों के इर्दगेर्द गूंज में करेंगे सवाल जानेंगे हर पार्टी का जवाब लेकिन उससे पहले हमारे साथ जुड़ गये हैं पूर्णिया से निर्दलिय उम्मीदवार पप्पू यादव उनसे हम बातचीत करें उससे पहले आप तमाम लोगों से भी एक सवाल जो हर बार गूंज में डिबेट शुरू करने से पहले पूछते हैं वो पूछ लेना चाहती हैं गूंज में आज जो सवाल पूछे जाएंगे वो इस मुद्दे को लेकर पूछे जाएंगे कि मैनिफ ट्विटर पर वो सवाल में आपसे पूछू उससे पहले सारे खास मेवान जो हमारे साथ शामिल हो गए हैं बारतिय जनता पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता अजया लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्र प्रवक्ता मनोज काका इस सबसे बड़ा सवाल आज जो देश जानना चारा वो यही है कि कि आज की तारीख में आप कॉंग्रेस में हैं पप्पु साहब के नहीं है लेकिए यह चिंता हम दो समझ में नहीं आ रहा है आज के तारिक में नरेदर मोदी जी चर्चा का विश्या नहीं रही हम तो एक बहुत सधारन आर्मी हैं निर्दलीय उमिद्बार हैं जनता के अबीद्बार हैं जनता के दिल में हम ने दो दो लोगसाबस स्रीट को ठुतरा एकल तक मदेपुरा सुपूल नाम का डिकलेरेशन नहीं हुआ था, हमने कहा लालूजादब जी से, हम मदेपुरा सुपूल नहीं चाहिए, फांडव तो पांद गौम्हागत है, हमने तो एक ही गौमागत, और कॉंग्रेस की जहां तक सवाल है, कॉंग्रेस ने ना मुझसे क कि आप अलग हैं ना मुझसे कहा कि किस परस्थिती में नहीं मिली तो आप हमको एक बात बताइए ना कि पप्पु यादब जब रियंका जी के आदेश पर कहने पर हमने एक विचारधारा के साथ अपने पार्टी का 40 साल की संघर्ष और 15 साल की पार्टी का विले किया जो एक खेत्रिया पार्टी बजबूत पार्टी थी सबसे आप पूछेगा कम से कम संघर्ष पर दिखता था तो हमने खुद देखा है ना मेरी बात तो सुनिए ना आप सुनिए ना आप पुजी मैं लगा कर मेहनत करके पार्टी बनाई थी जन अधिकार पार्टी वो तो हमने भी देखा ना आपने उसको अपने बच्चे से ज्यादा कह सकते हैं कि पाल पोसा बड़ा किया एक जनाधार बनाया आपने उसको एक ही दिन में कॉंग्रिस में विलाए कर दिया और जो कॉंग्र किजिए मैं थोड़ा सा ले जाना चाहूंगा कि किस तरह करोना में मैंने देश की सेवा की सब के लाज उचाए अपने को छोड़ दिया मैंने कैसे मदद की फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई रमदी सीवार ऑक्सिजन कहां कहां से लाए किस तरह दिली में हम घर छोड़ करके न फिर से मेले बना दिया मैं बहुत गहरे सब्वे में गया यह कैसा देश है भाई जो एक बात पबली को देखने ने गया पटना में बार में करोना में एक मेले मंतरी शंतरी देश के पीम सीम नहीं निकले और जो नौ मेना शर्कों पर रहा कभी एम्बूलेंस तो कभी कुछ लेके कभी किसी अस्पटाल में सेबक को जो सिब बेटा होता नेता तो कभी होता ही नहीं है पुर्मिया में पढ़ाई जिला इस्कूल हम टोपर थे अनलमार विस्कूटे टोपर थे हमने बच्पना देखा हमारी मां देखे मेरी बात एक मिन समझ लिए मैंने तो आपको बह कर दिया आपकोई तिकित तक मरी मेरी बात तो सुमझे ना पाथी पाल्ती पुद्यादश्या थे तुझ्ञाई के रास्ते को करते लोगों को इस बात कहता है प्या बता नहीं किसी गलत के बारे में क्या बूल देंगे तुल हमारेए खिरापना कुछ होजा है मतलब हमारी स अचाही ही हमारा दुश्वन हो जा या मेरा सेवा ही मेरी मदधि हमने कहीं गल्टियां हो तो मैं सुकार भी करूंगा एक है पॉलिटिकल संस्का एक है संस्क्रित आप अधी नहीं है इतना तो मैं जानती हूं आप मुझे यह पताइए ना आप आपको दोका मिला है कि नहीं मि प्रियंका जी का फॉन और उसके बाद यदि लालू यादव भी इसको नहीं लर सकते आप पुर्णिया हम के अलाबे मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अंतिम दी मैंने मिसा जी से कहा कि मिसा जी मेरी बहन कितरा मेरी परिबार कितरा और बहुत समय लडी आपको लगता है कि मैं कांग्रेस में गलत चला गया और यह अपनग्रेस को पुर्मामांगता हूं मेरी बात सारी चीज होती रही सबसे होती रही लैकिन कि लेती तको अरफ में झान से महां से कोंग्रेस घट बंदेन को ऊचलद्लीय को गई तो उनके लिए सामने में यह नहीं है कि हम भी कि फोर्व करिए चोड़ दीजिए जब कि 20 सालों से कोई अजादी के बाद से आर्जे जी वहां चुनों नहीं लड़ा कि पुर्णिया आप चोड़ेंगे नहीं मर जाएंगे मरते दम तक नहीं चोड़ेंगे लेकिन आर्जे डी के उम्मीदवार बीमा बात यह कह रही हैं कि आप बीजे पी से मिले हुए हैं आप कहते हैं जो मेरे साथ नहीं वो बीजे पी के लिए रास्ता बना रहा हैं आप बत आप साबने रहेंगे तो वोट तो बढ़ जाएगा ना रूबिका जी एक बात बोल मैं तो किसी की चर्चा नहीं करूँ रहा और आप किसी की चर्चा हमसे ना करें जिलका अपना तो अश्कीच में धुम्या में मैं एक आप आप से पुछना चाहता हूं रूबिका जी हम आप एक बात बता जी है कि बहुत किलियर बताइए हमको कि विजेपी की बीटीम बंगाल में मंता जी भी कॉंग्रेस है पंजाब में आम आदमी पार्टी है कि कॉंग्रेस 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 है प्यादी ह हम तो यह कहेंगे जिस परिकेसे बिहार में लगातार आपने उस सीट को जो नंबर वन में चुनाओ जीता जहां हम 4-4 बार संसर्ग भे 6 बार हैं आप पोने 7 लाग यादव होने के बाद भी आप पाटली पुत्रा में ये काउंटर तो आपने तग्रा पुत्रा में तग्रा जो लोग किकट बाते हैं कहीं पर देखिए सास्वत पांडे को आप करनेया को भी भी जो लोग करनेया को नहीं दिये जो निखिल बाभू की सीट ले लिए वो नहीं आप केडार पांडे की सीट ले लिए आप वो सिर्ग चुनो लड़ते थे आप अब हागलपूर लड़त आपको यादव का दुश्मन कौन आपका दुश्मन कौन आपका दुश्मन कौन जल रहा है आपसे मेरा दुश्मन मैं खुद हुई कोई और नहीं हमको पायर पकर लेना चाहिए हमको दलाली करने के लिए इस तरीके से गलत चीजे करने के लिए कौन कह रहा है ऐसा क्यों लगता आपको वही बातों मैं कर रहा हूं अब आप खुद सोचे ना कि तेजस्वी आदव जी नॉमनेशन में हरीकेप्टर लेके मेरे हां गये जबकि आज तक कोई भी आजमी नॉमनेशन में नहीं गिया कहीं पप्पू याज तक के खिलाप नॉमनेशन में आना मेरे सामने में ना को हिंदू मुसल्मान ना जात पाथ सब मेरा परिवार होता है हम आज तर मदेपूरा में हम वेपुनेशन ती लाग से चुना जीते हम कोई चुना नहीं जीता आज जब पुर्णिया के लिए जब हम एक साथ से घर घर जा रहे थे अब यह बता दीए सबसे मोड़ी बात यह हो गया कि हम कॉंगनेश में क्यों विलैकर गया यह पसंद साथ हमारे नेता को नहीं आए अच्छा एक और चीज बहुत बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है पपु यादव जी आप जंतर मंतर गए थे आप वहां पहलवानों के साथ बैटे थे और आ अब जो है मुलोड कराता है क्या कहेंगे अच्छा एक बात मैं बोलू रूबिका जी वो रो रहे थे वो रो रहे थे कि लाठी कैसे खा है हम रो रहे थे कि हमको अपने घर से आप जबरदस्ती निकालना चाहे अठारा दिनों से आप टॉर्टर कर रहे हैं हम लाठी खाने स्पाहिब की मारी हम परोना के ड़र तो नहीं नरो रहे थे हम तिकट के लिए तो नहीं नरो रहेथे हम गट बंधन के लिए तो नहीं नरो रहे हैं आप आप आपने आपने पने पुवày Bashanaki detail आपको आपको पर खुमें से उर प्र ज in होता है आपने जो रोने का मजाक उरा अपने माँ और अपने घर में लोये हम सदन में नहीं रोये हम पूलीस के डर के डर से नहीं हम इस बात को लेकर कि जब हम नहीं छीज पर हम आजीवन आ किया और वहां कॉन सी चीज ऐसी हो गई क्यों इतनी नफरत आप हेलीकप्टर लेके आ गए हमने आपकी सब्दिन मदब की हम आपको पिपक से लेके मुकमत्री बनाने से लेके आज तक फिर पपु ने ऐसा क्या गुना कर दिया था हम किसी का पायद पगर के टिकट नहीं मांगे हम मधे पुना शुपर ले सकते थे य हिम्मत इस देस्ट में किसी के पास रही है और दुबारा आपसे मुलाकात करने के लिए आउंगी और कि यहाप कर रहे हैं क्या हो वो सब जानूंगी फिलाल पॉप यादव को आप सुन रहा है इस वक्त शक्ति सिंह साहब भी हमारे साथ बने हुए है शक्ति जी क्या कहेंगे नवल किशोड जी बहुत-बहुत सुवागत है आपका माफी चाहती हूं जो सुना आपने पपु यादव जी कह रहे हैं आप लोग इतना खौवजदा है आ तेखे रुबिका जी टिकट उनको किस नहीं दिया क्यों नहीं दिया और वो कहां थे वह जयाने हमने तो जो टिकट का बट्रण किया अपने दल के जो संशदीय बोड के मेंबर हैं वो सारे लोग देखकर और किसको कहां लगना चाहिए उसे विचार मन्थन करके और वहां पर टिकर दिया, उन्हें टिकट क्यों नहीं मिला, इसका जवाब तो नहीं दे सकते हैं, हमें तो हमारे पास तो उनके टिकट नहीं मिलने का कोई जवाब क्यों रहेगा, हमसे कोई क्यों मांगेगा, हाँ आज जिस तरह से वो बोल रहे हैं तमाम तरह की बाते बोल रहे हैं उस बात का कोई मतलत नहीं है अगर आप चुनाओ मैदान में है तो आपकी एक लग्ष उनी जाए कि चुनाओ लगते हैं इसके आप इंडिपेंडेंट भी देश में लगते हैं आप लगते हैं एक ही आदमी के लिए हेलिकॉप्टर से तेजस इससवी सहब जो है वो नामांकन दाखिल करने के लिए गये हैं यह क्याँ बताता है आपकी अनुसार या पपू जी यह बताता है कि पपू जी से डड़ गए है और इसलिए वहां पर गय इसका इसका बिल्कुल गलत मतलब बता रहे हैं यह ने परिशानी होगी नवल जी के नेता है जो आपका पसंदीदा उमीदवार होगा जहां आपके सबसे ताकतवर नेता की जरूत होगी वहां पर वो जाएंगे लेकिन उसके पीज़े की रीजन को पप्पु यादव कहा रहे हैं इसलिए क्योंकि उनको मुझसे खौफ है वो डर रहे हैं ने जब पप्पु य इन डेटे उसके लिए हमारे तेजस्वी यादव पर पहुंच गए लेकिन उसी तरह का हेलिकॉप्टर मचली फ्राए नजाने क्या-क्या मुद्ध जो है वह आप उठाए हैं और खुद अजया लोग जी तेजस्वी बाबू कह रहे हैं कि नवरात्र से पहले कीचा गया फ कोई चीज होती है एक A.T.C. कोई चीज होती है एरपोर्ट है कब हेलिकॉप्टर उतरता है उससे सब जाकर रिकॉड निकाल सकते हैं मुद्ध वो नहीं है मुद्ध वो नहीं है अगर नवरात के पहले भी फोटो घिचाया हुआ है तो नवरात के दूसरे दिर ये आलबम इससरे जाइ मतलब है ये कहते हैं कि रिच्पन से बुतूरू थे तब सेव चटी मयया जै छटी मयया करते हैं तो जै छटी मयया के दिन मचली खाते हुए फोटो डाल सकते हैं क्या नवरात रगा कि एंधू के दिलों में ये किसी को पतादा है लेकि मैं मुझे मोगी उसमे तो सवाल बस इतना है कि आपने ये काम तब इसका मतलब जान बूज के किया ताकि भावनाय आहाथ हो कि नवरात में मचली के कांटे के साथ अपनी फोटो आपने वीडियो पोस्ट कर दी तब तो और जगर ने काम किया साथ अंजाने में गलती होई तो कोई बात ही जानते भाजपा के पास मुदों पे कोई बात नहीं है इनके पास सिर्फ वही सब बात था जिसे लोगों को भड़का सके आज जो सही सवाल क्या है जो सही समय क्या है वो सवाल पूछने का है लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आपने पिछले सवाल में क्या किया नोपनी पर क्या क्या यह तमाम सवाल जो है वह भारतिये चुनाव में महत्तपू सवाल बन गए हैं और इसका इनके पास कोई जबाब नहीं है इसलिए यह टेस्ट किया गया कि आखिर की बता देना चाहते हैं कि आपका और हमारा जो सिगनल इसमें थोड़ी सी कमी दिक्कत आ रही है इसलिए आपक भाजपई जी यह कोई मुद्धा है क्योंकि चुनाव में हर एक चीज मुद्धा बनती है बनाई जा सकती है जनता के मन में बिठाई जा सकती है यह तस्वीर पोस्ट करना या फिर मनोष का कभी हमारे साथ बने हुए है मनोष काका की तरफ से आज मैनेफेस्टो लॉंच हुआ है यहां 5 trillion economy की बात हो रही है तो क्या मुद्दे इससे बड़े नहीं है कि मचली फ्राइपर अटक गए कि मुद्दा तो यह भी है मुद्दा क्यों नहीं है यह मतलब आप ऊपर हवा हाली कप्टर में या हवाई जाज में केक काटेंगे बड़े अपना वहां मनाएंगे और ते वहर वाले दिन मचलीया खाएंगे यह आपका चरित्र तो तिखाता ही है न्दे के सामने चन्ता को पता चलेजा था पूरा परिवार फूरा परीवार भ्रस्टाचार में लिफ्थ है जन्ता को जानकरी आ गई यह जानकरी आ रही हैं विसे जिने काराना का यह बिलिया Kang आप समझने कि यह 21 फारम हाउस सोच सकते हो कि कहां ते पैसा है कोई बिजनिस है कोई वेपार है क्या सिरफ जनता की गाड़ी कमाई को लूटा है और यह वर्ड ऐसे नहीं यूज कर रहा हूं मैं लूट की है उसके पीछे सजा भी होगी है लालू यादव जी को पांच आपकी लाइस्टाइल के बखान कर रही है ओके उसका जवाब मनुश का करेंगे लेकिन उससे पहले वाजपेईजी आप गरीब गरीब बार बार यह कहते हैं लेकिन सच्चाई क्या है वो बता रहे हैं एक ही परिवार को गरीवी से निकाला गया और पांच ताल बार जाव जब नेरेगे सच्चाई क्या है वो बाजपेईजी से पूछे की लोषपा ने परिवार से आगे कब सोचा है और लोषपा के जो रास्क्या अध्यक्ष्या आज की डेट में वो जब वो क्या-क्या कर रहेते उनके विस्हएं में बता दिना जी अपने इश्य। बाताएं। करता वही है तो जिस तरह जिस तरह से देगे बात ही है जनता पार्टी को पता चल गया है कि सत्ता जाने वाली है इसलिए बॉखला करत में वह तमाम तरह की तरह के बिंद्रों के लाते हैं जिसा कोई मतलब नहीं है आज की देट में चिनाव जवाब दीजिए परिवार बात सिर्फ लालू और राबडी देवी का है तेजस्वी और तेजप्रताप का है वो कह रहे हैं यहां पर लोजपा भी तो बैटी हुई अन्य विश्ण परियंका गांधी यह परिवार वाद्स से पचास साल पहले पता था इंडिरा गांध्य्क को कि मेरे बाद राजीव गांदी होगा उसके बाद उसके बेटे होंगे और आज भी तब सब को पता है कि राजीव गांदी के बाद कौन हो गा यह परिवारवादी इंस्पाइड है गांधी परिवार से क्योंकि जब गांधी परिवार कर सकते हैं है तो हम क्यों निकले भाई वाई गांधी वार सेंगे तुर्ण निकली थी बहुत वेमस किताब है मिर्ची लगा रहे थे वो नवरात्रा के दूसरे दिन मंच्री खाके वो मिर्ची लगा रहे थे भाजपाईयों को इस मैंने जान बूझ के किया था कि हम भाजपाईयों का आई-क्यू टेस्स कर ले लोग पढ़ता लिखता नहीं नहीं है आप 30 से अब बाव पढ़ते लिखते नहीं है जान जिसके भावना आहत करने की कोशिश की गई है यह जानते हुए कि नवरात्र का दूसरा दिन चल रहा है और कल नवरात्र था चुरुआत हो चुकी थी तो क्यूं क्यूंकि आप मास मच्छी का सेवन उस वक्त नहीं करते हैं वरत करते हैं उपवास में रहते हैं पहला तो इन से यह भी पूस रेना चाहिए आपको कि इंद्रा गांधी के पहले और जावाल लाल नहरू के बाद कौन लोग प्रधान मंत्री थे जिसका यह बात करें परिवार बात का नमबर एक विवेक ठागूर और रभी संकर प्रस को मौका मिला प्रधान मंति बन सकते थी उसके बावजूद भी प्रधान मंति नहीं बनी और मोहन सिंक को बनाए आप आप जिस तरह का बात यह लोग करते हैं वो किवल भर्माने का है तो यह ज्यान टेस्टिंग को बीच में होना चाहिए ना कि सिर्फ वाट्सप इंवर्स कि टीचे